काफी अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, तू समझ रहा होगा।
समझ गया, मैं समझ गया।
जो मिल रहा है वो पिल रहा है, जो मिल रहा है वो पिल रहा है। एक तो मैं पहली शैतान, ऊपर से अब बन गया आधा जाट, बदमाश बनाएगा छोरो।
अरे सेटिंग करा देना है।
इससे बात करा दे, I wanna you you. अरे डौड़ा पूरा ही रहता है। बदमाशी बदमाशी के बारे में तो ikka बता के ही गया है वो कि हम ही हम है, बाकी सब कम है।
बीस्ट है रफ्तार। रफ्तार ने मारा भाई चांटा पट्टा।
इसको पीट के दिखा दे, हम तेरे को फ्री में ले लेंगे। मैं हमने भूत बना दिया उसका।
मेरी मम्मी टीचर थी वहां पे।
सेक्टर पांच।
हाँ हाँ, मेरी मम्मी ने वहां सोलह साल पढ़ाया भाई।
देख ले भाई, कनेक्शन ही कनेक्शन। छठी में था यार, छठी तक तो झाटे नहीं आई थी दोस्त। <laughs>
पूरा मुठलैंड बना रखा है इन्होंने स्कूल को।
मुठभेड़ चढ़ रही है लड़कों में। <laughs> प्यार ही हो रहा है डायरेक्ट, बीच की तो लाइन ही नहीं है ना भाई।
पैसा मिलता था इसका कि नहीं?
चिली चिकन खिला देते थे एंड में। तो उन्होंने बताया आप इसको ना एक साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाओ। तो मम्मी कहती है अरे पागल थोड़ी है वो। मैं समझ सकता हूँ आपसे बहुत लोगों ने पूछा है, पर फिर भी एक बारी अगर आप क्लैरिफाई करना चाहें कि माफिया मुनीर क्यों टूट गई।
हाँ,
<laughs>
And we gotta do it something like this, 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 this.
Welcome Raftaar भाई। So excited, so excited.
नमस्कार my brother. Same है, सेम है।
And भाई this is like, मैं बता रहा हूँ ना, शुरू करने से पहले I would want to say this that life has come a full circle वाला जो सेइंग होती है ना, मैं बताता हूँ। मैंने आपको देखा था जिम में अट्ठारह सेक्टर में, आज से बारह पंद्रह साल की पहले की बात है ये। You used to be buff, right?
हाँ
और भाई मैं ना उस टाइम हिप हॉप सुनता था, बड़ा हैवीली इन्फ्लुएंस था मैं फिफ्टी सेंट गेम से। डॉक्यूमेंट्री आई थी तब गेम की, मेरे को याद है, राइट? और भाई मैं जिम आया, मैं वहाँ ना मैं मोटा सा हुआ करता था। मैं आया भाई जिम में, मैं ना वजन कम करने आया, आप श्रग्स वगैरह कुछ कर रहे थे, आप you used to be buff, मेरे दिमाग में वो चीज़ है। तो भाई मैं गाने भी वही सुनता था गेम के।
हाँ, बल्कि था मैं।
तो भाई मैंने देखा आपका गेम का टैटू है हाथ पे, मैंने कहा रोहिणी में कौन सा ऐसा लौंडा है जो मेरे से ज्यादा <laughs> जानता है हिप हॉप के बारे में?
क्या बात है।
<laughs> तो भाई भाई तब से, and then you went on to become the stalwart that you are right now, and then you signed Aastha. Aastha is a very close friend of mine from college days. और and then Ikka Paji, big shout out to him, he connected both of us. मैंने उनसे बोला भाई रफ्तार भाई से बात कराओ।
या या या
And this this is this is unbelievable for me, मेरे लिए एक बहुत बड़ा फैन मोमेंट भी है at the same time. So thank you भाई for being here, it's an honour.
अरे ऑल लव भाई, ऑल लव। अपना कॉलेज वाला कनेक्शन भी तो है ना।
हाँ हाँ, कॉलेज वाला कनेक्शन भी है।
आगे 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 जाके बताएंगे।
हाँ, <laughs> आगे जाके बताते हैं कॉलेज वाला कनेक्शन।
चलो आगे जाके बताएंगे।
सो भाई, how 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 was the Bigg Boss thing since you just came back from that?
भाई बहुत बढ़िया था, मतलब it's a great experience.
Hmm
देखो एक तो इंडिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाले शो में से एक है वो, let's be honest.
hmm hmm
और उसकी रीच बहुत खतरनाक है। सो it's a बढ़िया प्लेटफॉर्म है अगर आपको कुछ प्रमोट करना हो तो, because so many people are glued on to it.
right. हम्म।
और देखो यार, you have to change with times ना, समय के साथ बदलना पड़ता है। पहले होर्डिंग लगा करती थी, अब रील बनाने पड़ते हैं, शॉर्ट्स बनाने पड़ते हैं, और इन चैनलों पे जाके, इन शोज पे जाके प्रमोट करना होता है।
राइट। हम्म।
तो वो एक्सपीरियंस बहुत है।
हम्म।
And to top it all off bro, Salman भाई के साथ फीलिंग ही बहुत बढ़िया है। मतलब मस्त बंदा है, मस्त बंदा है।
हाँ भाई, एब्सोल्युटली। So how many songs did you record, uh, with it, uh, for, for Bigg Boss? One or two?
नहीं, एक ही उसका एंथम ट्रैक, टाइटल ट्रैक किया था।
अच्छा।
टाइटल ट्रैक के एक ही गाना है पूरे उसमें।
So how, अच्छा, तो सो हाउ वाज इट कि दे अप्रोच्ड यू कि भाई आपसे करवाना है, and how was your reaction like थी ठीक है यार I would be giving a song to Bigg Boss again, because जो बिग बॉस में एक बार आ जाता है वो चीज़ छप जाती है लोगों के पास कि हाँ भाई ये बिग बॉस में आया था।
यार मेरा ना ये शोज के लिए टाइटल ट्रैक्स बनाना, एंथम्स बनाना, या एक टॉपिक की टॉपिक बेस्ड गाना बनाना, जैसे मंटोइयत हो गया या कुछ भी हो गया जो बेसिकली एक सिचुएशनल है, और एड्स बनाना, ये इसमें मेरा काफी सही लग रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने जितना भी पिछला किया है, मैंने बहुत पहले खतरों के खिलाड़ी के लिए भी बनाया था, और छोटा भीम तक के लिए बनाया दोस्त।
हम्म।
मतलब देयर इज ऐसा कोई रेंज ही नहीं है। फोर्टनाइट किया है मैंने, पबजी किया है मैंने, तो मतलब ऐसी जो चीजें होती है ना अपने नॉर्मल यूजुअल कमर्शियल म्यूजिक के अलावा या अंडरग्राउंड म्यूजिक के अलावा, उसमें मेरा हाथ बढ़िया चलता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस चीज की वजह से मुझे ऐसे काम आते रहते हैं।
हम्म।
मेरा रिवर्ट टाइम बहुत बढ़िया है।
हम्म।
मतलब अगर मुझे कॉल करते हैं फटी में कि भाई ये गाना बनाना इतने दिन है, तो मैं बस ये देखता हूँ अकाउंट में पैसे डलते हैं, शाम को मैं गाना भेज देता हूँ।
हम्म। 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 Why that's because you are a very phenomenal lyricist, right? Like जब भी you've done ciphers in the, I mean, going back, अब ये पूरा का पूरा जो बैगेज है, ये जो ये आप इतनी जल्दी रिवर्ट टाइम कैसे आता है, how do you create such good lyrics in such, such a, such a short span of time? तो ये it goes back to like 15-16 years when you were doing stuff out of Rohini, right? So take us back, वहाँ का बताओ मेरे को कि कैसे शुरू हुआ. Like you used to be into dancing, you are a phenomenal dancer as well, right? तो let's start from there कि Rohini key din कैसे थे?
हाँ, मतलब भाई Rohini key din सबसे बढ़िया थे कसम से। मतलब इतना मिस करता हूँ ना मैं उन दोनों को, उन चीजों को।
हम्म।
और मैं रोहिणी का था पर ज्यादा बादली में रहता था, सारे यार दोस्त मेरे बादली के थे, ठीक है। जिम जाना मैंने वहीं से शुरू किया था और मेरी किस्मत बहुत अच्छी थी, वहीं पे एक आर्मी के एक सर आते थे अपनी छुट्टियों में, तो उनके साथ मैंने वर्कआउट करना स्टार्ट कर दिया भाई सबको छोड़ के।
अच्छा। हम्म।
तो ट्रेनिंग वहाँ से हुई, तो वो बहुत बढ़िया।
हम्म।
अ, सबसे बढ़िया दूध दही ये सब मेरे को मिल जाया करता था क्योंकि मैं डायरेक्ट जाके बादली से अस्तबल से लेके आता था।
हाँ।
और बदमाशी बदमाशी के बारे में तो ikka बता के ही गया है वो, क्या बदमाशी मतलब वो ब- बचपन वाली शरारतें कि हम ही हम है बाकी सब कम है।
<laughs>
बाबा वाला पार्क होता था, वहाँ जाते थे, कभी जूडो कराटे करते थे, कभी जॉगिंग करते थे, कभी पंगे लेते थे, कभी बेर तोड़ते थे, कभी शहतूत तोड़ते थे।
हाँ। हाँ।
बुध बाजार लगा करता था हमारे यहाँ रोहिणी में, तो बुधवार जाते थे ना, कुछ लेना हो ना हो मम्मी के साथ, जब बहुत छोटे थे तब मम्मी के साथ जाना, क्योंकि मम्मी का लालच कि तू मेरी सब्जियों का थैला उठाएगा और वापसी में मैं तेरे को पवित्रा बेकरी के सामने से एक बढ़िया सी आइसक्रीम खिलाऊंगी।
याद है मेरे को, याद है।
वहां पे एक ही कॉर्नर में वो उसकी दुकान हुआ करती थी आइसक्रीम वाले की, सालों से, मेरे ख्याल से अब भी है।
हाँ हाँ हाँ।
और यही सब यादें थी यार। और ये इन सब चीज़ों के बीच में, क्योंकि मैं घर पे अकेले रहा करता था, मॉम डैड जॉब पे जाते थे, तो ना कंजम्पशन बहुत होती थी कंटेंट की, जैसे आज होती है वाया टीवी। और टीवी पे केबल कोबल तो होता नहीं था, तो अतरंगी चीज़ें भी सीख रखी थी कि वो कॉपर की वायर लेके उसको आगे से काट के दूसरे पे ब्लेड मार के उस पे डाल के तार ना, हल्का हल्का वो टीवी देख रहे हो और ऐसे ऐसे हिल रहा चैनल, ऐसे ऐसे हिल रहा चैनल, लहर रही है पूरी स्क्रीन और हम सब देख रहे थे।
हम्म, राइट। याद है, याद है मेरे को, हाँ। हाँ, <laughs> वो लहरा रही है स्क्रीन। हम्म।
तो कंटेंट बहुत कंज्यूम करता था तब, म्यूजिक वगैरह बहुत सुनता था। पापा रेलवेज में थे, तो उनके साथ क्या होता था कि वो अपना जब भी रूट पे जाते थे या अपना रेलवे का ना वो होता है शेड रहता है जहाँ पे गाड़ियां एंड में सब बंदों को छोड़ के आके खड़ी होती है कि अब देख लो इसमें कोई दिक्कत है कि नहीं है, इसकी सफाई होगी। तो वहाँ पे लोगों का जो सामान रह जाता था, जैसे किताबें, स्पेशली किताबें, कसेट्स, ये सब जो चीज़ें होती थी ना, ये लॉस्ट एंड फाउंड में चले आती थी। और जब काफ़ी टाइम के बाद क्लेम नहीं होती थी, बहुत टाइम के बाद, लग, लगा ले साल हो गया, आठ महीने हो गए, क्लेम नहीं किया किसी ने कुछ भी, तो पापा वो ले आया करते थे जो उनको मतलब की लगती थी मेरे।
हम्म,
तो बचपन से मैंने ये माइकल जैक्सन और ये सब बहुत सुना है भाई, बहुत। वेंगा बॉयज, ये वो, अ, किताबें बहुत पढ़ी है, सारे कॉमिक्स वॉमिक्स ये सब पढ़ता रहता था। क्रिएटिव चीज़ों का बहुत शौक था। उन दिनों में मैं पढ़ा करता था सचदेवा पब्लिक स्कूल में।
हाँ। अरे द- <laughs> मेरे घर के पास नाला पार करके।
हाँ, नाला पार करके तेरह सेक्टर वाला। हाँ, तो सचदेवा में इन चीज़ों का बड़ा मेरे को शौक था, पर वहां कभी मौका नहीं मिला, वहां कभी करने का मौका नहीं मिला, क्योंकि हम ना शैतानी वर्ग के बच्चे थे।
हाँ। हम्म।
हमको ज्यादा ज्यादातर तो क्लास के बाहर बिठाए रखते थे।
हाँ।
कभी होमवर्क नहीं किया, कभी कोई सा पीट दिया।
हाँ।
अब इन दोस्तों ने तो ऐसी हरकतें करी, करी है भाई कि मतलब भाग गए, आज स्कूल से भाग गए क्योंकि स्कूल से फोन चला गया, इनको पता लग गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
छुट्टी के बाद ये जैसे हमारी छुट्टी हुई हमें बाहर मिले, हमने बोला कि भाई तेरे घर फोन कर दिया, तुम तुमने आज बंक क्यों मारी?
हाँ। हाँ।
तो भाई वो वहां से भग गए। फिर उसके बाद बहाना बना के मैं वैन किडनैप करके ले गई है।
हाँ।
फिर दोनों को अलग कमरे में बिठा के पूछ रहे हैं कि भाई वैन कौन से रंग की थी, एक बता रहा है नीली, एक बता रहा है सफेद। <laughs> मतलब ये अतरंगी चीजें मेरे आसपास होती रहती थी और इन चीजों का भागीदार मैं बहुत रहता था।
<laughs>
तो हाइपर एनर्जेटिक बहुत था बेसिकली।
हाँ। हम्म।
तो मम्मी सही मतलब अच्छे ऑफिस में काम करती थी, शुक्र है, अंबाड़ी एंटरप्राइजेस नाम की एक कंपनी थी, उसमें काम करती थी। तो जो उनके बॉस वॉस थे ना, ये सब अंग्रेज लोग थे।
हम्म।
मम्मी की ड्यूटी लगा रखी थी टीचर होने की, हर सैटरडे आना है आपकी, सबका पीटीएम होता है चार महीने में एक बारी, आपका हर सैटरडे है, आपको आना ही आना है।
हाँ।
तो मम्मी ने आके बताया उनको भाई ऑफिस में सबको कि ऐसी ऐसी दिक्कत रहती है इसकी, मेरे को सैटरडे को हाफ डे चाहिए चाहिए क्योंकि मेरे को जाना होगा।
हाँ। हम्म।
तो उन्होंने बताया आप इसको ना एक साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाओ। तो मम्मी कहती है अरे पागल थोड़ी है वो, कह रहे मम्मी को फिर उन्होंने बताया कि वो साइकेट्रिस्ट होता है, <laughs> आपने साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाना है जो बताएगा कि मतलब कि इस बच्चे के मन में क्या चल रहा है, क्या इतना इतना शैतान क्यों है ये, पढ़ाई में भी अच्छा है, नंबर भी आ रहे हैं, बंदे भी पीट रहा है, नंबर भी आ रहे हैं, बंक भी मार रहा है, नंबर भी आ रहे हैं।
हम्म।
तो बड़ा ना वियर्ड पोजीशनिंग थी वो।
हाँ।
तो मैं उनके पास जाया करता था और ये करोल बाग में हुआ करते थे। मम्मी फिर रोशन दी कुल्फी के बहाने से मेरे को ले जाती थी कि चल तेरे को आज वहाँ के छोले के भटूरे और क्या कहते हैं अपना फलूदा मिलेगा, तेरे को पता ही है करोल बाग वाले उसकी क्या ही खासियत है।
अरे जबरदस्त।
बस उसी लालच में मैं चले जाया करता था। वहां जाता था, वो आईक्यू का फॉर्म भरवाते थे, गेमें खिलवाते थे मेरे से सिस्टम पे ना। फिर उन्होंने मम्मी को बोला इसका आईक्यू बहुत तेज है और हाइपर एनर्जेटिक है, आप बस ये करो कि ये जो भी कल्चरल काम करना चाहता है ना, मतलब ऐसे वाला डांस डूंस ये वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी जो भी करना चाहता है भाई उसको सब करने दो।
उसमें डाल दो।
डाल तो कहा सकते थे दोस्त, फीस लगती है, खुद जो भी कर रहा है करने दो, खुद जो कर रहा है करने दो।
ठीक है। <laughs> हाँ।
तो कहीं जाके कुछ से ट्यूशन के अलावा मैंने कहीं पैसे देके कुछ नहीं सीखा भाई, और ट्यूशन में पैसे देके भी कुछ नहीं सीखा। <laughs> तो अब चलाया करता था भाई वही जैसे मैंने बताया बाबा वाले पार्क में हम वहाँ खड़े रहते थे और वो टाइकोंडो की क्लास चलती थी, तो इधर खड़े होके हम भी हम भी हाथ पैर उठा लिया करते थे ऐसे।
हम्म। हम्म।
तो उनमें से एक दिन कभी किसी ने बुला लिया, कह रहा कि तुम दूर से खड़े होके क्या करते रहते हो, फीस लाओ और ज्वाइन कर लो।
हाँ हाँ।
मैं कहा फीस फूस तो है नहीं।
हाँ।
तो एक बारी मेरे को बोला कि भाई ये लड़का है, ये ग्रीन बेल्ट हुआ है नया, तो इसको इसको पीट के दिखा दे, हम तेरे को फ्री में ले लेंगे।
हाँ।
मैं हमने भूत बना दिया उसका। <laughs> मतलब ऐसी चीजें होती रहती थी हमारे आसपास। और यही सब जब एज बढ़ती गई तो हॉस्टल चला गया भाई मैं सिक्स्थ के बाद, क्योंकि स्कूल वालों ने बोल दिया कि आप हमसे ना गुड कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले जाओ, नंबर तो इसके आई रखे हैं, फेल फूल तो हुआ नहीं है ये, है ना, तो इसको आप पर ले जाओ यहाँ से।
हाँ। अच्छा।
तो मम्मी पापा कहते कि यार हम घर पे भी नहीं रहते, ये अपना स्कूल से अकेला आता है, खाना वाना गर्म करता है और ये सब चीजें करता है जो, और टीवी देखता रहता है और कभी भी चले आता है कहीं, तो इसको डालना पड़ेगा हॉस्टल। और उसको एक हॉस्टल डालने का सबसे बड़ी कहानी जो मैंने आज तक नहीं बताई भाई, एक बारी पापा चले गए अपना ट्रेन पे, रूट पे, उनकी ना ड्यूटी लगती थी, राजधानी के साथ जाना होता था, और मम्मी ऑफिस से आई, मैं खेल खूल के इतना थका हुआ था भाई, मैं फ्रंट रूम के बेड पे सो गया। फ्रंट रूम क्या, एक पहला रूम है, एक ये हॉल और ये रूम, खत्म घर, एल आई जी फ्लैट वो वाले रोहिणी वाले,
समझ गया मैं हाँ।
हॉल में सो रहा हूं मैं। तेरे को डायग्राम याद हो गया ना वहां के, इसलिए तुझे बता रहा हूँ,
मे- मेरे दिमाग में वही चल रहा है जो आपने बताया।
दिख रहा होगा, ऐसे दिख रहा होगा फर्स्ट फ्लोर पे।
मेरा भाई था, मेरे ताऊ जी डीएसआईडीसी के ठेके पे काम करते थे, उनको एलआईजी मिला हुआ था। बिल्कुल समझ आ गया मुझे आपका जो आप कह रहे हो।
हाँ बस, तो वो तेरे को पता ही है शेप कैसे यूं, और ये वॉशरूम बाथरूम और ये आ गया रूम, और उसी उसी बेडरूम के अंदर ही किचन है और फिर बालकनी है।
समझ गया मैं। हाँ। हाँ छोटा सा, हाँ।
भाई मैं थक थुक के ना खतरनाक सो गया। मैं सोया कैसे हूँ कि फ्रंट रूम का बेड है, फ्रंट रूम में मतलब वही सोफा की जगह बेड ही लगा रखा है कि इसी पे आके मेहमान बैठेंगे, इसी पे ही सोया करेगा। मैं उस पर पैर लटका के और बॉडी पीछे, ठीक है, मैं सो गया हूँ। मम्मी ने आके घंटी बजाई, एक दो तीन दस पच्चीस पचास, शोर मचाया, टीवी भी लाउड नहीं चल रहा है, ठीक है, मैं सो रखा हूँ भाई। मम्मी ने पड़ोसी इकट्ठा कर लिए, सब खटखटा रहे हैं, मैं सो रखा हूँ। मम्मी वहां से सीढ़ी लगा के लोग चढ़े हैं फर्स्ट फ्लोर के उस पे ना, खिड़की से देख रहे हैं, कह रहे ये तो बेड पे पड़ा हुआ है ऐसे ही। वहां पे मम्मी का हार्ट फेल होना चालू कि ये क्या हो गया भाई। दरवाजा तोड़ दिया, लोहे का इंटरलॉक वाला ग्रिल लगता था और लकड़ी का दरवाजा होता था, ये दो, हाँ ये दोनों तोड़े हैं।
पता है मेरे को, पता है, हाँ। कट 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 आवाज आती है चाबी की।
और फिर मम्मी ने आके मेरे को गोदी में उठाया बेड से ऐसे, और तब मैं जागा हूं कि क्या हो गया। मम्मी कह रहे पता नहीं ये अपनी कौन सी दुनिया में रहता है, <laughs> इसका कुछ करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा वो देना पड़ेगा हमें डिसिप्लिन।
हाँ,
<laughs> तो भाई यहाँ से कहानी शुरू हुई मेरे हॉस्टल में जाने की, प्लस शैतानी।
हाँ,
हॉस्टल चला गया, हॉस्टल में जाके मेरे को पहली बार मौका मिला राजे अपना ये डांस डूंस करने का, ये सब दिखाने का ना, क्योंकि करने के लिए और कुछ था ही नहीं।
राइट राइट
कमरे में आए अपना, कहीं पे रेडियो बज रहा है, वो भी हमारे बगल में ना एक दूध वाला था, मतलब ये हॉस्टल की बाउंड्री और इधर ही अस्तबल है एक, तो वो भाई रेडियो चला के रखता था अपना।
हम्म हम्म
तो उसके रेडियो के सहारे हम अपना यहाँ पे मजे लेते रहते थे।
अच्छा
और संडे संडे को हमें सिर्फ दो घंटे या एक घंटे टीवी देखने का मौका मिलता था मेस में बैठ के।
राइट हम्म
तो सारी एंटरटेनमेंट आपस में चलती रहती थी कि डांस कर लिया, कभी कुछ गा दिया, कभी कुछ कर दिया। वो बना रखी थी अपनी किताब जिसके अंदर लिख एक एक ये हीरोइन पसंद है मुझे, ये हीरो पसंद है और इस वजह से पसंद है, और ये वाला गाना मुझे पसंद है, उस गाने के लिरिक्स ऐसे हैं और फलाना ढिमकाना।
हम्म हम्म राइट
तो पहली बार उन्हीं में से मैंने हॉस्टल से भाग के देखी थी तुम बिन।
<laughs> हाँ, बड़ी रेज थी उस टाइम पे।
तुम बिन में, हाँ तुम बिन देखी मैंने, तुम बिन भी देखी थी और मोहब्बतें भी देखी थी मैंने। ये दो पिक्चर मैंने हॉस्टल से चुपचाप निकल, अब तो अब माफी मांग रहा हूँ <laughs> अभी पता लग रहा होगा उनको, पर पिक्चर देख के आई भाई, वहां पे कोई फरियाद गाना सुन लिया मैंने, मेरे को इतना बढ़िया लगा।
हाँ हाँ हाँ। <laughs> हम्म,
मेरा कोई शायरी वायरी से लेना देना है नहीं, मुझे वो गाना इतना बढ़िया प- लगा कि वो सुन सुन के ना उसके लिरिक्स लिख लिए ऐसे।
हाँ।
वहां से पहली मेरी मीटिंग विद शायरी हुई।
अच्छा।
पर अब मेरे को इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स बहुत पसंद है। उस हॉस्टल में क्लास में सबसे बढ़िया इंग्लिश में नंबर मेरे आते थे और मैं कुछ नहीं पढ़ा करता था भाई, वही कॉमिक्स बुक्स के सारे जितनी कॉमिक्स पढ़ रखी थी, कॉन्वर्जेशनल इंग्लिश आ जाती है, टीवी देखा है, कार्टून जेटसन और फ्लिंटस्टोन चलता ही रहता था सारा दिन।
हम्म अच्छा। हाँ। हम्म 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 राइट राइट राइट
तो उसके सारे भाई वो सब करना स्टार्ट कर दिया। वहां पे पहली बार पार्टिसिपेट किया एक ऐसी डांस के एक्टिविटी में।
हम्म हम्म
उसमें मेरे को उन्होंने जब करना स्टार्ट किया, धीरे धीरे करते करते उन्होंने मेरे को लीड में खड़ा कर दिया, कह रहे तू ही है सबसे बढ़िया।
अच्छा अब तो ये ग्रुप ये ग्रुप वाला एक्ट तो तू करेगा ही करेगा।
हम्म।
अब क्योंकि अ, च- शा- शायद चौटाला जी आ रहे थे उस टाइम पे, शायद।
हाँ हाँ।
और अ, उस टाइम वो पिछले काफी सालों में उस स्कूल हॉस्टल का, शिवा शिक्षा सदन उसका नाम है देवनगर में, उसका सबसे बड़ा इवेंट था वो।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
भाई वहाँ पे मेरे को सोलो परफॉर्म करा दिया, मैं बन गया हीरो।
<laughs>
फिर मेरे को लगा, मैं कहा ये तो बहुत बढ़िया है यार, इससे तो इज्जत ही बहुत मिलती है ये चीजें करने।
हाँ हाँ।
सातवीं आठवीं आठवीं में किसी कारणवश वो हॉस्टल बंद हो गया, बहुत बड़ा कांड हो गया।
हम्म। अच्छा।
फिर मैं आ गया दिल्ली, दिल्ली आ गया, फिर मैं गया माउंट आबू पब्लिक स्कूल। अब मैं
अरे मेरी मम्मी वहाँ पे थी, मेरी मम्मी टीचर थी वहाँ पे, वो जानती होंगी आपको।
सेक्टर पाँच,
हाँ हाँ, मेरी मम्मी ने वहाँ सोलह साल पढ़ाया भाई, मेरे को नहीं पता थी ये बात।
ओ भाई साहब देख ले भाई, कनेक्शन ही कनेक्शन।
कनेक्शन भाई, इतने भयंकर कनेक्शन।
भाई स्कूल बहुत बदले हैं मैंने, मैं वहाँ मुनीरका में सेंट जेम्स से, फिर सचदेवा, फिर हॉस्टल, फिर माउंट आबू, रख के कोई राजी नहीं मुझे या, और हर जगह दो दो साल तीन तीन साल।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
भाई वहाँ चला गया, वहाँ जाके मुझे अब हॉस्टल से आके मुझे अपनी सुपर पावर पता लग चुकी थी।
हम्म।
एक तो मैं पहली शैतान, ऊपर से अब बन गया आधा जाट, और Jat who can speak English really nicely and communicate and dance off. ठीक है भाई, आ गया मैं। अब क्लास में आके चालू अपना टेक ओवर कि हम अल्फा हैं जी।
हम्म।
क्लास में दो लड़के थे प्यारे से, उन्हें बड़ा परेशान परेशान करते थे लड़के, अ, मुनीश मुनीश ऐसे कोई- मुनीश और मनीष नाम था शायद।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई उन्होंने मेरे को एक दिन एक सीडी दे दी। उस सीडी के अंदर पहले तो लिंकिन पार्क के गाने थे, फिर उसके बाद एमिनेम के गाने थे। और मेरे पापा ना चावड़ी बाजार जाके वीसीडी, वीसी, उस टाइम वीसीडी प्लेयर आया था, डीवीडी वीडी कुछ नहीं, वीसीडी प्लेयर लेके आए थे।
हाँ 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 हाँ। हाँ।
भाई उसके सहारे मैंने वो सीडी डाली घर आके, और उसके अंदर जो गाने निकले, वहाँ से मेरा कनेक्शन हुआ लिंकिन पार्क से, और मैंने सुना इन दी एंड और क्रॉलिंग,
हम्म, राइट। हाँ।
वन स्टेप क्लोजर। उसमें एक फिर एक गाना था क्वीन का वी विल रॉक यू है ना, उसका एक रीमिक्स था।
रीमिक्स था।
हाँ, बाय फाइव फाइव करके बैंड, उसमें एक इंग्लिश पोर्शन आता रैप का बीच में।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने कहा गाना तो ठीक है, मैं कहा ये लड़का क्या कर रहा है, ये बढ़िया कर रहा है जो बीच में कर रहा है। तब तक तो मेरे को लगा कि भाई ये अच्छा इसे रैप कहते हैं, अच्छा ये सब है, माइक सुन सुन लिया।
हाँ।
फिर मैं सीढ़ी में आगे पहुँचा, फिर अचानक से बज गया I am Slim Shady, yes I am the real Shady, you are the Slim Shady.
हम्म।
मैंने कहा भाई साहब ये भगवान है, ये अपना गुरु है आज से। मैं क्लास में गया उनके पास वापस अगले दिन, मैंने कहा तुमने क्या दे दिया मेरे को। फिर उनसे मैंने बोला कि भाई ये सीडी वापस मत मार, एम पी थ्री, तेरे को राइट एक्स की एक सीडी ला के देता हूँ खाली।
राइट एक्स की सीडी।
हाँ, राइट एक्स की भी नहीं, राइट एक्स की भी नहीं, उस टाइम पे तो मोजर बेयर वाली, बिल्कुल वो वाइट वाइट कलर वाली।
याद है मेरे को। मोजर बेयर वाली आती थी, हाँ हाँ।
और मैं मम्मी से बोलता था मम्मी ऑफिस की स्टेशनरी से एक सीडी मांग लाओ यार, है ना।
हाँ।
पर मम्मी मेरी अ, क्या कहते हैं वो सत्यवादी लोग होते हैं ना, बिल्कुल इन मामलों में वो थे, कह रहे रुक जा तू, तेरा इस महीने का तेरे को हम इस तारीख को जो पच्चीस रुपए देंगे ना, उस पच्चीस रुपए में से सात रुपए की सीडी आती है वो ले लियो।
हम्म।
तो भाई वो ली, तो ऐसे अर्नड वाली फीलिंग वो दी, उस पे गाने छप के आए और वहां से शुरू हो गया मेरा रैप के साथ ताल्लुकात भाई।
हाँ।
फिर मैंने अपने जो इंग्लिश की मेरी कैपेबिलिटीज थी उस अनुसार मैंने मम्मी टम्मी यम्मी ये वाले राइम कर करके लिखना स्टार्ट किया।
हम्म।
क्लास के बालकों को जाके सुनाता था और वो कहने लग गए ये तो बहुत बढ़िया है, ये इस, ये कैसे किया तूने, ये क्या होता है, ये तो बहुत सही है। वही है ना, इतने पंप मिले, मैंने कहा चल भाई अब तो यही चीजें करती रहनी है।
हाँ।
तब ये नहीं सोचा था इसका करियर बनेगा या कुछ बनेगा, बट जैसे it's a cycle no bro.
ठीक है। ट्रू।
जैसे मुझे अब बच्चे मिलते हैं बोलते हैं कि भा, भाई हमने क्लास में ना स्वैग मेरा देसी का रैप बहुत गा के सुना है एक दूसरे को याद कर करके।
हम्म। हाँ हाँ।
मेरा वो कनेक्ट था उस टाइम पे अपने साथ, मेरे लिए वो वाली चीजें चल रही थी।
राइट।
फिर डांस डूंस चलता रहता था, सारे जितने फंक्शन हो रहे हैं, कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो रही है भाई उसमें घुस जाना है, कुछ भी हो रहा हो क्लास में नहीं बैठना बस।
हम्म।
तो ये सारी चीजें करते करते मेरा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज यानी कि मतलब टैलेंट स्किल जो भी आप कह लो, इन चीज़ों में हाथ बहुत साफ हो गया।
हम्म।
और फिर स्लोली मुझे वहाँ से उसके बाद मैं एसडी पब्लिक स्कूल गया, वहाँ भी मैंने यही सब किया।
राइट। हम्म। अच्छा।
उसके बाद मैं अपने हॉस्टल गया, कॉलेज गया। कॉलेज जब गया विप्स, तो विप्स में हम जा हम जाया करते थे भाई, अनुगूंज होता था, बिट्स पिलानी का ओएसिस होता था, है ना।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो पहले साल में हम बिट्स पिलानी गए और स्ट्रीट डांस का एक्ट हुआ था,
राइट। अच्छा।
तब वो पहली बार ही हो रहा था बिट्स पिलानी में।
हम्म।
और तब आई आई थी अपनी, क्या कहते हैं, सो you think नहीं यार, सो you think से पहले you
आ, वो चैनिंग टेटम वाली?
you got served, you got served, you got served bro, you got served.
You got served. हाँ हाँ हाँ। Right राइट राइट।
और हनी, एक हनी आई थी, हनी अब मुझे मिली बाद में, पर आ उसके आसपास गई थी।
हाँ हाँ।
You got सर्व्ड देख ली भाई
अच्छा।
कसम से। उसके बाद
सो भाई सॉरी टू कट यू, यहाँ पे आपका रैप का कुछ नहीं था, यहाँ पे you were just still डिस्कवरिंग, अभी कुछ नहीं था।
अभी अभी कुछ भी नहीं, अभी सब कुछ मतलब सब कुछ चल रहा है दोस्त, स्पोर्ट्स भी चल रहा है, हाई जंप में जोनल जीत रहे हैं, 400 मीटर भाग रहे हैं, 200 मीटर भाग रहे हैं, कक्षा में नहीं रहना बस, कुछ भी हो जाए कि जो मौका मिल रहा है।
हाँ। हम्म। अच्छा। अच्छा, समझ गया।
वो कह रहे हैं कि सिंगिंग कंपटीशन में जाना है, तो मैंने तब मुझे ये भी नहीं पता था मैं गा सकता हूँ। मैंने वहां जाके चदरिया झीनी रे झीनी गा दिया भाई सीख के कि क्लास में नहीं बैठना, इसी बहाने बाहर बैठने का मौका मिलेगा।
राइट।
ये सब चीजें ऐसी चलती रहती थी। It was basically I used to get bored of studies.
hmm. हम्म।
साल की शुरुआत में जब किताबें मिलती थी ना दोस्त, मैं पहले 3-4 दिन में, क्योंकि गर्मियों की छुट्टियां तो होती थी जब हम किताब की वो थैली लेके आया करते थे, है ना, पहले 3-4 दिन में सारी किताबें पढ़ डालता था ऐसी टाइम पास करने के लिए।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
रीडिंग का मेरे को बहुत अच्छी आदत थी, मतलब बहुत शौक था।
हम्म।
न्यूज़पेपर्स, न्यूज़पेपर के बीच में ब्रंच आया करता था, रीडर्स डाइजेस्ट, वही मैं जैसे गाड़ी में वो किताबें छोड़ जाते थे लोग, तो रीडर्स डाइजेस्ट मुझे मिल जाती थी।
हम्म, हाँ हाँ राइट अच्छा।
फिर मम्मी, जब मम्मी को प, पापा को पता लगा कि भाई इसको ना बहुत पढ़ने लिखने का शौक है, तो वो लोगों से मांगने लग गए कि जब आपकी ये खत्म हो जाए तो आप ले आना, नहीं तो कभी स्कूल में बुक फेयर लगा तो मम्मी ने कभी एनसाइक्लोपीडिया दिला दी और साथ में एक स्पाइडरमैन दिला दी भाई, है ना, क्योंकि बैलेंस तो करना ही है ना।
हाँ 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 हम्म हम्म हाँ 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 ये राइट राइट
तो मम्मी भी अपनी तरफ से पूरा ऐसे करती थी कि इसको पढ़ना है, इसको सही चीजें पढ़वाते हैं।
हाँ राइट
ये सब ये सब चलता रहता था मेरे जीवन में। बड़ा बड़ा मस्त जीवन रहा है, बड़ा इन्वॉल्व।
आपको याद है वो हिंदुस्तान टाइम्स में एस टी सिटी आया करता था राइट तो कुछ टाइम के बाद ना दसवीं ग्यारहवीं में वो बंद कर दिया था क्योंकि लौंडे लग गए थे उसमें फोटो छपती थी पेज थ्री में लड़कियों की पार्टी ड्रेसेस में या, या पता नहीं सचदेवा में किया था नहीं किया था हम मैं लैंसर में पढ़ा था मैं लैंसर में पढ़ा हूँ सारी ज़िंदगी।
हाँ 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 हाँ।
देखा आपने लैंसर?
सचदेवा तक तो मैं छठी में था यार, छठी तक तो झाटे नहीं आई थी दोस्त।
अच्छा।
<laughs>
हमारे स्कूल में दसवीं में हुआ क्या तो हमारे को मिलता था Times of India Times of India के साथ आता था आपका सप्लीमेंट क्या था उसका हिंदुस्तान टाइम्स एस टी सिटी आता था दिल्ली टाइम्स दिल्ली टाइम्स आता था टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ।
हम्म।
तो भाई उसमें भाई बड़ी राउजिंग पिक्चर्स होती थी भाई सब क्लीवेज दिख रही है नए नए लड़के जवान हुए हैं।
हाँ मतलब आज तो सब कुछ बड़ा खुला हो गया ना, पहले वही अराउजिंग होता था, वही अराउजिंग होता था।
अरे अब हाँ पहले वो उसको देख के भाई छप जाती थी दिमाग में इमेज।
मतलब वो मिस मिस मिस्ट्री जो होता था ना, मिस्ट्री कि तुम अपनी बाकी की सोच लड़ा रहे हो।
बस वही वो एस टी सिटी के पन्ने भाई मेंस वॉशरूम मेंस कह रहा हूँ लॉन्डो के बात वॉशरूम में भाई सब कुछ बंद करा दिया कह रहा बहन तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं ये
उसकी जगह हमारे को संस्कृत की किताब दे दी थी सुबह पढ़ने के लिए आधे घंटे।
नहीं नहीं, ये ये ओ भाई साहब।
हमारे स्कूल में ये हुआ था।
<laughs> नहीं नहीं ये नहीं नहीं ये ये एक्सपीरियंस ही नहीं किया मैंने कभी।
बट एनीवे हाँ फिर अनुगूंज के बाद हाँ फिर विप्स में आपको
<laughs> जेन्युइनली जेन्युइनली
नहीं ये मैंने किया था हमारा बहुत स्ट्रिक्ट था स्कूल।
कि बताओ यार, ये बड़ा सही वाक्य है मतलब यार, पेपर बंद करा दिया क्योंकि
क्योंकि ये हो रहा था क्योंकि हर दूसरे दिन भाई लौंडे लेके जा रहे हैं कि जा कर रहे हैं इतने सारे एस टी सिटी और भाई काम वालियाँ जो वहाँ सफाई करने आती हैं जो मेड्स होती हैं जो माई जी आती थी वो कह रही हैं कि
अरे ये सारे ये सारे पेज थ्री के आपस में चिपके हुए हैं।
<laughs> नहीं सही बात है भाई हाँ ये सारे क्या इतने सारी चीज़ें मिल रही हैं और वो भी बाहर नहीं यूरिनल्स पे नहीं वो जहाँ पॉट्स हैं ना वहाँ पे रखे हुए हैं और वहीं पे पड़े रहते हैं। भाई अब सब समझ गए पीटी टीचर सबसे पहले होता था पीटी टीचर को सब पता होता था
पीटी टीचर को तो बड़ा मजा आता था कि आज कौन सी गुद्दी सेकूंगा।
हाँ वो चूतड़े लाल करे किस किसने लाया भाई मैं हुआ करता था प्राइम सस्पेक्ट ठीक है ऑल दो मैंने नहीं ऐसे अपनी स्कूटी में रेस नहीं दी कभी भी स्कूल में लेकिन मैं शैतान बहुत हुआ करता था। तो भाई उसने भाई मैंने तीन चार लौंडों का नाम ले दिया सर यही हो सकते हैं यही हो सकते हैं। थे वो भी नहीं थे कोई और ही तो हम सारे धरे गए थे तब हमें पता लगा भाई ये तो पूरा पूरा मुठलैंड बना रखा है इन्होंने स्कूल को चार पाँच महीने से मुठभेड़ चल रही है लड़कों में।
मुठभेड़ चढ़ रही है लड़कों में, मुठभेड़।
उन्होंने बंद करा दिया स्पेशल नोटिस आया कि नहीं मिलेगा लड़कों को। पहले हुआ था पहले एक हफ्ता लड़कों को नहीं मिल रहा था सिर्फ लड़कियों को मिलेगा सप्लीमेंट।
फिर लड़कियों का भी सप्लीमेंट उन्होंने बंद करा दिया which had no logic at all.
नहीं फिर लड़क भाई लड़के लड़कियों से मांग लेंगे कि तू ये पेपर मेरे को दे दियो, तू क्या करेगी लड़की देख के।
So हाँ हाँ एग्जैक्टली।
वो तो ये तो मतलब इट्स ऑल कनेक्टेड नो।
तो वहाँ से चेंज करके ले गया, हफ्ते भर में उन्हें समझ आ गया कि अब ये यहाँ से मांग के ले जा रहे हैं। और भाई कुछ लौंडों ने ना कटआउट्स निकाल के अपने रजिस्टर के पीछे चिपका रखे थे, अकाउंट की किताबें मोटी मोटी हुआ करती थी, अकाउंट्स की कॉमर्स में था <laughs> उन्होंने उसमें लगा रखे थे।
अरे भाई साहब।
गुलाब नहीं फंसा लेते थे, कोई लड़की गुलाब दे देती थी उस टाइम में, गुलाब ऐसा रहेगा तो वो बहुत प्यार करती है तेरे से।
हम्म हम्म हम्म, हम्म, हाँ जी हाँ जी। ओ तेरी।
<laughs> जो पूछते भी नहीं थे। <laughs> तो ये वाला सीन था। तो एनीवे भाई हाँ, <clears throat> coming back to the Anugoonj टाइम.
नहीं सही है, मैं भी अपने मेरे को एकदम से ऐसे नॉस्टैल्जिया सा हिट कर गया भाई।
हाँ तो बताओ ना, आपके पास कोई किस्से हो बताओ, ऐसे कोई किस्से हो?
नहीं यही किससे निकलेंगे, ऐसी बात करते करते किससे निकलेंगे जब याद आएंगे।
हाँ।
तो वही पहली बार उसमें वो हुआ था अपना, तो भाई वो हम जीत गए।
<coughs> हाँ।
उससे पहले कोई जीत वीत का निशान ही नहीं था कॉलेज में।
नहीं।
तो वहां से कॉन्फिडेंस हो गया बहुत बड़ा कि हम तो बिट्स पिलानी जाके जीत आए हैं।
हाँ।
फिर मैं बहुत डांस में इन्वॉल्व हो गया, रैप करता था और स्कूल के एंड से ही मैंने रिकॉर्डिंग करना वगैरह स्टार्ट कर दी थी।
हाँ।
वर्चुअल डीजे आ गया था ना, मेरे यार दोस्त मेरे यार दोस्त डीजे वगैरह थे, तो काफी चीजें आसपास चली रही थी।
ओ भाई।
मैंने कहा यार चल डीजेइंग भी ट्राई करेंगे, तो वर्चुअल डीजे निकाल लिया।
हम्म।
उसमें मेरे को अचानक से पता लगा, और वो ना मिंटेक्स का माइक ले लिया करते थे डेढ़ सौ रुपए का, जिसमें हेडफोन था और यहाँ पे माइक निकला होता था, ऐसे कूल बहुत लगता था।
हाँ, अर्थिंग की आवाज आती थी उसमें कभी कभार।
अर्थिंग की आवाज आती थी उसमें भाई, फुल पावर। तो उसी पे रियलाइज हुआ कि मैंने कहा यार हम ये दो गाने मिक्स करते हैं पर इसमें रिकॉर्ड का ऑप्शन भी है, अगर सिर्फ एक इंस्ट्रूमेंटल या एक बीट चला के रिकॉर्ड कर लिया जाए तो गाना ही बन जाएगा।
हाँ। हाँ।
ऐसे मैंने कर दिया एक गाना रिकॉर्ड, और वो गाना जो है फिर मैंने दिया अपने सचदेवा के स्कूलमेट को, मतलब मेरा दोस्त जो है वो, मतलब दोस्त तब का था और उसका नाम था रजत।
हम्म।
रजत की बुआ का लड़का, रजत के मामा का लड़का, रजत के मामा का लड़का था गोलू, और गोलू का दोस्त था ikka. तो मैंने रजत को दिया।
अच्छा।
रजत से जब गोलू आया करता था उसे रोहिणी मिलने के लिए, उसने वहां पे उसको सुनाया, वहां से वो इक्के के पास चला गया। कहा यार ये लड़का कौन है जिसने जो गाने वाने रिकॉर्ड कर लेता है। इनको लगा मेरे पास फुल सेटअप वेटअप होगा, मुझे सब कुछ आता है, बहुत बढ़िया है, तो मैं तो सिर्फ बटन दबा रहा था। तो ऐसे हम मिल गए आपस में, वही है ना कि सेम टेस्ट टेस्ट एक ज-, एक दूसरे का एक जैसा, हम मिल गए आपस में।
हाँ।
फिर हमने अपनी खप मचाना स्टार्ट कर दी। कॉलेज के टाइम पे मैं डांस रिहर्सल में जाया करता था, ये वहां पे आया करते थे, क्योंकि बेबीज आती थी ना हमारे यहाँ पे, डांसिंग बेबीज।
हाँ।
<laughs> तो इनको बड़ा इंटरेस्ट होता था। ये आ, बोलते तो थे कि मेरे लिए आ रहे हैं, पर मुझे पता है क्यों आया करते थे।
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो भाई वो सब चालू हुआ, तो ऐसे इनके साथ मिल गया तरीके से, इनसे बहुत जिगरी दोस्ती हो गई हमारी आपस में ना, लाइक माइंडेड पीपल जिसे कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर वहां से मतलब दो हजार ले सोलह से
हम्म।
2006 से यार, कहाँ सोलह कह रहा हूँ मैं, 2006, 2006 से चीजें सीरियस होना स्टार्ट हो गई कि भाई आपस में बैठ के लिख रहे हैं।
हम्म सोलह कहाँ गए हाँ। हाँ तो छः में आप कॉलेज में थे विप्स में ही थे?
2006 से 9 या
अच्छा छः से नौ है मेरा नौ से बारह का बैच था।
हाँ, मतलब मेरे जाते मेरे जाते ही तू आया।
जब आप निकले थे तब आया था मैं।
हाँ, तो उसके बाद 9 के बाद में आता था वो इनकी आस्था वगैरह ये सब, जिस इनका डांस बैच था ना उसको कोरियोग्राफी कराने, जब तुम शिफ्ट हो चुके थे इस तरफ आए हैदरपुर के पास।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ। जब जब हम वहाँ आ गए थे।
हाँ, हैदरपुर आ चुके थे
हाँ वो मायापुरी वाला कैंपस था ना पहले वो मायापुरी था कौन सा वाला कैंपस था जो बिल्कुल ही होमलेस शेल्टर लगता था?
भाई। वो हॉस्पिटल था मेरे ख्याल से पहले तो शायद, पर उसके नीचे डीएचएल डिलीवरी का मतलब एक उसका जो ग्राउंड फ्लोर पूरा था उस पर तो डीएचएल डिलीवरीज होती थी भाई, मतलब डिलीवरीज जैसे वहां पे आके पड़ा रहता था कार्टन सबका, यहाँ से वहां जाएगा, वहां से वहां जाएगा, और उसके ऊपर का जितना था वो सारा कॉलेज था।
हाँ वो पहले कोई हॉस्पिटल सा था कुछ था। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
और कहने के लिए कैंपस के नाम पे एक छत और सामने पार्किंग जिसमें बाइकें खड़ी रहती थी।
हाँ वो हाँ और कुछ भी नहीं था छोटी सी पार्किंग थी मेरे को भी याद है। हम मैं वहाँ रहा हूँ डेढ़ साल उसके बाद हमारा ये रोहिणी वाला कैंपस हो गया था।
हाँ, बहुत वो बढ़िया हुआ तुम्हारे साथ, क्योंकि वो तो कैंपस ही बहुत बढ़िया था यार।
हाँ।
खुद के खुद ही की एक्टिविटी वगैरह हो जाती थी।
बहुत सही कैंपस था यार वो वाला।
हम तो आईपी वगैरह के भरोसे रहते थे कि कब जाके कोई फेस्टिवल या कुछ होगा तो हम वहां जाएंगे।
हाँ कश्मीरी गेट वाले।
यहाँ तो कुछ नहीं होता था अपने कॉलेज में, होता था तो वो लाइब्रेरी के अंदर करा देते थे यार अपना कॉन्फ्रेंस हॉल के अंदर।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
और वो भी बीसीए वालों का तो कुछ होता नहीं था, बीजीएमसी वालों के मजे होते हैं इन चीजों में तो।
<laughs> हाँ बीजेएमसी वालों के तो और मेरे ख्याल आपने तो बीजेएमसी तब ज्वाइन किया आपका यही था बीजेएमसी था ना आपका भी?
बीसीए बीसीए बीसीए
आपका बीसीए था। अच्छा तब बीजेएमसी हुआ करता था 2006 में भी?
और क्या, 2006 9 में भी बीजीएमसी था दोस्त। बीजीएमसी था, लॉ था और बीसीए था, ये तीन थे।
हाँ बीसीए बीसीए लॉ अब तो बीबीए भी होने लग गया वहाँ पे।
अब कुछ और भी आ गया क्या?
अब तो पता नहीं जो कोर्स लो वो करा देते हैं। अब तो पैसे दो कोर्स करा देंगे हम तुम्हारे को चाहे हो ना वो करा देंगे कोर्स। सौ लोग इकट्ठे कर लो कोर्स बन जाएगा। So but VIPS still holds a very good credibility when it comes to BJMC courses. It still does that.
नहीं, क्रेडिबल तो था यार वो, बंदे क्रिएटिव बड़े हैं वहाँ के।
एक मधुबाला हुआ करता था।
तभी तो मेरे को इन चीजों का बड़ा एडवांटेज हुआ है, क्योंकि यार मैं रहता तो था तो मैं बीसीए का, पर यार दोस्त मेरे सारे बीजीएमसी वाले थे।
हाँ। हाँ हाँ। तो आप वही ना मुझे लगा आपकी पर्सनैलिटी भी बीजेएमसी वाली है तो आपने बीसीए क्यों लिया?
हाँ, मुझे भाई मेरे को वहाँ नहीं यार, तब देख एकदम शुरुआती दिनों में मेरे को एक कंप्यूटर, मैं ना बड़ा गीकी लड़का था, मैं खोल देता था कंप्यूटर और लोगों को तीन सौ रुपये में पूरा उनको बोलता था कि ये ये चीजें खरीद लाओ, असेंबल भी कर दूंगा और विंडोज भी डाल के दे दूंगा।
यू हैड अ चॉइस. अच्छा।
तीन सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, ये वो अपनी सीढ़ियाँ बना के रखा करता था। मेरे पास एक इनफैक्ट सेलेरॉन का पीसी था भाई, पेंटियम टू, तीन सौ दो सौ तैतीस मेगा हर्ट्ज, जिसमें हाँ, और उससे मैंने बड़े काम करे हैं, लोगों की हार्ड ड्राइव रिकवर कर रहा हूँ भाई।
हाँ। तेरी की। हाँ। अच्छा जी।
किसी को पता नहीं था डीफ्रैगमेंट करना क्या होता है, और कोई बहुत बड़ी चीज भी नहीं है, पर जब मैं वो डीफ्रैगमेंटेशन ऑन कर देता ना, लोगों के घर जाके वो कन्विंस हो जाते थे कि भाई इसको हैकिंग आती है, क्योंकि उसमें उसमें से लाइनें बनी आ रही होती है ना।
हैकिंग आती है।
कहता भाई ये हैकर है, ये हैकर है। मैं वो अपना जाके साइबर कैफे जाके, वो याहू के साइबर कैफे होते थे दस रुपए घंटा, है ना, वहां जाके मैं ऐसे वो जो अपना टर्मिनल जो होता है ना, कमांड कमांड डॉस है ना, डॉस ना, एम एस डॉस, डॉस की डॉस की ऐसे कमांड्स ले आता था, जिससे कि मतलब आप इस फाइल के अंदर देख सकते हो कि इसका साइज क्या है, ये क्या है।
हाँ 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 डॉस डॉस। हाँ
मैं वो दो चार चीजें टाइप करता था, लोग कहते थे भाई ये क्या चला रहा है ये तो, क्योंकि उस टाइम लोगों ने देखा ही क्या था मैट्रिक्स, मैट्रिक्स में लाइन नहीं आ रही होती है।
हाँ हाँ
भाई मैंने ब- बढ़ाया बहुत है और कमाया बहुत उससे, मतलब भाई क्या अपना कॉलेज के खर्चे निकल जाते थे बढ़िया।
हाँ। हम्म
और उसी दौरान मेरे बेसिकली मेरे को एनिमेशन वगैरह का बहुत शौक था।
हम्म।
मेरे यहाँ पे स्कूल में एसडी में बारहवीं के टाइम पे एक पिनेकल करके कुछ, पिनेकल समथिंग करके कुछ कनाडा से कंपनी आ गई थी, जिन्होंने बताया कि एनिमेशन में ये फ्यूचर है, ये है, ये है, फलाना है।
अच्छा। अच्छा।
और मेरे को शौक ही बड़ा होता था यार, मैं कार्टून बहुत देखता था।
हाँ
तो मेरे को लगा कि अब बीसीए कर लूंगा ना तो फिर सीधा उसमें थोड़ा एनिमेशन भी हो गया। और मम्मी ने मेरे को बोला कि अगर तेरे को ये सब करना है तो पहले बीसीए कर ले।
हाँ
और मैं आ गया मम्मी की बातों में, और उसके बाद मैंने बहुत पछताया, मैं बहुत पछताया हूँ दोस्त, क्योंकि जब मैं वहां गया और मुझे पता लगा बीजेएमसी में क्या क्या करते हैं, मैंने कहा भाई, ये नहीं बीजेएमसी थी यार, बीजेएमसी ले लिए होते मजे आ जाते,
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
कुछ कर कुछ।
एब्सोल्युटली।
पर ठीक है, जो होता है सही के लिए होता है यार, मतलब क्लास में जा,
तो मतलब आपका मैक्सिमम जो सर्कल था वो बीजेएमसी वालों का ही था, बीसीए वाला इतना कुछ था नहीं आपका बेसिकली।
हाँ हाँ, या तो मतलब क्लास में थे यार दोस्त थे, और ज्यादातर जो यार दोस्त थे वो सारे बीजीएमसी वगैरह में थे।
हाँ हाँ।
फिर उसी वजह से हम ये जो निकल जाया करते थे ये फेस्टिवल फेस्टिवल वगैरह के लिए, इसके वजह से मेरे दोस्त और भी दूसरे कॉलेजों में बनने लग गए।
राइट। हम्म। अच्छा।
हाँ मतलब ये कॉलेज के दोस्त बाकी तो थे, ये गोलू और इक्का यही सब थे खास, बाकी अपने बादली वाले थे।
हाँ।
तो मतलब wide range of friends and everybody is different from one another.
अच्छा। हाँ। ओ हाँ, और ये भी बड़ा सीन होता होगा कि ये वाले दोस्त इससे नहीं मिलाने मिला सकता और ये वाले दोस्त इससे नहीं मिला सकता। अ, कभी ऐसा डिलेमा हुआ है?
नहीं नहीं, खुद ही नहीं मिलना होता था यार। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ यार, मैं खुला, मैं तो अब मैं उनको डांस क्लास में अपने बुला लिया करता था शाम को भाई, वो एक गोलू की गाड़ी के अंदर तोरी भी फंस के आ रहा है, तुषार तोरी भी फंस के आ रहा है, गोलू भी आ रहा है साथ में, वो भी आ रहा है, कभी घंटी घंटी करके एक लड़का घंटी भी आ रहा है, मतलब ये ऐसे भर भर के आ रहे होते थे एक गाड़ी के अंदर भाई।
अच्छा, आपका खुद ही नहीं होता था। हाँ
और क्योंकि हम कूल बहुत थे ना, वो लंबी लंबी टी शर्टें, बैगी बैगी पैंटें, तो वहां जब आके बैठ जाते ना भाई, लड़कियों को भी ऐसे लगता था कि कूल कितने हैं, ऐसे भी होते हैं।
हाँ। सही में सही में।
और हम जैसी कहीं भी किसी कॉलेज में या कुछ में फंक्शन फंक्शन होता था ना, तो हमें बुला लिया करते थे कि एक हमारा ये आज वो हो रहा है, आर्ट डे है, इसमें आप इतना सा कुछ कर दो।
हाँ हाँ हाँ
हम अपना वही जो हमने इंग्लिश बीटों के ऊपर गाने अपने बना रखे होते थे, जो हमें पसंद आता था, जैसे गेम की बीटें निकाल ली, फिफ्टी सेंट की बीटें निकाल ली, उस पर अपना गाना बना दिया।
हाँ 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 हाँ।
गेम ज्यादातर गेम गेम की बीटों पे गाने बनाते थे हम।
बना दिया।
भाई गाना बना दिया अपने अपने वर्स करके स्टेज पे जाके गा दिया। अब समझ किसी के घंटा कुछ नहीं आ रहा, पर उनको इतना ऐसा लग रहा है ना कि भाई ये हमसे बहुत अलग है,
हाँ।
ये बहुत यूनिक चीज हो रही है अभी, है ना। अब टाइम के हिसाब से चेंज होता रहता है, पर उस टाइम पे ये सब टैलेंट्स होना बहुत बड़ी बात होती थी।
हाँ हाँ हाँ।
आज तो सभी के आज तो सभी के पास है।
बहुत बड़ी बात थी वो, इनिशियल एक्सपोजर था ना हमारा रैप और हिप हॉप से, बैगी कल्चर से, बैगी जीन्स पहनने का, राइट, इस पॉप कल्चर से।
हाँ, इनिशियल तो उसे बहुत जिगरा माना जाता था।
हाँ।
अब इतना कॉमन हो चुका है कि हर कोई कर रहा है, इसलिए वो यूनिक नहीं है,
हम्म हम्म। तो उस टाइम पे याद है आपको कोई फूबू का जूते पहन लेता था, ये तो भाई बाहर से आए हैं।
कोई यूनिक बात नहीं है। ओ भाई साहब, सुपरा, नकली वाले सुपरा, फूबू,
हाँ, और सारा पालिका का फिट था।
टिम्बर भाई सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा टिम्बरलैंड पालिका वाले, पालिका वाले टिम्बरलैंड तो बहुत जरूरी हुआ करते थे, उनके बिना कहाँ मैं, नहीं नहीं दोस्त, हम तो जाया करते थे, मैं गोलू का ये सब तो भाई सुबह सुबह, क्योंकि गोलू ना, हम बाइक स्टंट वगैरह करने भी जाया करते थे, पर हम इन इन्हें मैं उस्ताद हुआ करता था गोलू, वो मारता था 120 की स्पीड पे स्टॉपियां भाई, मतलब हम भी ऐसे देखते रहते थे ये लड़का क्या कर रहा है, 120, 100, उसका रिकॉर्ड था, मतलब <laughs> it sounds funny now, पर उसका रिकॉर्ड था तब उस टाइम पे 140 पल्स, उस पे पल्सर हुआ करती थी 150, 140 130 की स्पीड पे वो स्टॉपी मार देता था भाई, मूविंग वाली।
टिम्बरलैंड, हाँ हाँ, वो तो होने चाहिए क्विंटेसेंशियल। अच्छा। हम्म।
और सिर्फ मूविंग नहीं कि ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, और उसको फिर वो ऐसे कर्व करके ऐसे खड़ी कर देता था।
ओ <laughs> उस टाइम पे कितनी बड़ी चीज होती थी।
बातचीत हुआ करती थी। वो भाई मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड कर ली थी अपनी, वो आगे वाले टायर पे बैठ के बर्नआउट नहीं मारते, ऐसे पकड़ के कैसे घुमाते हैं भाई, मेरे क्लास के लौंडे बावले हो गए थे, बावले।
हाँ हाँ हाँ
हम जाया करते थे सुबह सुबह बाइक लेके सारे इकट्ठे होके एक दूसरे के साथ वहां निकल जाया करते थे नोएडा वाले हाईवे पे। तब वो नया ना बन ही रहा था सारा ग्रेटर नोएडा वाला हाईवे, और पुश्ता, और पुश्ता रोड जो है पीछे वाली जमुना पार।
हाँ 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 हाँ। राइट। हाँ।
और यही है, सुबह अर्ली मॉर्निंग संडे निकल जाना और लोगों को स्टंट वंट करते हुए देखना, फिर अपना घर आ जाना, फिर भाई अपने गाने वाने करना, गोलू की मम्मी ने खाना खिला देना।
हम्म।
तो मतलब काफी डिफरेंट लाइफ्स मेरी एक साथ चल रही थी। एक तो कॉलेज के वो वाले बच्चे जो बोल रहे हैं कि भाई स्टडायो डॉट एच, इससे आगे तो मैंने कभी कोडिंग भी नहीं सीखी। मैं कह स्टडायो डॉट एच किया कि नहीं किया भाई तूने, अपना इकोनॉमिक्स पढ़ी कि नहीं पढ़ी।
हाँ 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 हाँ।
दूसरा, दूसरा जिंदगी कॉलेज के, कॉलेज का टाइम खत्म होती, दूसरी जिंदगी चालू होती थी कि भाई यहाँ जा रहे हैं इस बारी बाइक लेके, और फिर उसके बाद वहां से फिर प्लान बन रहा है कि अब चोर बाजार जाएंगे भाई, वहां बढ़िया बढ़िया चीजें मिल रही हैं।
हम्म, हाँ। ओ, मेरे मुंह में था भाई, मैं मुंह में आपसे पूछने वाला था कि पुरानी दिल्ली वाला चोर बाजार सुबह पाँच बजे जाता था मैं वहां से बढ़िया बढ़िया कपड़े लेने।
हाँ कब भाई मजेदार, मतलब हम वहां से लेके आए थे पहली बारी वहीं। अच्छा वहां से ना नाम पता एक्चुअली था तो सही, पॉप विपॉप कर तो रहे हैं, एक नाइकी एयरफोर्स वन के अलावा हमें नाम नहीं पता थे ज्यादा किसी, ये जॉर्डन वन ये सब कुछ नहीं पता था नाम, इन चीजों को सर्च मार रहे थे ज्यादा।
पहली बार मैं गया वहां पे चोर बाजार, और वहां से लिया मैंने एडिडास स्टैन स्मिथ की कॉपी। अब वो सुंदर ही इतना था कि हमारी आपस में यही लड़ाई रहती थी। मैं कहा अबे असली है, कह रहा अबे नकली है, अबे असली है, अबे नकली है। फिर मैंने गूगल किया, मैंने कहा भाई इसका नाम होता है स्टैन स्मिथ और ये और वो फलाना। हम प्रूव कर देते थे कि भाई असली चीज है। हम इतने खपे होते थे तीनों, किसी भी चीज को प्रूव कर देना हमने।
हाँ हाँ।
Nostalgia hitting hard.
Nostalgia यार सही में भाई चोर बाजार और मुझे याद है आप सुबह अगर पाँच पाँच से आठ बजे के बीच में पहुंच जाओगे ना आपको बढ़िया माल मिल जाएगा।
थपेड़े पड़ रहे हैं भाई।
उसके बाद जाओगे ना सब छट जाता था।
अरे भाई वहां से शिफ्ट हो गया था, वहां से शिफ्ट हो गया था, वहां से अपना जो आईटीओ से ब्रिज नहीं जा रहा जो अपना ईस्ट दिल्ली की तरफ जाता है, आईटीओ वाला, वहां पे इंदिरा गांधी स्टेडियम है मेरे ख्याल से।
राइट। हाँ आईजीआई।
भाई आईजीआई के पीछे लगने लग गया था,
हम्म।
वहां से लाल किला से शिफ्ट होके आईजीआई के पीछे लगने लग गया था तब।
हाँ हाँ जो जब ये जो शिफ्ट है ना जो आप बता रहे हो ना ये शिफ्ट हुआ था 2009-10 में। मेरे को याद है मैं कॉलेज टाइम में गया था जब तब नया नया शिफ्ट हुआ था ये जो आप जो शिफ्ट बता रहे हो ना। और 2011 के आपके टाइम पे जो चोर बाजार था ना वो पीक चोर बाजार था। तब होता क्या था कि बाहर से ना बढ़िया माल जो सेकंड्स का माल होता था ना थोड़ी टी शर्ट फट गई नाइकी की तो भैया वो डोनेट कर देते थे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए।
हाँ।
ये वाला सीन था समझ रहे हो?
हाँ, ये है सत्य। लोग कहते हैं कि भाई इसमें ना छोटे छोटे डिफेक्ट होते हैं तो कंपनियां रिजेक्टेड पीस होती है ना, ऐसा कुछ नहीं होता।
हाँ।
रईस जो कंट्रीज है वो डोनेट कर देती थी कपड़े अपने, और वहां से वहां से आ जाया करते थे हमारे पास, और हम बताया करते थे।
हाँ। राइट राइट एग्जैक्टली अब मैं यहाँ पे उसी पोजीशन में हूँ ना मैं यहाँ पे अपना सब देख के आया था। और ये देखो ना कितना फनी चीज़ है मैं वही खरीद रहा था आज मैं वही डोनेट कर रहा हूँ यहाँ पे कि मैं अभी कल अपने चार पांच जोड़ी जूते दे के आया सेल्वेशन आर्मी करके। अब ये सेल्वेशन आर्मी वाले क्या करते हैं ये क- लाखों करोड़ों जूते कपड़े इकट्ठे हो गए भाई टनों में। अब वो जाता है container wise third world countries में कि गरीब बच्चे खरीद लेंगे वहां क्या पता आप और मैं खरीद रहे थे उस टाइम पर। राइट तो ये है कोई डिफेक्ट विफेक्ट वाली सीन नहीं है वो पहने हुए कपड़े थे उसको ड्राई क्लीन करा के हम हीरो बन जाते थे मेरे को याद।
आज भी होता है भाई, आजकल आज आजकल उन चीजों को रेज बना हुआ है, उसे थ्रिफ्ट बना रखा है।
हाँ हाँ, थ्रिफ्ट बोल देते हैं।
थ्रिफ्ट बोल दो आप।
<laughs> thrift बोल।
पर थ्रिफ्टिंग is फाइन ब्रो, मतलब I don't, मेरे को बिल्कुल भी इसमें कोई खराब भी नहीं लगती। लोगों ने इतना बढ़िया फैशन बना दिया थ्रिफ्टिंग से कि बंदा पूछता है जाके भाई ये कहाँ से लेके आए हो तुम, कह रहे भाई तेरे कितने कितने के लिए होगी बता, कह रहे, लग रही है पाँच छह हजार।
हाँ हाँ that's true. True true true. हाँ हाँ हाँ। भाई हम थ्रिफ्टी तो करते थे हम भी तो थ्रिफ्टी करते थे।
हाँ थ्रिफ्ट करते थे क्या हम, वो पूछा करते थे कितने की लग रही है। अच्छा हम हम सच्चे बहुत होते थे, सामने वाले से पूछते थे कितने की लग रही है, वो कहता था भाई होगी दो हजार रुपए की।
हम्म।
मैं अच्छी होती है दो सौ की ला रहा हूँ। We never lied bro, हमारा फ्लेक्स था बताने के लिए कि हम कितने सस्ते में लेके आए हैं।
हाँ हाँ। कि, कितने सस्ते में लेके आए हैं। और भाई मेरे को याद है आज तक वहाँ जो जूते दिखते थे भाई असली ओरिजिनल टिम्बरलैंड्स थोड़े फटे हुए हैं यार ये चल जाएंगे ज़्यादा सोल नहीं घिसी हुई इसकी ये ले ले सफाई करके पहन लियो भाई इसको और ये वहाँ पे टाँका लगवा लियो क्या लगेगा। भाई मेरे हाथ एक बार प्राडा की जैकेट लगी भाई मैं बता रहा हूँ पैंतीस या चालीस रुपए की जैकेट थी वो। वो फेंकते नहीं है कि ले जाओ ले जाओ बंद होने वाला है बाजार ले जाओ मैं नीचे से कूड़े में से निकाली मैंने खींच के मैंने कहा जो प्राडा की जैकेट है। मैंने ना वो <laughs> निकाल के दो बार उसको ड्राई क्लीन करवाया ड्राई क्लीन वाला अपने घर के बाहर ही था।
हम्म।
तो मैंने कहा भाई इसको बिल्कुल साफ कर दियो चमका दियो इसको बहन।
उसने भाई दबा के उसने ड्राई क्लीन करी। उसके बाद मैंने उस जैकेट को दो तीन साल घसीटा है कॉलेज में और हर कोई पूछता था कहाँ से लाया? मैंने कहा मामा लाए हैं यूएस से लाए हैं।
भाई ते, हाँ तेरी जान कसम हमें तो भाई बिल्कुल पता भी नहीं होता था प्राडा वाड़ा और ये गुच्ची और ये सब। इसका इतना बोलबाला नहीं था भाई तब। वो नेली का गाना होता था एयरफोर्स वंस तो हम तो एयरफोर्स वंस और फिफ्टी पहना करता था वो रीबॉक रीबॉक के साथ उसका कोलैब हो गया था।
हाँ। हाँ यार। हाँ हाँ हाँ।
फिफ्टी वाले जूते आते थे। एलन आइवर्सन का रीबॉक के साथ होता था है ना?
जी यूनिट शूज़।
एलन आइवर्सन का रीबॉक के साथ था।
हाँ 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 हाँ।
तो वो बड़ी चीजें होती थी हमारे लिए।
हाँ।
गुची और ये सब तो हमें बाद में पता चला है काफी।
हाँ हाँ ये तो बहुत दूर की बात है।
काफी और और शुक्र है और शुक्र है काफी देर के बाद पता चला है। हम नहीं पहना होता फिर है ना? बढ़िया सा कुछ नकली नकली पहन रहे होते हम बता रहे होते हैं असली है। गुची की जगह कुछ लिखा है वर्साची होता था।
नहीं but actually we are the only generation मेरे को लगता है जिन्होंने एक्चुअली में सेकंड हैंड असली ब्रांड्स पहने हैं चोर Chor Bazaar से लाके। अब तो वहां पे भी वहीं पे मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो गई है, शर्टें बना देते हैं वो हौजरी वाली, उनको बाहर का बोल के बेच देते हैं। मेरे को बताया था किसी ने लास्ट टाइम मैं जब इंडिया गया था तो मैं देख के आया था चोर बाजार।
भाई एड हार्डी ने आग नहीं लगा रखी थी तब। एड हार्डी ने आग लगा रखी थी।
<laughs> छोटी छोटी बाजुएं वाली।
आग छोटी बाजू है और दे जरी का काम खतरनाक वाला। वही एक खोपड़ी और वही पिस्तल और वही गुलाब।
<laughs> भाई जो लौंडा वो पहन लेना भाई, दो तीन लड़कियां तो घुमा रहा है ये।
हम नहीं बात करते थे पर उन लड़कों से जो एड हार्डी में होते थे।
<laughs>
बिल्कुल नहीं करते थे दोस्त। हम पहना करते थे वो एको यूनाइटेड और ये सब की वहां जाके पालिका बाजार में बढ़िया सेटिंग कर ली थी हमने कुछ दुकानों में।
हाँ।
आज भी कुछ बंदों से बातचीत है भाई मेरी वहीं पे।
राइट राइट। अच्छा।
इनफैक्ट जो हम गाने नए ब- बनाया करते थे ना अपने, तो वहां जाके हम पेन ड्राइव दे, दे आया करते थे भाई, या सीडी दे आया करते थे भाई। वो बजाते थे अपनी दुकानों पे, उनसे आके लोग पूछ रहे हैं कि ये कौन है।
हाँ।
तो हमने तो अपनी मार्केटिंग करी है बढ़िया तरीके से, अलग तरीके से।
हाँ, अच्छा।
स्कैम हो रहे हैं हमारे साथ कि भाई तुम्हें बढ़िया जगह परफॉर्म कराऊंगा ये वो, जाके पता चला किसी एनुअल डे हो रहा है किसी का और वहां चढ़ गए हम स्टेज पे।
हाँ। <laughs>
किसी कॉलेज की फ्रेशर पार्टी हो रही है, वहां चढ़ गए हैं स्टेज पे।
तो पैसा मिलता था इसका कि नहीं?
ना भाई चिली चिकन खिला देते थे एंड में।
<laughs> अरे गया तो तू बोल के पैसा मिलेगा।
एक चिली चिकन मिल जाता था। और तब तो बहुत बड़ी बात होती थी ना कि हम एक क्लब के अंदर बैठ के भाई सोचना, ऊपर लाइटें चल रही हैं बहुत खतरनाक वाली, ठीक है, सब कुछ काला काला, एक स्टेज एलिवेट, एलिवेट हो गया, वेट फायर हो गया, ये सारे जो हुआ करते थे।
हाँ हाँ एलिवेट रेड फायर। हाँ हाँ हाँ।
ओ भाई साहब, मैंने तो परफॉर्म करना ऐसे स्टार्ट किया था।
अच्छा।
क्या तीन तीन हजार रुपए, चार चार हजार रुपए, अब क्या, अब वो आगे से दस हजार रुपए भी ले रहे हैं, पर दस हजार रुपए बट भी तीन लोगों में जा रहे हैं। हम तीन दोस्त हुआ करते थे, तीनों आपस में कि भाई वो भी मैनेजर है, वो भी मैनेजर है, एक आर्टिस्ट है, तीन लोगों में पैसे बट रहे हैं। मजेदार सिचुएशंस।
हाँ, तो ये कोई क्लब वाला सीन बताओ कि आपका कोई पहला परफॉर्मेंस हुआ हो एंड आप कुछ सोच के चढ़े हो स्टेज पे कि हाँ भाई कोई फ्रेशर पार्टी हो रही है, ये सब हो रहा है, और सीन बिल्कुल ही उल्टा हो गया, वो फाइट ब्रोक आउट और समथिंग लाइक that.
भाई वो वाला हमारा बहुत, नहीं नहीं वो उसमें फाइट, वो तो देख वो जो ikka ने बात बताई थी वो भी एक फ्रेशर पार्टी थी, वो अलग थी।
हाँ।
वो वो मेरे ख्याल से गोलू के किसी दोस्त की थी या मतलब उ- उन्हीं के किसी कनेक्शन की थी या एक के किसी दोस्त की पार्टी थी कॉलेज की।
हम्म।
भाई हम चले गए और अ, वहाँ पे धैड़ भैड़ चालू हो गई। वो प- सही बता रहा था वो कि पहले लाइट नहीं आ रही है, उसके बाद वो बदतमीजी कर रहे हैं, फिर बाउंसर ने कुछ बोल दिया, फिर वो मक्खन ने लात मारी, जब उसे जैसे ही मक्खन ने हाथ छोड़ा उसके बाद तो हम फैल गए भाई। जो मिल रहा है वो पिल रहा है, जो मिल रहा है वो पिल रहा है। फिर नीचे आ रहे हैं और उसके बाद हमें मजे भी बहुत आ रहे हैं गाड़ी में बैठ के जब वापस हम घर को जा रहे हैं कि तूने कितने पीटे और तूने कितने पीटे भाई, इसके मैंने दिया ऐसा घुमा के वो वहाँ जाके छपा, मतलब वो होता था ना, टोन निकलती थी उस टाइम पे।
<laughs> हाँ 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 हाँ।
मैडनेस। फिर रात को हमारी उसी चीज के ऊपर बात हो रही है, अबे तू क्या बोल रहा है, मैंने उसकी छाती पे मारी वो लात, उसकी सांस रुक गई थी दो सेकंड के लिए, मतलब यही बातें चल रही है हमारी। पहला बढ़िया किस्सा जो हमारे साथ हुआ था, हम नोएडा वाले नोएडा एक्सप्रेस वे पे ना शायद अट्टा मार्केट जा रहे थे शायद, और गाड़ी में अपने गाने बजाते हुए जा रहे थे। हमारी बगल में से ना एक स्विफ्ट आई शायद, स्विफ्ट के अंदर एक सरदार जी भाई, वो उन्होंने हमें हाथ दे के रोका क्योंकि हमारे ही गाने बज रहे थे। कह रहे गाने किसके हैं, कह रहे ये तो हमारे ही गाने हैं। कह रहे अच्छा, कह रहे तुम मेरा नंबर लो, हम तुम्हें क्लब में परफॉर्म करवाते हैं। हम जो एक दूसरे से कर रहे हैं कि हमारे साथ तो फिल्मी चीज हो गई, जैसे हमें कोई किसी बड़े लेवल का बंदा मिल गया जो कह रहा है कि आज से तुम्हारी लाइफ चेंज। हम इतनी बातें कर चुके हैं एक दूसरे से। फिर हमारी उससे बात हुई है, उसने हमें बुलाया है, उसकी फोटोज भी है, मतलब वो जो हमारी बचपन की फोटो जो इधर उधर लगती रहती है कई बारी, वो उसी क्लब की है। हम सारे गए भाई अपनी लंबी लंबी टी शर्टें पहन के, वहाँ कोई ऐसा नहीं, वहाँ हम गए, वो एलिवेट था, एलिवेट में हमने परफॉर्म किया
So this was your first time in in Elevate.
First time, और हमने परफॉर्म किया और स्टेज पे इंग्लिश चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, गालियाँ दे रहे हैं, किसी को कोई परवाह नहीं, सबको कूल बहुत लग रहा है, बढ़िया बहुत लग रहा है। वो हमारी पहली एक्चुअल ऐसी परफॉर्मेंस थी जो एक क्लब के अंदर थी, जहाँ हमें इज्जत मिली और हम इज्जत से अंदर गए और इज्जत से बाहर आए। वो पहली थी। बाकी तो जहाँ गए वहाँ भसूड़ी भाई, जहाँ गए वहाँ भसूड़ी, कुछ ना कुछ हो ही जाता था, किसी ना किसी एक नाराजगी हो ही जाती थी। एक अ, इनके गीता कॉलोनी के पास ही वहाँ कर रहे थे, किसी दोस्त के कपड़ों को देख के किसी ने कुछ बोल दिया, उससे पूछा, उसने बका- उल्टा बोल दिया, भाई क्या कह रहा तू। वो लड़ने को आ गए, जब लड़ने को आ गए क्योंकि लसते बहुत थे लोगों को, बड़ा ऐसा होता था कि अच्छा तू अल्टर बन रहा है बहुत ज्यादा, तू झैंकी है, तो किलस बहुत होती थी लोगों में कि ये कैसे कपड़े और क्या है वो है, वो किलस होती थी एक्चुअली।
हम्म।
तो भाई बात बढ़ जाती थी, एक दूसरे को पीट पाट देते थे। वो ते- देख तो सारी कहानियाँ ikka बता चुका है आगे, सारी कहानी बता दी उसने तेरे को आगे
हाँ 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 कि बेंच कहाँ मारपीट करी कैसे करा।
कि ये हुआ और कहा मार पीट करी कैसे करी। अच्छा मैं बता देता तेरे को, यहाँ छोड़, बिट्स पिलानी में नहीं माने,
वहाँ भी झगड़ा।
बिट्स पिलानी। अच्छा अब ये इनका तो कॉलेज से लेना देना ही नहीं, गोलू इक्का का कोई लेना देना नहीं, अब ये किसी दोस्त का कोई लेना देना नहीं है, है ना भाई।
हाँ राइट। हाँ हाँ हाँ।
मैं बिट्स जाता था और हमारे अब सर्कल में सबकी आपस में दोस्ती हो चुकी थी, तो ये भी बिट्स पिलानी आ जाया करते थे, नकली स्टूडेंट आईडीज और ये वो अंदर, और रहते थे भाई तीन तीन दिन, वहां नहीं छोड़ा किसी को।
हम्म। अच्छा। ओ
हल्की सी कोई बात हो गई सारे बरस गए उसके ऊपर। तो ऐसे गट चला करता था ऐसे, ये भीड़ है और इस भीड़ से थोड़ा बच के ही रहना बेटर है।
हाँ हाँ
भाई साहब क्या हरकतें करते थे हम यार।
हाँ।
अच्छा वो भी है, म- स- प्यार भी सच्चा होता था भाई सबको, उनके दिल भी टूट जाते थे बहुत जल्दी।
सो हाँ बताओ बताओ। हाँ हाँ लड़की पसंद।
मतलब अफेयर तो है ही नहीं ना, प्यार ही हो रहा है डायरेक्ट में, बीच की तो लाइन ही नहीं है।
अरे
बहुत खतरनाक।
तब तेरी बंदी है तो वो तेरी बंदी है, अगर उसने कहीं और वो चली गई तो भाई फिर जो तुम भी इनके गाने बजा करते थे मेरे को याद है।
ओहो भाई साहब दोस्त, एक तो उस टाइम पे ये तुम बिन वाला सिस्टम जो हमारे साथ, तुम बिन नहीं तेरे नाम दोस्त,
आ, <clears throat> तेरे नाम पे तो कितने लौंडे बवाल मचे भाई। मैं आपको बताता हूँ, आपको टेकनिया याद है?
तेरे नाम ने कलेश करा रखा था दोस्त।
टेकनिया याद है?
टेक भाई टेक ब्रो कैसे नहीं पता होगा टेकनिया, मेरे काफी काफी अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, तू समझ रहा होगा।
सरोज हॉस्पिटल से टेकनिया। <laughs> तो पता है क्या होता था? हाँ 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 समझ गया मैं, समझ गया। <laughs> जो बात आप कह रहे हो। तो भाई टेकनिया मैं हुआ करता था, मैं अभी कॉलेज में आया था 2009 में। तो भाई मैं रोहिणी में भाई वहाँ पे आपको पता ही है कैसे हैं लौंडे सारे के सारे, ठीक है भाई। अब वो टेकनिया विप्स उनके लिए ना वहाँ की लड़कियाँ बड़ी ज़बरदस्त लड़कियाँ हुआ करती थी, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया ना कि जब मैं मैं लैंसर कॉन्वेंट में पढ़ा हुआ, जहाँ अच्छा डिसेंट स्कूल था, उसके बाद मैं डिसेंट कॉलेज में चला गया, डिसेंट बच्चे आ रहे हैं पढ़ने के लिए। लेकिन जब मैं रोहिणी में अपने दोस्तों के पास आ रहा हूँ ना, वो धी पिटी के चूते सर्वोदय चिड़िया घर के, वो उनकी भाषा ही अलग, उनकी बात ही अलग, ठीक है। जाट राम सारे के सारे, ऊपर से मैं था एथलीट, <clears throat> तो मेरे सर्कल में सारे जाट राम, अरे सेटिंग करा देना है, अरे इससे मिलवा दे, उससे मिलवा दे।
हाँ। इस इस बात करा दे।
मैंने कहा मैं <laughs> इसका इसका नंबर दिलवा दे, तू बड़ा टाइगर श्रॉफ हो रहा। तो भाई <laughs> बहुत हुआ।
हाँ।
तो भाई एक को ना पसंद आ गई टेकनिया में लड़की। भाई मैं कॉलेज से आया, मैंने बाइक रोकी, मेरे पास एफजी थी, तो वो वेट कर रहा था कब मेरी एफजी लेके जाए, ठीक है। उसके पास हुआ करती थी पुरानी पल्सर डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी भी नहीं, डेढ़ सौ वाली पल्सर जो आया करती थी, लोहे की जिसकी टंकी होती थी, तो गोल हेडलाइट थी जिसकी, हाँ हाँ हाँ।
हाँ। हाँ जिसकी गोल हेडलाइट थी। भाई उस पे उस पे व्हीली मारना ना नई हेडलाइट वाले से आसान था।
<laughs> अच्छा।
ये ये हमने फिगर कर रखा था। चल तू कंटिन्यू कर।
<laughs> तो भाई हुआ क्या, मैं कॉलेज से आके रुका, कह रहा, मेरा निकनेम सैबी था, कह रहा सैबी नीचे आ, बाइक पे बैठ चलना है। मैंने कहा क्या हुआ? कह रहा तेरे भाई को लड़की से प्यार हो गया। मैंने कहा तू चूतिया है क्या? <laughs> मैंने कहा कौन है, प्यार हो गया ये है। वो मेरे से दो साल बड़ा, लेकिन साथ साथ ही बड़े हुए हैं। तो मैंने कहा भाई कहाँ लेके जा रहा है? कह रहा चल। भाई वो बाइक पे बैठा, आगे गया, आगे उसने छः सात लौंडे छः सात बाइकों पे पहले से ही बिठा के रेडी कर रखे। अब उन्होंने बेल्टें हाथ में ले रखी भाई, लट छोटे मोटे लट ले रखे, एक ने बैट ले रखा। मैंने कहा भाई क्या चक्कर है ये, मैं अभी अभी मेरा कॉलेज शुरू हुआ है, तुम थाने में बंद करा दोगे। वो भाई वो टेकनिया में घुस गए उन्होंने एक अनजान लौंडे को इसलिए पीट दिया क्योंकि वो उसके साथ बैठ के पैटी खा रहा था। और ये तेरे नाम के आसपास की बात है, मेरे को याद है अच्छी तरह, जिसने <laughs> जो मेरे को घर से ले गया था ना, वो तेरे नाम देख के आया था, ठीक है। और हाथ
टेकनिया में घुस के तो मैंने ही मारा है दोस्त।
अच्छा आपने भी लड़ाई करी है, बताओ बताओ, ये ये बढ़िया होगी।
टेकनिया में मैं टेकनिया में आमने सामने दो बिल्डिंग हुआ करती थी ना उनकी।
हाँ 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 हाँ।
उनकी जो मतलब घुस के राइट साइड वाली जो रुक्मणी देवी के साथ हुआ करती थी बिल्डिंग, उसमें ग्राउंड फ्लोर पे ही वो कैंटीन थी जो घुसते ही सामने हुआ करती थी।
हम्म हम्म। हाँ।
मेरे ख्याल से वही स्टोरी है।
राइट।
नहीं मेरा तो दूसरा सीन था, मेरे एक दोस्त वहां पे पढ़ा करता था और वो बहुत शरीफ बच्चा था, उसको किसी ने पीट दिया, उसने रोते हुए मुझे कॉल किया, भाई मैं कॉलेज से ही निकला बाइक लेके सीधा गया, अकेला ही घुसा, अकेले दो तीन निपटाए बढ़िया से। उसके बाद उसकी चौड़ बन गई लड़के की, उससे कोई कुछ नहीं कहता था उसके बाद, मतलब वो वैसे थी। और उसके बाद जब वहां पे ऐसा सब हो गया तो हम टेकनिया परफॉर्म करने पहुंचे एक दिन भाई,
हाँ हाँ।
और ऐसा परफॉर्म कर दिया कि वहीं पे मेरी गर्लफ्रेंड भी बन गई। तो Technia is very एक very been very nice to me, I have not been very nice to Technia.
अच्छा। हाँ। तो गर्लफ्रेंड वो वो वहां पे आपकी गर्लफ्रेंड रही। So how long did you date for? आपकी लव लाइफ कैसी थी इस दौरान कि मतलब एक सर्कल है ऐसा कि भाई पूरी बदमाशी चल रही है, रैपिंग चल रही है, व्हीलियां चल रही है, then was there time for love? मतलब एक्चुअली में प्यार प्योर हुआ उस टाइम पे, कुछ ऐसा था?
हाँ नहीं मतलब डेटिंग वेटिंग तो चल ही रही थी भाई, बढ़िया चल रही थी, सबकी चल रही थी।
हम्म। हाँ।
हाँ, और प्यार सच्चाई होता था दोस्त हमें, हम मैं बोल तो रहा हूँ हमारे बीच की लाइन नहीं होती थी, सत्य प्रेम।
तो <laughs> हाँ।
बिल्कुल।
और आपको याद है उस टाइम, हाँ, अ, कि काले काले शीशे अलाउड थे गाड़ियों में, काले शीशे अलाउड।
मेरे साथ हाँ हाँ सत्तर परसेंट तीस मतलब तीस परसेंट अलाउड थे, पर लोग सौ सौ पे चल रहे थे, इतनी ज्यादा कलेश नहीं था।
हाँ। हाँ। अरे दिक, अरे इतने चूतिए थे लोग, अंदर से भी अबे पूरी टिंट करा देते थे, रात को शीशे नीचे करके गाड़ी चला रहे हैं,
हाँ भाई डबल टेंट करा देते थे भाई।
डबल टिंट करा देते थे। आपको पता है मैंने सबसे पहले कहाँ देखा डबल टिंट?
एक
आपको एक लौंडा याद होगा, पारस स्टाइल्स पी करके, पारस, पारस हुआ करता था, मोटा सा, एक सेंट चलाता था, सिल्वर कलर का।
हाँ हाँ अरे डी सोल्जा, डी सोल्जा।
डी सोल्जर्स, डी सोल्जर्स।
अरे दोस्त हम उनके साथ भी रहे हैं, उनके साथ हमने बीबीसी का एक इंटरव्यू किया था, वो हमारा पहला था,
अच्छा, मेरे को, मेरे को वो पहला बंदा था जिसकी गाड़ी में बैठा, मेरा एक दोस्त हुआ करता था के ही उसमें अपार्टमेंट्स में,
उसके घर बैठ के। King P, king P bro, king P.
king P, king P, स्टाइल्स पी क्या बोला, स्टाइल्स पी तो बहुत बड़ा रैपर है यार।
या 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 हाँ हाँ किंग पी, किंग पी।
<laughs> मैं स्टाइल्स पी कहाँ से बोल रहा हूँ, किंग पी। उसने मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया, कह रहा है गाड़ी देख, सिस्टम होते थे तब याद है, पेटियां लगती थी भर भर करके, भैंचो शीशे बज रहे हैं।
बड़ी बड़ी भाई, पायनियर के, पायनियर के वो वाले कौन से पै, पै, पैंतीस समथिंग कुछ नाम हुआ करता था उनके।
हाँ, कोई एक सीरीज आता था, वो लगे होते थे ना तुम्हारी गाड़ी में।
एक सीरीज फेमस वाला, एक ट्वीटर और बारह इंच के वूफर, और जब शौक होता दो दो वूफर लग रहे हैं।
हाँ, दो दो ऊपर लग रहे हैं, और वोकल तो झांटी सुनाई नहीं दे रहे।
और शीशे हिलते थे, शीशे हिल रहे हैं ऐसे।
हाँ, वोकल तो झांट और गा...
हाँ, गाना थोड़ी है,
नहीं।
मतलब आवाज आवाजें थोड़ी सुननी है।
<laughs> हाँ हाँ, बेस बम बम।
उस टाइम वो अ, कौन सा एकॉन का I wanna you यही सुनाई देता था भाई, उसमें हमारा बीच बीच का कुछ नहीं सुनाई दे रहा था, गाने की लाइन ही नहीं है, गाना तो इमेजिन हो रहा है। वो छोड़ भाई, हिमेश रेशमिया ने पागल कर रखा था उस टाइम पे लोगों को।
हाँ हाँ। एब्सोल्युटली।
पागल आशिक हो रहे हैं लौंडे, आशिक बनाया पे तो रो रहे हैं लड़के लड़के एक दूसरे का हाथ पकड़ के। ये तो मैंने अपने सामने देखा है।
हाँ हाँ।
अच्छा, लोगों ने तो डांसिंग कार अभी कहीं देखी होगी, हमारे जमाने में बहुत चला करती थी डांसिंग कारें।
हाँ हाँ हाँ, बहुत चला करती थी।
वो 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 एरा था। अब तो अब तो सही है, ओयो वोयो हो गया, ये सब बहुत हो गया, पर उस जमाने में तो पार्क और काली गाड़ियां बहुत जरूरी हुआ करती थी, वही स्पॉट होता था।
हम्म। हाँ हाँ। बहुत ज़रूरी। काले शीशे तो सबसे ज़रूरी होते थे, ऐसा लगता था नहीं काले शीशे नहीं है ना तुम्हारे उसमें, ऐसा लगता था सड़क पे घसीट रहे हो तुम, सबको पता लग रहा है तुम्हारी गाड़ी में देख रहे हैं तुम्हारा कोई ना कोई। मतलब रेयर हुआ करता था। मेरा सबसे पहले चालान हुआ था गुड़गांव में काले शीशों का 2012 में। मैं कॉलेज से निकला निकला ही था, मेरे को एक लेडी कांस्टेबल ने थपेड़ दिया था। मैंने कहा कैसे हटा सकते हो आप, ये है वो है। मैं बच्चा था इक्कीस बाईस साल का, उसे चांटा धर दिया मेरे गुड़गांव में।
हाँ, उस टाइम तो ऐसे ही होता है, उस टाइम ऐसे ही होता है दोस्त, मैं बिल्कुल तेरे साथ हूँ इसमें।
<laughs> उसने चांटा अलग मारा, चालान अलग किया, फिल्में अलग उतार दी मेरी वैगन are की। मैंने कहा पहले ही इसमें एसी नहीं चलता,
और प्यार से भी थोड़ी उतारते थे, ब्लेड मार देते थे भाई, ब्लेड तिरछे ले लेके मार रहे होते थे।
पूरा काट देते थे। <laughs> That was that, those were fun days, नहीं?
खतरनाक
अच्छा भाई, when when did you, अभी जब आपने बताया ऑल दिस वाज हैपनिंग, तो कब आपको ऐसा लगा कि हाँ now it's time for me to get like absolutely serious about my craft?
Bro. हम स- जब मैं और गोलू और ikka ही साथ मिल गए थे तो हम सीरियस ही थे, उसके बाद मजाक नहीं होता था। हमने सपने बना लिए थे कि हमें अब रैपर बनना है और खुद का ये साथ में ये स्टार्ट करना है। फिर हमारा देखो क्या होता है, तब हमने सब चीजें जुड़ते हुए देखी थी, टूटते हुए तो कुछ देखी नहीं थी। तब जी यूनिट भी साथ में था,
हाँ हाँ।
तब शेडी भी साथ में था, डी ट्वेल्व भी चल रहा था, फलाना ये सब चीजें भी चल रही थी।
डी ट्वेल्व भी साथ लगा था। हाँ हाँ।
तो हमने बैठ के ऐसे अपना क्रू बना लिया था पूरा। और फिर अपना पूरा जमुना पार में जो लोग यार थे वो बेसिकली पहला हुड है एक तरीके से। Jamna Par gets its due respect because of the fact that it was actually the true hood in sense कि लोग भाई एक दूसरे की चीजों को ना बहुत सही तरीके से पुश करते थे।
हम्म। हम्म।
जैसे वो कम्युनिटी बिल्डिंग होती है ना, वो वहाँ कम्युनिटी थी कि अगर वो एक बढ़िया वहाँ पे एक बाइक का मैकेनिक लड़का था हैदर, जो हम सबकी बाइकों पे काम करता था, ठीक करता था, वो हमारा दोस्त भी था, सिर्फ मैकेनिक नहीं था, वो दोस्त भी था हमारा बढ़िया वाला। उसके साथ हम जा रहे हैं, पाया वाया खा रहे हैं, और वही हमारे साथ स्टंट करने जा रहा है, बढ़िया लड़का है। गीता कॉलोनी के लड़के हैं जो हमारे गाने ले लेते थे और गाड़ी में बजाते थे, और भाई औरों क्या क्या ऐसे बोलते थे कि ये हमारे दोस्त हैं, तू ही सुन, तू क्या सुन रहा है, ये देख हमारे दोस्त ही ऐसे हैं, तुम कहाँ बाहर के आर्टिस्टों को सुन रहे हो। तो वो पहली जगह थी जहाँ कम्युनिटी थी एक। मैं गजनी आने से पहले ना मैंने वो हेयर कट रखा हुआ था अपना, जिसमें वो पूरी लाइन ऐसे लगी हुई थी यहाँ से और यहाँ से। उसके बाद आई थी गजनी दोस्त, वो मैं करा के आया था जमुना पार से।
हाँ हाँ।
गोलू के बगल में एक बंदा होता था, एक अंकल होते थे, बड़े खास अंकल, उन्हीं से वो उसके वहां पे वो एक पेस्ट्री की दुकान है बहुत फेमस, बिल्कुल गोलू के घर के बगल में बड़ी फेमस पेस्ट्री की दुकान है, वो उनके बगल में होते थे।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो ये चीजें ना वहां पे बहुत कॉमन थी, देखने को मिलती थी। लड़ाई करा लो, लड़की बाजी करा लो, बाइक रेस करा लो, स्टंट करा लो, काले शीशे लगवा लो, तू जो तू जिस मर्जी बवाल का नाम ले ले, जिम जाना हो, वो सारी चीजें एक जगह पे होती थी।
हम्म।
That is the quality of a TRUE HOOD. वो सब मैंने वहीं देखा कि प्रॉपर तरीके से कि लोग इतने दूर दूर रह रहे हैं पर बहुत पास हैं एक दूसरे के।
हम्म, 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 हम्म। ऐसा रोहिणी में नहीं था ना अपने? मेरे को लगता था कि Rohini is still better than Jamna Paar. Jamna Paar का वो वाला था ना हमारे दिमाग में कि भाई हम तो रोहिणी रहते हैं, ये जमुना पार है।
हाँ।
मेरी मेरी बुआ रहती थी शाहदरा में, मेरे को याद है, हम शाहदरा जाया करते थे उस टाइम पे। तो जो आप कह रहे हो ना शाहदरा हो गया, <clears throat> प्रीत विहार हो गया, प्रीत विहार तो फिर भी जमुना पार का पॉश इलाका है, बड़े बड़े मकान हैं एंड स्टफ लाइक that.
हाँ।
तो रोहिणी वालों को ना थोड़ा सा ये था एटीट्यूड कि यार हम जमुना पार नहीं जाते and stuff like that, right. लेकिन जमुना पार जैसे आपने बताया एक कल्चर था, ऐसे इक्का पाजी ने भी बताया था सेम।
कल्चर था दोस्त बहुत बढ़िया वहां पे।
हम्म।
इनफा हमारे यहाँ पे कोई ऐसी दुकानें वुकानें नहीं थी रोहिणी में भाई, पर वहां थी। जमुना पार में एक दुकान थी, एक बंदा था भाई फुल ऐसा, और अ, छह फुट का लड़का था, गोरा चिट्टा हुआ करता था भाई, सर से गंजा, और हमेशा क्या कहते हैं बास्केटबॉल वाली वेस्ट पहने रखता था, जर्सियां पहने रखता था, और शॉर्ट्स भी वो बास्केटबॉल वाली, और उसके जूतों में, उसके पैरों में पहली बार हमने जॉर्डन जूडन देखना स्टार्ट करे थे।
हम्म। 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 हम्म।
फिर हम उससे कपड़े ले लिया करते थे वहां जाने की जगह।
राइट। हम्म। हम्म।
एक्चुअली में it was a hub man, Jamna Par, that is why.
hmm. Hmm.
उसके बाद वो जो कल्चर है वैसे वाला, वो वेस्ट दिल्ली में आना स्टार्ट हुआ।
हम्म।
जब ये कुछ कुछ लड़के हुआ करते थे, ये वहां पे नगर कीर्तन पे बाइकों के स्टंट हुआ करते थे वो लड़के, ये वो, फिर उन्होंने टीम बनाई आपस में काफी बंदों ने, वो रैप रूप करने लग गए, म्यूजिक वगैरह करने लग गए।
हम्म। हम्म।
तो इट वेंट लाइक दैट। सबसे पहले ईस्ट दिल्ली एक्टिवेट हुआ काफी सालों तक, फिर वेस्ट दिल्ली एक्टिवेट हुआ।
हम्म।
अभी भी बहुत कम सुनने को मिलता है कि रोहिणी वाला रैपर है ये ये, ये साउथ वाला रैपर है।
हम्म।
ये ये दो तरफ जो है ना बहुत हैवी है कल्चर, मतलब हब बने।
हाँ, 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 मेरे को लगता है अभी भी बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि आप, आपकी मेजर अपब्रिंगिंग रोहिणी की है। आप मेजरली वेस्ट से हो।
हाँ, मेजर, मेजरली, मेजरली, हाँ।
मेजर, राइट। हाँ, आपने बहुत आपकी इन्फ्लुएंसेस भी वहां से हैं। जो ये जाट वाली आपके और मेरे में एक चीज़ बहुत कॉमन है जो मैंने को मैंने देखी है, तो हमारी ना नेचुरल जो बोली हो जाती है ना अपने लोगों के सामने, वो थोड़ी, हाँ, वो जाट हैवी हो जाती है।
वो हो जाती है।
लोगों को लग रहा है ये एक्सेंट पुट ऑन कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं होती।
नहीं होता, म- मतलब आम बात करते हुए भी अगर ध्यान ना दूं ना तो हम शब्द खाते हैं बहुत ज्यादा।
हम्म।
अरे कहाँ जा रहा है,
हम्म, हम्म।
कर रहा कि नहीं, कर देना है,
हाँ, हाँ।
हाँ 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 हाँ
हमारा हो जाता है, ये नेचुरली हो जाता है, अरे मैं ना जा रहा, ये हो जाता है, ये हो जाता है ब्रो, क्योंकि वहां पे आसपास जितने भी खेड़ा, खेड़ा कितनी दूर लगता है रोहिणी से,
हाँ हाँ हाँ। हम्म। खे एग्जैक्टली खेड़ा हो गया आपका सारा, बादली से आ गए।
इधर इधर समयपुर हो गया, इधर बादली हो गया, इधर हैदरपुर हो गया, उधर खेड़ा हो गया, इधर नांगलोई हो गया।
समय पूरा। हाँ तो सारे तो जाटरा में।
हाँ मतलब वो सारा एरिया ही वैसा था। हम कनेक्टेड।
हम्म
अब उसमें भी कितना दूर है रोहिणी, रोहिणी चार तरफ से गांव से तो भरा था, उधर बुद्ध विहार है
हम्म हम्म हम्म,
उस तरफ। अब शालीमार गांव, शालीमार बाग जरूर है, पर शालीमार में एक शालीमार गांव भी आता है, जो पूरे रास्ते, जो पूरे रास्ते पहले शालीमार गांव से निकलते हो, उसके बाद आप शालीमार बाग पहुंचते हो।
गांव भी आता है।
पीतमपुरा में भी गांव है।
हाँ पीतमपुरा में भी गांव है।
मतलब रो- ये दिल्ली की खासियत होती है, दिल्ली में ना हर जगह पे आप देखोगे, और ये नहीं कि झुग्गी नहीं दोस्त, गांव, बाकायदा गांव, कि वहां पे गांव है, अचानक से सोसाइटी है, बिल्डिंग है और कॉलोनी है, फिर उसके बाद एक अचानक से गांव है और कॉलोनी के अंदर भैंस का दूध जा रहा है।
और हम्म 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 हम्म,
तो मतलब वो वो है, वो दिल्ली के उस पार्ट की ये बहुत खासियत है।
हाँ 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 राइट। तो भाई आप <clears throat> आप एक्चुअली साउथ इंडिया से हो, राइट? सो जब आप आप हाँ केरला से हो आप।
हाँ केरला से।
तो आप जब आए यहाँ पे आपकी असिमिलेशन हुई, किस कितनी उम्र में आ गए थे आप नॉर्थ में?
ब्रो मैं पैदा ही हुआ हूँ बस वहां पे।
अच्छा, बस वहाँ पैदा ही हुए और उसके बाद यहीं पे।
मैं पैदा, दो दोस्त मैं तेरे को ट्रेल बताता हूँ। मैं पैदा हुआ, मॉम डैड दिल्ली में जॉब कर रहे थे, मेरी डिलीवरी के लिए वो वहां गए थे क्योंकि यार it it was cheaper, they had family members over there who could take care of mom, है ना, मम्मी का ख्याल रख सकते थे।
हम्म हम्म हम्म।
और अ, तिरुवनंतपुरम मेडिकल कॉलेज में मेरा जन्म हुआ था।
अच्छा। हम्म।
पैदा होने के से अराउंड तीन महीने चार महीने के अंदर मैं वापस आ गया
अच्छा।
दिल्ली। उन दिनों में मम्मी पापा रहते थे चाणक्यपुरी।
हम्म
चाणक्यपुरी से गए आर के पुरम, आर के पुरम में मुनीरका, मुनीरका से हम, मैंने फर्स्ट क्लास अपनी वहां पे मुनीरका करी थी।
हम्म हम्म
मुनीरका पूरा गांव है, पूरा बकायदा गांव है। मुनीरका से मैं आया क्योंकि मेरे घर वालों को रियलाइज हुआ कि यार बच्चे बच्चे को पढ़ाना है, अच्छे माहौल में रखना है, वैसा माइंडसेट होता है ना। और उनके जान पहचान के लोग मलयालीज काफी शिफ्ट होने लग गए रोहिणी की तरफ, क्योंकि रोहिणी में एक अय्यप्पा टेम्पल भी है सेक्टर सात में,
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ
अय्यप्पा टेम्पल भी है। तो मेरा वही, उसमें भी भाई, क्योंकि हमारे यहाँ पे ओणम फेस्टिवल, क्रिसमस फेस्टिवल, अपना विशु हो गया, जो भी त्योहार आपस में किसी मलयाली का होता है, चाहे वो किसी भी जात का हो, कुछ भी हो, सारे आपस में सेलिब्रेट करते हैं।
हाँ। हम्म
कम्युनिटी बनी हुई है मलयाली इस कम्युनिटी है।
हम्म,
अब हम, मैं वहां पे परफॉर्म करा करता था, ले न्यू ईयर पे, ले क्रिसमस पे, ले फलाना पे। कभी मंदिर चले गए तो मंदिर वाले भी जितना भी हम नक्षत्रों की पूजा करते हैं और शिव जी की और ये सब जो भी है, मतलब ये सब जो पूजा वूजा बहुत होती थी, तो मेरा स्पिरिचुअल कनेक्शन भी बहुत बढ़िया था।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
और मेरा ये वेस्टर्न कल्चर से कनेक्शन भी बहुत बढ़िया था। So I had a very very nice balance of a life.
Hmm. Hmm. And your parents also come from a very educated background, right?
No no bro, what are you saying?
No? No, they're not.
नहीं नहीं,
मेरे को ये लगा नहीं, that's what I felt.
Not at all.
<clears throat>
मेरे मेरे पापा टेंथ पास है और अ, मम्मी ट्वेल्थ पास है। पापा ने उसके बाद ओपन स्कूल से, बल्कि इनफैक्ट नाइट स्कूल जो हुआ करते थे उन जमानों में, नाइट स्कूल से पेपर पूरे करे हैं अपने।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
हाँ। So they gained all the experience everything, सारा कुछ उन्होंने दिल्ली आके सीखा उस स्ट्रगल के अंदर।
hmm.
मम्मी ने शॉर्ट हैंड सीखना स्टार्ट किया पहले।
हम्म।
शॉर्ट हैंड के दौरान, क्योंकि उस टाइम पे बहुत, जैसे आज ऑटो करेक्ट और ऑटो कंप्लीट वगैरह फीचर होते हैं ना, उस टाइम पे इंसान हुआ करता था ऑटो कंप्लीट, उसे क्या करते थे शॉर्ट हैंड, कि पूरी पूरी लाइनें लोग बोले जा रहे हैं और आपने वो लिखना है, उसको लिखने का तरीका होता है, एक शॉर्ट हैंड कहा करते थे उसे, you write it in short form.
हम्म। हाँ। हम्म। hmm.
और मम्मी ने वो सीखा था उसके बाद, और मम्मी ने नर्सरी टीचर ट्रेनिंग भी कर रखी थी, तो पहले वो हुआ, उसके बाद मम्मी ने इंग्लिश विंग्लिश सीखी, उसके बाद वो क्या कहते हैं कंपनी में लगी, फिर उसके बाद एक असिस्टेंट का काम करना स्टार्ट किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ पे क्यूरियस बहुत थी ना मम्मी, मम्मी को सीखने का बहुत शौक था।
हम्म।
सारा कुछ सीखते सीखते वहाँ से कंप्यूटर्स वगैरह सीखने के बाद उनको थोड़ा और बढ़िया, मतलब पोजीशन तो नहीं मिलती है पर एक बढ़िया इज्जत और बढ़िया थोड़ी बढ़िया सैलरी मिलने लग गई। By the end of it she was handling a whole company which was like a travel and destination company, tourism वाली कंपनी, जिसमें वो फ्लाइट बुक करते हैं ना, ये टिकट विकेट ये वो आपकी कंपनी है, कंपनी के अस्सी जनों का पैकेज ये होगा, आप यहाँ चले जाओ, साथ में एक आपका हम गाइड भेजेंगे, ये वो फलाना ढिकाना।
hmm. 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 राइट। हाँ हाँ हाँ, समझ गया मैं, हाँ हाँ। हम्म। या।
तो वैसी कंपनी में जॉब करती थी।
हाँ।
तो वो मम्मी की जर्नी रही। पापा क्या करना, पापा के जो जो मेरे दादाजी थे वो पियोन थे रेलवेज में।
अच्छा।
तो उनकी जिद होती है उस जमाना में कि भाई तू सरकारी जॉब करेगा, सरकारी जॉब करेगा, होता नहीं है।
<clears throat>
वरना पापा के भी सपने तो बहुत कुछ थे।
हम्म।
इंडियन रेलवे की टीम से, इंडियन रेलवे से वो क्रिकेट वगैरह खेलते थे राजे, तो स्पोर्ट्स वोर्ट्स में बहुत शौकीन थे, मतलब इन चीज़ों के बहुत शौक थे।
हम्म। अच्छा। हाँ।
पर वो परस्यू नहीं कर पाए क्योंकि उनको जॉब करना बहुत कंपलसरी था, क्योंकि सिर्फ दादाजी और मेरे पापा केरला से दिल्ली आए हुए थे, बाकी सारे लोग केरला में रहते थे और वहाँ खेती बाड़ी वगैरह का काम हुआ करता था पहले।
हाँ। राइट। हम्म।
पापा तीसरी तीसरी क्लास की उम्र से खेतों में पानी दे रहे हैं, रोज सुबह उठ के, तीसरी क्लास से, तीसरी क्लास की उम्र से खेतों में पानी दे रहे हैं।
हम्म। तरीके।
मेरे पापा की भी सेम कहानी है, स्कूल में टीचर पीट दिया भाई छोटे भाई के चक्कर में, फिर मार खा वो फलाना।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मेरे पे अंदर जो ट्रेट्स आते हैं आते उन्हीं में से हैं, मैं उनका बहुत एग्जैजरेटेड वर्जन हूँ क्योंकि मेरी अपॉर्चुनिटीज बहुत रही हैं, तो उनको पता था।
<laughs> राइट।
That is why they always kept shifting me. उन्होंने they never give up यूजुअली मैंने कई बार देखा है कि जब बच्चे एक दो बारी कोई गलती कर देते हैं, ऐसे कभी फेल हो गया या कुछ हो गया, पेरेंट्स ना गिव अप करना स्टार्ट कर देते थे।
hmm. हम्म।
मेरे घर वाले गिव अप नहीं करते थे, चाहे मेरी गांड कूट दे भाई।
हम्म।
मैं कोई ऐसी चीज नहीं है जिससे ना पिटाऊं, चाहे वो बेल्ट हो, चाहे वो जूता हो, चाहे कपड़े धोने वाला बैट हो, चाहे वो चप्पल हो, चाहे एक बार तो पापा ने चिमटा गर्म करके पैर पे लगा दिया था, आज तक परमानेंट निशान है।
हम्म।
हरकतें भी मेरी ऐसी होती थी। आए दिन कोई घर पे आ रहा है कि इसने हमारा लड़का पीट दिया, इसने हमारे मार दिए।
राइट।
मैं गायब रहता था, अपने नीचे वीडियो गेम की दुकान होती थी बिल्कुल घर के नीचे, उस वहाँ वहीं पड़े रहना, टेकन खेलते रहना, चैंपियन बन गए।
टेकन खेलते रहना।
फिर पापा पापा बोल रहे हैं दूध जाके दूध ले आ, पापा ने दिया दस रुपए का नोट, छह रुपए का टोकन आता था, एक रुपए की मैं गेम खेलता था और पापा को बोलता था टॉफी खा ली है, वो माफी होती थी। पर वो एक रुपए की गेम इतनी देर चल गई है क्योंकि साथ में और खेल रहे हैं, मैं पहले जा रहा हूँ, पहले जा रहा हूँ, वो हारे जा रहे हैं तो बिल्कुल याद है दोस्त, मैं खे- आज भी आज भी ये सब खेलता रहता हूँ, मुस्तफा वगैरह।
हाँ। मुस्तफ़ा याद है? आपको याद है मुस्तफ़ा? मुस्तफ़ा का नेम कुछ और था, कैडिलैक्स एंड डायनासोर्स।
कैडिलैक्स एंड डायनासोर बराबर
<laughs> और किसी को पता ही नहीं था कि उसका नाम कुछ और है वो।
किसी को नहीं। अरे और पसंद भी दो ही थे, मजबूरी हुआ करती थी, लेना मुस्तफा ही है, वो नहीं है तो फिर मैसो लेना है, अगर मैसो नहीं है तो मजबूरी में हैना लेनी है।
बस।
जैक की बेचारी की इज्जत ही नहीं थी,
<laughs> कोई बिल्कुल सही कह रहे हो, उसकी इज्जत ही नहीं थी बहन हाँ हाँ हाँ।
जैक की इज्जत नहीं थी उस गेम के अंदर। और टेकन खेलते हैं तो भाई टे- टेक कौन?
और अगर टेकन खेलते थे उसमें रायू और पॉल।
नहीं नहीं, रियू तो स्ट्रीट फाइटर में है राजे।
अ, पॉल। हाँ सॉरी सॉरी, और रियू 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 रायू उसमें था, हाँ।
हाँ हाँ, रियू और रियू, हाँ टाइगर अपना किंग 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 भाई उसमें होता था या तो पॉल लेना है, पॉल नहीं लेना तो किंग लेना है, किंग नहीं लेना तो जिन लेना है, जिन नहीं लेना तो लॉ लेना है।
पॉल और लायन, लायन। लायन तो था उसका नाम, किंग, हाँ हाँ हाँ।
मतलब ये लाइन ये लाइन होती थी इज्जत की।
लॉ लेना है।
फिर अगर ब्रायन फ्यूरी अनलॉक हो गया तो ब्रायन फ्यूरी लेना है।
हाँ हाँ। हाँ, योशिमित्सु भी तो होता था ना, वो टेकन में था।
योशिमित्सु, योशिमित्सु जो खुद के तलवार मान लेता था, ये सब टेकन में ही थे।
हाँ हाँ हाँ।
और वो होता था। फिर एक वो एंड में थ्री के एंड में बहुत बढ़िया खेलो तो गॉन अनलॉक होता था, वो छोटा सा डायनासोर जो पा जिसे जो पाद मारा करता था।
हाँ हाँ हाँ, I remember that.
अरे भाई हाँ, सारा बचपन निकल गया इसके चक्कर में।
हाँ। अरे आप वो 18 सेक्टर वाली नहर पे नहाए हो?
भाई बिल्कुल नहाया हूँ, नहाया हूँ और ये अपने बादली वाले दोस्तों के साथ ही नहाया करता था। और स्कूल से वही अपना सचदेवा से आ रहे हैं, चौथी पांचवी के टाइम पे साइकिल खड़ी कर दी और कूद गए।
हाँ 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 हाँ
पर उसमें ना हम हम ना अकलमंद हुआ करते थे या किस्मत वाले हुआ करते थे। हम कभी ना इधर नहीं नहाए, हम हमेशा फाटक के, हम इससे ना उधर चले आते थे साइकिल लेके, उसी उसी पे नहर के साथ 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 साथ।
हाँ हाँ, फाटक के इस तरफ रहे। हम्म।
तो एक तो ये हो गया अपना मानव चौक वाला ब्रिज, मानव चौक वाले ब्रिज के इस तरफ था बादली वाला ब्रिज, जो बादली से ऐसे जाके वो पीछे की तरफ आता था पंद्रह सेक्टर के उस तरफ वाली रोड के, है ना।
हाँ हाँ हाँ। एग्जैक्टली एग्जैक्टली। हाँ हाँ।
उस वाले ब्रिज से भी तो थोड़ा आगे निकल जाएगा ना तो होता था डैम।
अच्छा, वो नहीं देखा मैंने।
हाँ डैम, डैम के उधर पानी कम हुआ करता था।
अच्छा।
अरे मेरा पड़ोसी डूब गया था यार, संतोष नाम था उस लड़के का।
अरे खूनी नहर बोलते थे उसको, खूनी नहर बोलते थे उसको।
हाँ हाँ मेरे को ध्यान है, मेरे को ध्यान है भाई, मेरा वो बहुत सही लड़का था, बच मतलब मैं उसके साथ खेलता हुआ बड़ा हुआ हूँ। जस्ट हिट मी, मैं वो डूब गया था उसके अंदर संतोष, बिल्कुल।
हम्म। अरे मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ भाई, मैं क्रिकेट खेलने गया था जापानीज पार्क, सुबह सुबह मैच लगते थे वहाँ पे, पीछे कब्जा लेते थे, याद है जापानीज पार्क में?
हाँ हाँ।
वहाँ पे क्रिकेट खेलने जाते थे हम भाई, पैसे पूसे लगाए, सौ डेढ़ सौ रुपये का मैच हुआ, हम जीत गए। अब भाई हम सात आठ लौंडे किल्लियाँ बल्ले वापस लेके आ रहे हैं। हमारे में से ना एक ग्रुप में लौंडा था, उसका नाम था ओलंगा, क्योंकि वो फास्ट बॉल डालता था हेनरी ओलंगा के नाम पे।
तो भाई रेसिस्ट हो गए तुम सालों।
<laughs> वो काला सा था। <laughs> उस टाइम कुछ नहीं था ऐसा, उसका नाम रख दिया ओलंगा।
<laughs> उस टाइम नहीं चलता था भाई सब, उस टाइम ये बिल्कुल नहीं था, सब बढ़िया था।
ना ना ना, उस टाइम कोई नहीं, कोई ऑफेंड भी नहीं होता था।
मोटा मोटा ही हुआ करता था, काला काला ही हुआ करता था, है ना, कोई उसमें दिक्कत नहीं होती थी।
हम्म।
अब ना मोटा मोटा है ना काला काला है, सीधी बात।
नहीं नहीं, अब तो अब तो वो कल्चर और इतना ज़्यादा वो हो गई है चीज़ें कि, कि वो रिलेशनशिप से नहीं है। और आप मानोगे आज भी हम उसको फ़ोन करके बोलते हैं ना बीस बाईस साल भी बाद, तो भी उलंगे कैसा है, क्या कर रहा है, वो कह रहा है अरे अभी तू कहाँ है, ये है वो है, ठीक है।
हाँ हाँ वो नहीं मानते ब्रो उस टाइम के लोग।
बुरा नहीं मानते थे। और वो उस टाइम पे थोड़े से ऑफेंड होंगे इधर उधर। <clears throat> मेरे को बहुत बुली बुली करा गया था बचपन में। मैंने कहा यार मैं मोटा हूँ, चलो तुमने बुली किया, मैं पतला हो गया, मैंने बॉडी बूडी बना ली, सब कुछ हो गया। वो मैंने एक पॉजिटिव चीज़ में ले लिया था। तो अब नहीं है ऐसा, अब तो तुम्हें कोई बोल दो बहन
हाँ पर तुम पतले हो जाओ बेशक, पर अगर तुम एक बारी मोटे थे और दोस्तों ने तुम्हें मोटा बुला दिया तो तुम आजीवन मोटू ही रहोगे, आजीवन।
मोटू ही रहोगे, चाहे तेरे छह पैक चमक रहे हो।
हाँ तो कुछ भी हो जाए तो तेरे मुंह में इतना बड़ा कट हो जाएगी तू उससे केक काट ले, कोई फायदा नहीं है।
<laughs> कोई फायदा नहीं।
वो तुम मोटा ही रहेगा, वो कहेगा "अरे मोटे का हाल है, अरे मोटे के कर रहा है?"
हाँ।
जैसे मेरा दोस्त है भाई तोतलाता था, आज तक उसे तोता बुलाता हूँ मैं, वो नहीं बुरा मानता, पर मुझे पता है कि मैं किसी को नहीं बोल सकता अब, ये अब नहीं हो सकता ये काम।
हाँ। अब नहीं हो सकता। अरे मेरा एक दोस्त है, आप मानोगे, मेरी एक वीडियो वायरल हुई तो मेरे को एक लौंडे ने मैसेज किया कि कहता कि भाई मेरे जीजा जी ना आ, आपके बचपन के दोस्त थे। तो मैंने कहा, मैंने उसकी प्रोफाइल देखी लौंडे की, तो ना मैं पहचान गया कौन है। मैंने कहा अबे ये तो दल्ला है। <laughs> उसका नाम मैंने दल्ला रखा हुआ था क्योंकि उसने मेरी नाइन्थ क्लास में सबसे पहली सेटिंग कराई थी, तो मैंने उसको दलाल बोलना शुरू कर दिया था। भाई मैंने उसके <laughs> साले को बोला भाई ये तो तू दल्ले का वो है क्या, आज तक वो रैपोर्ट बना रहा उनके साथ।
भाई सेटिंग कराने से एक कहानी याद आई, मैं तेरे को बताता हूँ।
हाँ हाँ बताओ।
माउंट आबू में था मैं, एक लड़का होता था बहुत शरीफ, उसको एक लड़की बहुत पसंद थी।
हाँ। राइट।
मेरी होती थी सारी लड़कियों से बात।
हाँ।
मैं उसकी बात उसको वो बोलता था कैसे पटेगी, मैंने कहा चॉकलेट खिलानी पड़ती है भाई। मैं नौवीं क्लास में था, तो कहता था अच्छा कौन सी चॉकलेट पसंद है उसे, मैंने कहा भाई वो खाती है। तब तब वो नई नई आई थी मेरे ख्याल से, बॉर्नविल या कुछ,
हाँ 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 बॉर्नविल आती थी पर्पल कलर के पैकेट में।
बॉर्नविल थी या वो थी यार, मतलब उस टाइम पे शायद फ्रूट एंड नट ही नई नई आई थी।
फ्रूट एंड नट तो बहुत महंगी हो जाती थी उस टाइम पे, फ्रूट एंड नट तो बाईस पच्चीस रुपए की हुआ करती थी।
हाँ, ब- दोस्त सुन तो सही कहानी, अब वो पता नहीं कैसे करता था। मैं मैं कहता भाई वो ये जो मेरे को खानी होती थी ना, बेसिकली सच सुन ले, मैं बोलता था वो वो खाएगी।
हाँ।
और मैं उसको बोलता था चॉकलेट लेके आइयो पर दो लेके आइयो, एक मैं रखूंगा और एक मैं उसको दे दूंगा तेरी तरफ से। ये बात सच थी कि मैं उस लड़की को जाके बोल देता था कि फलाना दे रहा है, पर मैंने इसी इस इस दौरान उसने मेरे को कोई मिल गया दिखाई, उसने मेरे को कैसेट दी, कोई मिल गया की दिलाई, उसने मेरे को बूम की कैसेट दिलाई पहली बारी। <laughs> उस लड़के ने मैंने बड़ा खर्चा करवाया उससे एक लड़की के पीछे।
हम्म। <laughs> तो ये कौन सी ये कौन से टाइम की बात है ये टेंथ इलेवेंथ में?
बहुत टाइम। नौवीं में था भाई, नौवीं में।
ओ तेरी की ये जो माउंट आबू की बात है ना?
हाँ नाम याद है मुझे, नाम लेना नहीं चाह रहा मैं, पर बुरा अब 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 बुरा लग जाएगा तब ना लगाओ।
हाँ नहीं हाँ सही बात है हाँ अब बुरा लग जाएगा। तो मैं जो आपको बता रहा था ना ये अट्ठारह सेक्टर वाली नहर की, तो भैया हम क्रिकेट खेल के आए, हमारे में से वो उलंगे ने बोला कि भाई आज तो नहा के आते हैं चलो।
हाँ।
अब भाई अब हमारे उन दोस्तों में ना मिक्सचर ऐसा था, कुछ सर्वोदय के थे जिनको घर वालों ने छोड़ा हुआ था कि सुबह निकल जाओ रात को आओ कोई पता नहीं है।
हाँ।
हम थे पब्लिक स्कूल वाले भाई, जिनके घर वाले कंसर्न थे कि भाई हम इतनी फीस दे रहे हैं ये बेटे जाते कहाँ हैं, ठीक है, इतनी देर गायब कहाँ हो जाते हैं। तो भाई हम आ गए, तब उस जमाने में कोई फ़ोन नहीं कुछ नहीं, क्या आठवीं नौवीं में थे हम मुश्किल से। तो भाई हम पैदल जापानीज पार्क से पैदल चल के अट्ठारह सेक्टर वाले पुल पे पहुंच गए, जो मेन पुल था, ठीक है।
हम्म।
वहां पे भाई नंगे नुंगे हो गए भाई हम कूद गए। अब किसी को नहीं पता ये खूनी नहर है वहर है। भाई सुबह पाँच छः बजे के निकले हुए, दोपहर के दो बज गए। भाई मेरा भाई आया साइकिल चलाते हुए, किसी ने बता दिया कि सैबी और उसके दोस्त नहर पे नहा रहे हैं। पहले उसने मुझे पेला वहां पे, फिर वो मुझे साइकिल पे बिठा के ले गया। मेरी मम्मी भाई सुबह से खून खोल रहा मेरी मम्मी का। तो मेरे पापा ना टूरिंग जॉब में थे, वो हंटर नहीं आते शो पीस होते हैं जो हंटर होते हैं, जयपुर गए वहां से हंटर ले आए, जो हमें वो ना बड़े ना आगे से विप की तरह पड़ता था, पटाख की तरह पड़ता था।
हाँ समझ गया, समझ गया मैं। हाँ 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 हाँ। भाई बेसिकली वो साउंड का बैरियर ब्रेक करता है ना, मार्क अचीव करता है वो म- ते, तेरी मार्क स्पीड पे पिटाई हुई है।
<laughs> माँ अजीब करता है। बाकी देख रहे हो क्या अब आजकल बा, बाकी देख रहे हो? <laughs> मार्क्स में पिटाई हुई। मैं घर में घुसा, मेरी मम्मी दरवाजे के पीछे, भाई मैं घुसा, मैंने मम्मी आवाज लगाई फटाक दे नीचे, पीछे गुद्दी पे मेरा हंटर पकड़ा। भाई वो मेरी आखिरी पिटाई थी दिन- जिंदगी की। मेरी मम्मी ने मुझे एक बार पीटा है और धर के पीटा उस दिन, धर के। भाई कोई कोई अपना लौंडा घर से बाहर निकाला गया। मेरे एक लौंडा मेरे साथ गया था, वो पार्क के उस पार रहता था, मैं पार्क के इस पार, तो मैं उसका देख सकता था छज्जा और थड़ा देख सकता था, और मुझे अपना वहां से दिखता था। वो सुबह से घर से बाहर निकला, उसकी माँ ने उसको पेला पहले पाँच छः घंटा, उसकी माँ ने कहा तो बाहर ही बैठा। <laughs> वो मैं जब भी छज्जे से बाहर आऊँ वो बाहर बैठा हुआ। वो नहर खूनी थी, मतलब उसका दहशत थी उसकी कि वहां लोग मार के डाल देते हैं स्टफ लाइक that.
हाँ हाँ। नहीं भाई वो सच बात है। उस टाइम पे देख, मैं तो जब रोहिणी में शिफ्ट हुआ हुआ था उस टाइम पे जो हमारे वाले ब्लॉक होता था ना, बी ब्लॉक, अब वहां पे मिलीनियम अपार्टमेंट खुल गए हैं ना।
हाँ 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 हाँ।
अब मिलीनियम नहीं होता था भाई, मिलीनियम की सिर्फ नींव रखी हुई थी और वो खाली खाली ऐसे खांचे से बने हुए थे जिनके अंदर में छुपन छुपाई खेलते थे।
हम्म हम्म।
तो सामने सफेदे के पेड़ दिखते थे, सीधा नहर वाले, और नहर दिखा करती थी।
हाँ हाँ हाँ
आए दिन खबर मिलती थी कि यहाँ पे लाश मिली है, वहां लाश मिली है, यहाँ लाश मिली है, वहां लाश मिली है।
हाँ।
बहुत कॉमन था। फिर क्या होता था, जब उसका बहाव तेज हो तो लोग डूबा करते थे। डूबे तो बहुत है, मैंने बहुतों की कहानी सुनी है वहां डूबते हुए की। तो उनका डरना जायज था भाई, इसलिए तू कनाडा पहुंच गया।
हम्म हम्म।
<laughs>
<laughs> हाँ नहीं सही बात है।
वरना वरना तो डैम में फंसा हुआ मिलता।
उस धुलाई के बाद नहीं सही में वो उस दिन के बाद से मैं कभी मेरी हिम्मत नहीं हुई जाने की। मैं आज भी अगर कभी वहीं वहाँ जाता हूँ इंडिया जाके तो मैं वहाँ ज़रूर जाता हूँ नहर पे और बताता हूँ अपने दोस्तों को मैं इस चक्कर में बहुत छिता था घर पे। और वो छिताई हो गई थी उसके बाद नहीं गए हम कभी।
भाई वो सब देखने में मजा भी तो बहुत आता है। जब तुम कुछ लाइफ में ब- देखो पेरेंट्स क्यों हमारे होते हैं ना कि हम एक बारी गाँव जाना है ये करना है वो बेसिकली अब रियलाइज होता है कि वो जाते हैं अपने पुराने दिनों को देखने के लिए।
हम्म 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 make sense make sense
हाँ तो हम मैं भी मैं भी जब गाड़ी वाड़ी ले ली थी अपनी बढ़िया ये सब है ना सब कुछ बढ़िया हो गया था।
हम्म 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 हम्म
मैं कभी ना कभी साल में दो बारी तो किसी से मिलूं ना मिलूं अपना चुपचाप अकेले मेरा पंद्रह सेक्टर बहुत जिगरी दोस्त रहता है मतलब मेरा बेस्ट फ्रेंड है देख ले हम ब्राह्मण ही बुलाते हैं।
हम्म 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 अच्छा अच्छा हाँ हाँ हाँ
उसको उसको बिठा लिया अपना और अठारह सेक्टर का गेड़ा मार के ही आता था भाई। वही सारी दुकानें देखते हुए वही याद आता था कि यहाँ फलूदा खाते थे यहाँ का चाउमीन होता था पहले सात रुपए का हाफ प्लेट होती थी फिर दस की हो गई फिर बारह की हो गई।
हम्म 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 हम्म
यहाँ पे मतलब डेयरी टोकन डाल के दूध लिया करते थे यहाँ कूड़ा फेंका करते थे इस पार्क में खेला करते थे इस टैंकी में छुपा करते थे।
हाँ हाँ हाँ, ठेके याद है? ठेके बने हुए थे। पहले डीडीए मार्केटों में ठेके होते थे।
बिल्कुल दोस्त बिल्कुल याद है ठीक है। ठीक है भाई पहले शुरुआत शुरुआत में जब एक बोतल बियर की लेके आए थे हम एक बोतल तीन जने मिलके और छत पे बैठ के पी थी और तीन जनों को एक बोतल चढ़ भी गई थी क्योंकि आधी तो भाई बिल्कुल होती थी हो भी खतरनाक होती थी हेवर्ड्स।
हम्म, हाँ सर घूम जाता था। हेवड़ हेवड़ पाँच हजार टट्टे शॉट हो जाते थे वो पी के।
ए, जय भोले की। भाई बिल्कुल बिल्कुल। अब उसके बाद कॉलेज में हुआ उसका उससे मिलना जुलना। भाई कॉलेज में ये इसका ही किस्सा है अपना वहां चले गए द्वारका वाले जो वो सेंट वो सेंटर है ना क्या कहते हैं उसे? मॉल नहीं होता वो एक्चुअली शॉपिंग सेंटर सा जो द्वारका का पूरा बना हुआ है वो जो जहाँ पे अब वो होटल वोटल बन गए मेट्रो स्टेशन के वहाँ उसके पीछे जो वो शॉपिंग सेंटर जहाँ पे वो फिल्म मूवी थिएटर भी है पीवीआर ही है मेरे ख्याल से।
हाँ हाँ। हाँ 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 मैं समझ गया जो आप कह रहे हो हाँ अरे वो है ना वो अरे जनकपुरी वाला कह रहे हो ना आप?
जनकपुरी वाला जनकपुरी वाला द्वारका वाला कह रहा हूँ जनकपुरी वाला।
जनकपुरी वाला कह रहे हो आप। सिट डीसी सेंटर ऐसे कुछ नाम था उसका मैं भी भूल रहा हूँ।
डीसी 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 सेंटर ऐसी कुछ नाम है सही कह रहा तू।
हाँ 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 हाँ
भाई वहां चले गए हम कॉलेज फर्स्ट ईयर के लड़के और वहां जाके हमने बियरें खरीद ली सबने एक एक।
हम्म
अब पता अब उससे पहले ना ये चार चार सिप पांच पांच सिप एक पूरी बियर की बोतल तीन जनों में बट रही है चार जनों में बट रही है इतना ही एक्सपीरियंस था।
हम्म
अब नए नए कॉलेज में एक दूसरे को हवाबाजी दिखानी तो है ही ठीक लैट तो ऐसी ही बनती है भाई कि कौन कितना ऊपर है। एक एक घूंट में शराब बोतल पी रहे हैं दिखाने के लिए तो एक एक बोतल पूरी बियर पी ली है। वहां से फिर बस में बैठ गए हैं कॉलेज आए हैं कॉलेज आए पता लगा है कि भाई लड़ाई छिड़ गई है सीनियरों से मतलब किसी को कुछ बोल दिया है। अब उससे इतना लेना देना भी नहीं पर क्योंकि अभी मैं उस स्टेट ऑफ माइंड में है जो तब नहीं रियलाइज होता था अब पता लगता है ना कि क्या कर देती है अल्कोहल।
हाँ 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 हाँ
उस स्टेट ऑफ माइंड में उससे जाके पूछ लिया क्या हो गया उसने बोला ये हो गया। भाई हमने सीनियर पीटे अपने ऐसा नहीं है पिटे भी पर हमने सीनियर पीटे। और जब एंड में हुआ ना तो सिर्फ मुझे ले जाके खड़ा कर दिया वहां प्रिंसिपल के आगे डीन के आगे।
कि जी ये था क्योंकि इसने सबसे ज्यादा मारा है।
हाँ,
शराब, और वो भी young, not a good combination.
शराब शराब शराब। नहीं सही में भाई, I completely agree. So what was your family's reaction like जब आपने you broke it to them कि हाँ भाई मेरे को अब बनना ही रैपर है, मुझे आर्टिस्ट बनना है और यही करना है मेरे को?
दोस्तों मेरे को देखते रहते थे क्योंकि मेरा ना ये भी बहुत अच्छा था, मैं ना आवारा नहीं था, मतलब कहना रात रात को घर से बाहर पड़ा हुआ है बेकाम, जब तक कि बाद में लेटर इन लाइफ में डांस सिखाने लग गया, वहां से मेरी इनकम आने लग गई और मैं क्या कहते हैं गोलू के घर जाता था, हम गाना बनाते थे, ये सब होता था।
हम्म हम्म
जब वहां तक नहीं पहुंचे थे तब तक यूजुअली मेरा वो वाला कभी लाइफ में सिस्टम नहीं रहा है कि मैं रात को गायब हूँ या बहुत देर से आ रहा हूँ या मेरी ऐसी कंप्लेंटें आ रही हैं कि भाई ये लड़की छेड़ता हुआ पकड़ा गया है, मतलब अच्छी हरकत नहीं करी मैंने कभी।
हम्म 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 हम्म
लड़ाई कर ली, बाइक भगा ली, ये कर लिया, वो कर लिया, एक थोड़ा ऊपर की तरफ रहता था, अच्छी हरकतें नहीं करता था। और टेक्निकली साउंड बहुत था कि आस पड़ोस से लोग आ रहे हैं पूछने के लिए कि मेरे कंप्यूटर में ये दिक्कत आ गई है बता दे भाई, ये चीज़ हो गई है बता दे भाई।
हम्म
इंग्लिश की ट्यूशन लिया करता था भाई पैसे कमाने के लिए।
अरे वाह।
दसवीं क्लास में नौवीं क्लास के लड़के की इंग्लिश की ट्यूशन लेता था, पाँच सौ रुपये महीने के मिलते थे।
ओ भाई हाँ, तो ये सब सुन के तो घर वाले वैसे ही ट्रस्ट बिल्ड हो ही गया होगा।
हाँ, तो उनको ये हो जाता है ना यार, जब तुम, मैं वही बालकों को बताता रहता हूँ अपने यार दोस्तों को, जब उनके वो बोलते हैं कि मेरा भाई ये चाह रहा है वो करना चाह रहा है, तो उनको ये बताता हूँ यार पहले तो देखो कि इसका एजेंडा कैसा है,
हम्म हम्म हम्म
कि ये हवा में तीर मान रहा है या इसको है, इसको करना ही करना है। जिसको देख यार दुनिया में ना दो ही टाइप के लोग हैं, एक है जिनको चाहिए, एक है जिनको चाहिए ही चाहिए, भाई चाहिए ही चाहिए। वो वाले जो होते हैं ना, वो उसकी इंफॉर्मेशन ना इकट्ठी करते रहते हैं किसी ना किसी तरीके से। वो घर बैठा है तो अब वर्चुअल डीजे से लेना देना कुछ नहीं है, पर काम की चीज डाउनलोड कर रखी है, ठीक है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि भाई अपना सोशल मीडिया पे लगा हुआ है या कुछ कर रहा है। हमारे भी ऑर्किड हुआ करता था, हम भी लोगों की
अरे बहन बड़े स्क्रैप लिखे हैं लड़कियों के लिए।
बड़े स्क्रैप लिखे हैं, बड़ी कम्युनिटी ज्वाइन करी है। कम्युनिटी में तो हम एक दूसरे से मिले थे कईयों से, कई चंडीगढ़ के रैपर होते थे, ये ब्रदरवी वगैरह वहीं मिले थे पहली बार मेरे को
<laughs> हाँ। अच्छा।
भाई। तो एक ना तुम देख सकते हो कि इसके हाव भाव किस तरफ जा रहे हैं, कि ये उसी चीज की इंफॉर्मेशन गेन कर रहा है या बाकी फालतू चीजों में लगा हुआ है, तो उससे पता लग जाता है।
हम्म हम्म हम्म
और यार क्या होता है, I think once you become a parent ना, आपके इंस्टिंक्ट ही इतने तगड़े होते हैं कि आपको वो बता देते हैं कि ये इस चीज के बारे में सीरियस है कि नहीं है।
हम्म हम्म
और क्या है कि मेरे घर वालों की भी बहुत कुछ ऐसी चीजें करने की इच्छा थी।
हम्म
पापा का स्पोर्ट्स खेलने का मन था भाई, क्रिकेट खेलने का बहुत मन था, बहुत बढ़िया भी थे वो उसमें।
हम्म
हाँ, वो मेरे को ले जाया करते थे अपना दोस्तों के साथ। जब वो क्रिकेट खेलने जाते थे तो मेरे को पार्क में ना साइड में, बालक हुआ करता था मैं, गर्म दूध की बोतल घर से करके लाते थे, चटाई बिछा देते थे, उस पर मेरे को सुला देते थे।
हम्म हम्म, अच्छा।
और दूर वहां पे मैच चल रहा है, तो जि, जो जिसकी बारी नहीं है अभी, जो टीम में जो बैट्समैन है जिसकी बारी नहीं आ रही है, कुछ नहीं आ रही, वो मेरे आसपास बैठा हुआ है।
हाँ। हम्म।
तो मेरा मेरा ग्रोथ इस तरीके से हुई है कि मम्मी को बहुत शौक था डांस डूंस करने का, गाने गुने का, कोशिश बहुत करते ये वो, पर मौका नहीं मिला because they had to hustle real hard, है ना, टू मेक दिल्ली में पहली बार ये गांव से निकल के आए और सपना है कि यहाँ पे अपना बेस बनाएंगे।
राइट। हम्म। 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 हम्म।
तो जब उनको ये स्पार्क्स मुझ में दिखे और मुझ मेरी, ऐसा नहीं होता था कि मैं सिर्फ करता था, मैं करता था और जीतता था मेरे दोस्त, कि यहाँ पे फलाना अवार्ड लेके आ रहा है, यहाँ पे फलाना हो गया, यहाँ पे बेस्ट बन के आया, ये भी कर रहा है बेस्ट बन के आया। तो उनको ना उम्मीद बहुत थी। और मैं तेरे को बताया था कि वो जो मेरे को साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाती थी, उन्होंने भी ये बोल दिया था।
हम्म।
और दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर, जो हमारे घर के पंडित जी थे ना, घर के पंडित जी क्या वो मतलब हमारे फ्रेंड्स, वही मलयाली कम्युनिटी में सर्कल में एक भट्ट सर होते थे हमारे, हैं मतलब होते क्या थे, हैं <laughs> वो उनकी ही वाइफ जो थी वो मेरी इकोनॉमिक्स की टीचर भी थी मेरे ही स्कूल में।
हम्म। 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 हाँ।
उनसे मैं जाके पढ़ाया पढ़ा वढ़ा भी करता था और उनके साथ फिर कम्युनिटी की जब गैदरिंग्स होती थी मिला भी करता, तो एक बड़ा फ्रेंडली एसोसिएशन था, family friends kind of vibe.
हम्म। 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 hmm. हम्म।
उन्होंने मेरी, हमारे में जादगम बोलते हैं बेसिकली, जो पढ़ते हैं वो बर्थ पत्री है ना, वो पढ़ के उन्होंने बता दिया था कि भाई देखो ये बड़ा आदमी तो बनेगा, इसमें दो राय नहीं है, पर या तो सीधे रास्ते से या गलत रास्ते से।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो रास्ता ये कौन सा पकड़ता है, ये बैलेंस करना आपके हाथ में है।
हम्म। डायरेक्शन में तुम पुश कर दो वो निकल जाएगा अपना।
हाँ, मतलब इसको अगर ये सही चीजों में इंटरेस्टेड है तो इसको इंटरेस्टेड रहने दो, क्योंकि अगर वहां से हटा दिया ना तो इसका इंटरेस्ट गलत जगह चला जाएगा, और गलत जगह चला गया तो वहां भी स्कैम्स कुम करेगा, कुछ करेगा, क्या पता डकैती करेगा, क्या चोरी करेगा, बद- बदमाश बनाएगा छोरा।
हम्म। राइट। हम्म।
<laughs> कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता।
<laughs> हाँ।
पर ये वो और बहुत ट्रस्ट, मेरे पापा बहुत स्पिरिचुअल आदमी है भाई, आज भी सुबह उठ के टाइम से पाँच बजे पूजा होती है नहा धो के टाइम से,
हम्म। हम्म।
और अभी भी जाके अर्चना कराना ये सब करना ना, बहुत कनेक्टेड है वो, सोल बहुत कनेक्टेड है।
तो हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो बिलीव भी करते थे बहुत हेवीली, और उन्होंने देखा भी ये चीजें होते हुए, तो मेरे को इन चीजों का बड़ा बेनिफिट हुआ।
हम्म।
Like the world supported me in a billion ways bro.
हम्म, हम्म।
Yup.
भाई देखो, the when you guys started off, like you are a Indian hip hop royalty. Like the right way to put it is that you guys paved the way for the people to come in. When Bohemia, when people bring up Bohemia by name, हाँ हाँ बिल्कुल, मेरे को भी आ रहा है।
एक से एक second washroom कराओ यार, फिर उसके बाद में कंटिन्यू कर ले। ठीक।
<laughs> मेरे को भी आ रहा है। What about the fitness thing? अभी करता हूँ, फिटनेस पे भी बात करता हूँ आपसे, इसी चीज़ों पे बात करेंगे आगे। तो रोलिंग है ना भाई आपका?
फिटनेस पहले इतनी इतनी हाँ रोलिंग है, रोलिंग है, पहले इतनी करी है दोस्त, आज भी कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, क्योंकि जब करी ना, क्योंकि क्योंकि ठूसा कुछ नहीं ना शरीर में,
हाँ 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 हाँ, that's true, that's true भाई।
तो ढा, ढांचा ही वैसे बन गया। कहते हैं ना, आप अपने जीन्स जो है ना मॉडिफाई कर सकते हो।
ढांचा ही वैसा बन गया।
लोगों का ये बहुत गलतफहमी होती है कि ये चीज इसलिए नहीं होती, वो नहीं होती, और बेचने का पॉइंट ही होता है।
हम्म। हम्म, that's true, that's true.
मुझे तो शुरू से शौक बहुत था हैवी चीजें उठाने का,
हम्म, आपकी बिल्ड भी वैसे ही है कि थिकनेस है बॉडी में। जब मेरे को याद है ना, मेरे को वो गेम का टैटू जो आज भी आपके वहाँ पे है, हाथ पे है, और वो वाले जब आप वहाँ पे वाइट टी शर्ट में था, I still remember that. And अब आप वो बन गए, अब आप द Raftaar हो गए हो। So all those memories come back and hit me like that. This is like a fan moment for me. तभी तो मैं आपको शुरुआत में ही बोलता, this is like a very big fan moment for me, कि आई हैड नेवर थॉट कि ऐसे कनेक्ट कर पाऊंगा आपसे।
अरे नहीं नहीं भाई, पड़ो प, ये दो पड़ोसी बात कर रहे हैं आपस में पिछले दिनों की, उसी तरीके से देख।
हाँ, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, और आई एग्जैक्टली वांटेड।
फैन फोन वाला चस्का मेरे को कभी लगा ही नहीं, कभी नहीं लगा दोस्त।
हाँ।
मेरे को हमेशा भाई बनाने का बहुत शौक रहा है और बहुत मतलब मैं एक बच्चा रहा हूँ ना।
भाई आप, आपने खुद मेरे से कोऑर्डिनेट किया। हाँ भाई, मैं सही में बता रहा हूँ, I was so humbled कि आपका बीच में कोई मिडिल मैन नहीं है, कोई, अ, वो नहीं था। अ, आपने कहा कि मुझे बता क्या करना है, वो कर लेंगे, कोई मैनेजर वाला का बीच वाला अपने सिस्टम नहीं होते।
हाँ मतलब यार हर जगह नहीं, हर जगह अप्लाई नहीं होता वो।
हम्म।
वहाँ जहाँ जहाँ लीगैलिटीज इन्वॉल्व होती है, जहाँ ये सब होता है, वहाँ पे मिडल मैन होते हैं।
हाँ। हम्म।
मिडल मैन एसोसिएट्स अपने, वो भी अपने भाई हैं, वो फोन पे बात कर लेते हैं, कर लेते हैं, क्योंकि मैं काम में बिजी रहता हूँ।
हम्म। हम्म।
तूने मेरे से ज्यादा कुछ मांगा ही नहीं, तो it was not too much.
हम्म। हम्म, हम्म। सो भाई, अ, हम इस बारे में बात कर रहे थे कि when people talk about Bohemia, Bohemia grew up in the US, right? You guys were the first ones, right? The first few ones who paved the way for the Indian hip hop scene, which is, which is what it is right now. जो आज है वो
But his, but still his influence in India was heavy bro.
is huge, huge, huge.
मतलब
I think उनकी जो influence को आप लोगों ने आगे कैरी ऑन किया, that's what I meant to say, कि वहां से आप लोगों ने सीखा। लाइक काली देनाली जब वो आया था पूरा का पूरा, उसी की उसकी वजह से सब कुछ स्टार्ट हुआ है, किक स्टार्ट उसी की वजह से सब कुछ हुआ।
भाई उसी की वजह से हुआ है सब कुछ स्टार्ट।
बट जितना इंपॉर्टेंट किक स्टार्ट करना है एक सीन को, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस सीन को कैरी ऑन करके खींचते हुए ले जाना till the grass root level, जहाँ पे, और वो भी एक ऐसे देश में जहाँ हिप हॉप रैप तब किसी ने सुना ही नहीं था। जैसे आप बोलते हो कि कोई लो वेस्ट पहन ले तो यांकी हो जाता था, बहुत कम होगा था।
बहुत कम हुआ करते थे। अरे घर वाले ही पूछा करते थे क्या बड़बड़ाता रहता है गाने में, क्या बोले जा रहा है, बोले ही जा रहा है, गाएगा कभी, गाएगा कभी।
हाँ हाँ हाँ, बोले ही जा रहा है, गायगा कभी है, तो सुरताल का कोई सिस्टम ही नहीं था, उनको समझ ही नहीं थी लोगों को।
नहीं नहीं,
सो भाई, in hip hop, even in Bohemia's hip hop, there was a part where he would do so- social and political commentary. How important do you think, right?
या या
How important do you think, barring a few of your songs, how much do you think that Indian hip hop should call out political or should take a political stand? Because if you look at NWA or whatever rap groups that have been in the past, like even 50 has called out political parties, right? Even Eminem has been very vocal about his political standings. आप क्या सोचते हो उस बारे में कि इंडियन हिप हॉप अभी इतना इवॉल्व हो चुका है कि वो स्टैंड लेगा?
ब्रो स्टैंड लेता है, ऐसा नहीं है कि हो चुका है, स्टैंड लेता है, पर देखना इट्स कंट्री टू कंट्री।
वहाँ पे जब कोई इन चीज़ों के ऊपर स्टैंड लेता है ना, तो वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच का लेवल ही कुछ ज़्यादा अलग है, ज़्यादा ही अलग है। कोई भी कुछ भी बोल दे रहा है एक दूसरे को। हमारे में थोड़ा कल्चरल इम्पैक्ट है इन चीज़ का कि हम अपने से बड़ों से बदतमीजी से बात नहीं करते, उससे उल्टा नहीं बोलते, ये नहीं करते, वो नहीं करते, ये कुछ चीज़ें रहती हैं। तो करना चाहिए और करते भी हैं, मतलब कोई ऐसा ड्यू नहीं है, सबने अपना पूरा किया। मैंने भी कई बारी बोला जो मुझे सही लगता है। देखो वो किसी के लिए सही हो सकता है, किसी के लिए गलत हो सकता है, पर हमेशा एक सिक्के के दो पहलू रहते ही रहते हैं।
हम्म
तो वो हमारे यहाँ पे बैलेंस चलता है और सही चल रहा है दोस्त। यहाँ पे है बंदे काफी, जैसे कश्मीर के रैपर है, वो कश्मीर के बारे में बात करते हैं भाई, हैं लोग।
हम्म
अपना ईपीआर ही ले ले यार, ईपीआर कितने स्टैंड लेता है, सब चीज़ों के बारे में बोला उसने।
राइट
मैंने भी कई गाने, मैंने मंटोइया थी वो ऐसे गानों के अंदर बोला है, मोटिवेशनल बातें बोली हैं। जो चीज़ें जितनी जायज़ होती है ना वो करता हूँ।
हम्म
आप ना एक पर्टिकुलर कैटेगरी में फिक्स नहीं होना चाहते और होना भी नहीं चाहिए। जैसे कुछ लोग होते हैं वो सिर्फ गॉस्पेल रैपर्स होते हैं, वो सिर्फ जीसस के बारे में रैप करते हैं, वो एक वो एक पूरा जॉनरा ही बन गया है।
हम्म
तो या तो ऐसा कोई जॉनरा एस्टेब्लिश हो तो बात अलग है,
हम्म
पर भाई रिपरकशंस झेलना भी तो एक पूरी जिंदगी, एक करियर, बहुत कुछ चीजें जुड़ी होती है।
बिगेस्ट थिंग
पर फिर भी रैपर इतने समझदार है कि वो इस तरीके से बोल जाते हैं कि मेरे ख्याल से समझ नहीं आता, जिनको समझ आना होता है उन्हीं को समझ आता है। तो it has only become smarter in India now.
hmm
People are still staying tough, अभी भी बोल रहे हैं बातें, पर बहुत स्मार्ट तरीके से बोल रहे हैं।
hmm
या एक स्टांस तो होना ही चाहिए यार आपको।
हम्म नहीं absolutely I think I think
एक एक ये आप न्यूट्रल हो गए ऐसे नहीं, किसी भी चीज में नहीं चल सकते कि कि मुझे नहीं परवाह भाई कि ये हो रहा है या वो हो रहा है, दोनों चीजों से मुझे कोई परवाह नहीं है, जो हो रहा है मेरी जिंदगी चले सही चले।
hmm
एक सही बंदा होगा ना, उसका किसी ना किसी चीज को लेके एक स्टांस रहेगा ही रहेगा।
hmm
आप एक ट्रू रैपर तभी हो जब आप एक रेवोल्यूशनरी हो।
hmm make sense. NWA completely revolutionary था right straight out of Compton revolution था।
yes.
जो कॉम्पटन में रेवोल्यूशन चला है
हाँ, पर क्योंकि वही होता है ना, जब एक एक बंदा उस चीज को लेके एक क्रू इतना लड़ चुका है तो सबको लड़ने की जरूरत नहीं है अब, क्योंकि उन्होंने सबके हिस्से की बातें कर दी हैं। ना वो एक फॉर्मेट हो गया कि इस चीज को अटेंशन मिल रही है तो हम भी यही करते हैं ताकि हमारे पे ध्यान आए।
वही तो right for example gangster rap like आजकल जो गैंगस्टर रैपर्स हैं वो एक्चुअली में गैंगस्टर्स नहीं है। Pac was a gangster Biggie was a drug seller NWA में जो है Eazy या इवन जेजी
A lot of these, I mean Jay-Z bro, Jay-Z. अब मेरे ख्याल से ये प- जैसे पुशा टी है भाई, पुशा टी का entire catalogue is just based on talking about coke.
वो
वो कोक के बारे में बात करता है, प्रोडक्ट मूव करने की बात करता है, टोप की बात करता है, क्योंकि he comes from that life and your rap is based on what life you come from.
या या एब्सोल्युटली हम्म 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 हाँ right
मैं देख गानों में थप्पड़ उप्पड़ मारने की और ये सब करने की बात है क्योंकि ये सब करा हुआ है और ये सब कर सकते हैं, पर अब जचता नहीं है, अब अच्छा थोड़ी लगेगा। इस पैंतीस हिट कर जाऊंगा मैं अभी, ठीक है, इस उम्र में मैं बात कर रहा हूँ कि भाई मैं तेरे आगे चाटा मार दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, निकल जाती है, फ्रस्ट्रेशन होती है, गुस्सा होता है, पर असलियत में करेंगे नहीं दोस्त, क्योंकि अच्छा नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता।
हम्म
मतलब जरू, जरूरी है दोस्त, वो मैच्योरिटी बहुत जरूरी है, क्योंकि the reason we chose rap is the not us, the reason rap evolved and turned into what it is today is to avoid conflicts and violence.
that's maturity maturity in music
वो होता किस लिए था?
But do you think आजकल जो रैपर्स हैं उनको ये लगता है कि भैया हुड कल्चर जितना घेटो दिखोगे एंड स्टफ लाइक that, मेरे को लगता है दो कंप्लीटली मिरर इमेजेस हो गई हैं।
नहीं नहीं, अब पता है क्या हो गया दोस्त, अभी बेसिकली एक्चुअली में हेट बेचना बहुत आसान है दोस्त, ठीक है, हेट बेचना बहुत आसान है। अभी भी शेख चिल्ली वाला जो गाना है मेरा, क्योंकि उसमें किसी के लिए हेट थी, दो साइड्स थी और दुनिया किसी एक साइड को चूज कर सकती थी, उस गाने के व्यूज अपने मंटोयत वाले गाने से बहुत ज्यादा है। ये मेरी मेंटालिटी थोड़ी दर्शाता है।
एब्सोल्युटली।
मैंने भाई रख दिया, एक काजू कतली रख दी, एक गुलाब जामुन रख दिया, ठीक है। अब लोग, लोग चूज करेंगे, कुछ बोलेंगे कि भाई मैं काजू कतली खाऊंगा क्योंकि मुझे ज़्यादा टेस्टी लगती है, और उसके अलग-अलग रीज़न बताएंगे। कोई बंदा बोलेगा मैं ये खाऊंगा क्योंकि मुझे ये पसंद है। तो चॉइस तो हो जाएगी, जहाँ चॉइस हो जाएगी वहाँ पे डिफरेंस इन ओपिनियन हो जाएगा। फिर उसके बाद बात ये नहीं रह जाती कि एक्चुअली में काजू कतली बेटर है या गुलाब जामुन, बात ये रह जाती कि मेरा taste is better than yours. So people, हम जो लड़ाइयाँ भी, जो फैंस वगैरह भी लड़ते रहते हैं, see I see above all of that, जो फैंस भी आपस में लड़ते हैं वो इसलिए नहीं लड़ रहे हैं कि मैं, मैं ही सही हूँ या मेरे सामने वाला जो ऑपोजिशन है वो सही है।
हम्म
वो इसलिए लड़ते हैं क्योंकि उनको सही साबित होना है, हम गलत नहीं है, वो गलत नहीं हो सकते।
हम्म हम्म हम्म
तो हेट बेचना बहुत आसान है। तो इसलिए गैंगस्टर रैप ये वो फलान ढिकाना, when you talk about these things it comes from अंदर से ना, लोग बहुत दब चुके हैं अब, क्योंकि पहले बहुत खुल के बात कर लेते थे लोग।
हम्म
अब आप किसी चीज के बारे में बात करो तो उससे ऑफेंड होने वाले बहुत बैठे हैं।
हम्म। ओह एब्सोल्युटली भाई, अब तो I mean an artist of your stature, आपको कितना सोच समझ के कुछ लिखना होगा, whatever you put put out, right? आपका वो बहन की वाला चीज़ हो गई, ठीक है, फिर वो N N R C C A वाला जो कलेश हो गया था आपका बीच में, राइट?
वो सेम चीज, सेम चीज
एग्जैक्टली। सो अब लगता है मेरे को कि आपसे बात करके दैट आप आप वो जानबूझ के नहीं कर रहे थे, it was a flow of thing that happened और वो वहां से ब्लो अप हो गई।
भाई, भाई बिल्कुल होता ही है ना। देखो मैंने बोला इसलिए वो इतनी बड़ी बात हो गई। कॉलेज में खड़े होकर कोई लड़का बोलता तो ऐसी चीज नहीं होती,
कोई नहीं सुनता।
क्योंकि उस देखो मैं उसको भी मैं गलत नहीं मानता, जो लोग बुरा माने उनको भी बुरा नहीं, गलत नहीं मान रहा मैं, क्योंकि एक रीजन है ब्रो। देख, my voice reaches a lot more people than a, एक मेरी आवाज ज्यादा लोगों तक पहुंचती है देन एक कॉलेज का लड़का अपने स्टेज पे खड़े होकर कुछ बोल रहा है। तो मेरी बातों का एक इम्पैक्ट है।
हम्म,
मेरा इम्पैक्ट दूसरे की बात को या तो इनवैलिड प्रूव करता है या वैलिड प्रूव करता है। तो अगेन जब चॉइस हो जाती है तो डिफरेंस इन ओपिनियन होता ही होता है दोस्त।
हम्म, एब्सोल्युटली। और जैसे आपने कहा कि भाई फैंस को अपने आप को सही प्रूव करना है, आपको लगता है रैप और हिप हॉप में बीफ्स हमेशा one of the most talked about things रहे हैं, मनी, पावर, बीफ्स, hate sells.
हाँ, क्यों? क्योंकि हेट, भाई हेट बेचना आसान है।
Hate sells, बेचना बहुत आसान है।
Hate sells. Hmm
देखो गानों में तो और भी चीजें हो रही है ना, बहुत कुछ हो रही है, अपने बारे में बात हो रही है, पर जब ये जब चीजें हो जाती है कंपैरिजन, तू रील या शॉर्ट्स पे ही तू स्क्रॉल करके देख ले, दिस फलाना पर्सन वर्सेस दिस फलाना पर्सन, इसके पास इतना पैसा है, इसके पास इतना कम पैसा है, इसके पास ये गाड़ी है, इसके पास उससे बड़ी गाड़ी है, फलाना है, ढिमकाना है।
hmm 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 hmm
लोग बच्चे बनाते हैं क्योंकि लोगों को जानना है।
एब्सोल्युटली.
हम अब बेसिकली ना वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के ट्रंप कार्ड नहीं आया करते थे पहले, इस, इसका डोला अठारह का है, उसका डोला बीस का है, चलो बीस वाला बीस वाला जीत गया, इसकी हाइट छह फुट है, उसकी पाँच आठ है, चलो छह फुट वाला जीत गया।
हाँ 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 हाइट इतनी वेस्ट इतनी हाँ
चाहे असलियत में पाँच आठ वाला वो रैपटे मारे वो छह फुट वाले के,
हाँ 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 हाँ
पर अब basically it's a show off cards वाली चीज हो चुकी है।
राइट राइट एब्सोल्युटली.
हाँ, और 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 भाई कोई भी जनता बेवकूफ नहीं है, मैं सच बता रहा हूँ, आर्टिस्ट भी बेवकूफ नहीं है।
Hmm hmm
शुरुआत में क्या होता था, सी पीपल टॉक, जब तुम्हें एक बारी के बाद पता लग जाता है ना कि जनता ने तो बात करनी ही करनी है, फिर तुम उन्हें जान के पोक करना स्टार्ट कर देते हो कि ये बात करते रहेंगे तो अपना क्या है, अपना तो अपनी गूगल सर्चेज और अपना ये सब तो एलिवेट ही होता है ना।
hmm hmm hmm
Then you, शुरुआत में क्या होता था, हम इफेक्ट होते थे, अब मुझे नहीं लगता लोग इफेक्ट होते हैं।
hmm
अब हमें समझ आ गया कि इन्होंने यही करना है भाई, हम कितना भी बढ़िया गाना कुछ भी निकाल लें, पर किसी में कोई ऐसी चीज होगी ना तो कंपैरिजन जब तक नहीं होगा तब तक उसके बारे में लोग बातें नहीं करेंगे।
absolutely hmm absolutely absolutely make sense. तो आपको लगता है जैसे हर रैपर के बड़े से बड़े स्टॉलवर्ट रैपर्स ले लो, लेगेसी बीफ्स रहे हैं, right? Jay Z versus Nas, although they are friends now, 50 Cent 50 Cent versus Ja Rule, वो आज तक जा रूल की गांड लेता है <laughs> वो आज तक जा रूल की गांड लेता है।
हाँ या भाई बिल्कुल खतरनाक तरीके से, वो तो अब वो अलग ही सिस्टम है भाई, अलग ही सिस्टम है वैसे वाला।
तो आपका कुछ है, would is there a beef for you, for a personal beef for you that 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 will go down like कि भाई नहीं ये चीज कभी रिकनसाइल नहीं हो सकती, this is a legacy beef for me.
भाई हमारे इंडियन कल्चरल वैल्यूज ना बहुत ब्यूटीफुल है। जब एक बार आप होम, फैमिली, घर बार इन चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते हैं ना, तो आपके पास टाइम नहीं होता इन चीज़ों का। दुश्मनी तो किसी से स्कूल में भी थी, उसके स्कूल के बाहर जाके वेट करा करते थे कि गेट से बाहर कब निकलेगा, इसको यहाँ से वहां तक छोले कुलचे वाले तक रैपटे मारता हुआ लेके जाऊंगा कि ये भी है काम।
Right.
ठीक है, कॉलेज के बाहर वेट किया है कि लो- जैसे तू ही बता रहा है कि चेन when ले गए और जाके पीटा है।
हाँ
आज याद भी नहीं है शक्लें उन लौंडों की,
हाँ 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 सही बात है भाई, नहीं याद, सही कह रहे हो, बिल्कुल नहीं याद।
बिल्कुल नहीं याद है ना। अभी क्या हो चुका है, अब एक अब ये कि स्पोर्ट्स बन चुका है, स्पेक्टेटर है, उसने पॉल चूज की।
हम्म हम्म स्पेक्टेटर है, राइट.
हाँ, अब स्पेक्टेटर स्पोर्ट बन चुका है ये। पहले कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट था, अब स्पेक्टेटर स्पोर्ट बन चुका है।
Hmm right right make sense.
तो यार, और मैं मैं सच बता रहा हूँ, मैं उनमें से हूँ नहीं जो दिल में बहुत नफरत रखे।
Hmm hmm
कुछ बातें होती हैं, मतलब एक दूसरे की बातें ना जो चुभी हुई हैं, वो होते हैं ना, वो रह जाती हैं, तो कहीं पे वो ट्रिगर पॉइंट्स बन जाती है फिर।
hmm
तो कभी कोई ऐसी बात हो जाती है, कुछ होता है तो वो गुस्से में निकल जाता है। पर वी आई पर्सनली फील, मुझे ऐसा लगता है कि we all mean the best for each other.
क्योंकि एक बंदे के चलने के लिए उसके कॉम्पिटिटर का चलना ही बहुत जरूरी है,
Absolutely make sense absolutely
बहुत जरूरी है भाई। क्योंकि तभी तो वो, अगर ब्रो ना पेप्सी और कोक दोनों इतने बड़े नहीं होते अगर वो दोनों एक दूसरे के सामने खड़े नहीं होते।
absolutely absolutely
अरे ये तो राइम rhyme कर गई बढ़िया वाली। <laughs> हम दोनों बड़े नहीं होते अगर एक दूसरे <laughs> हम दोनों बड़े नहीं होते अगर एक दूसरे के सामने खड़े नहीं होते।
यार सही में आज तक का सबसे बेस्ट बीफ ट्रैक जो मुझे लगता है वो एथर है। हाँ।
क्या बात है
नहीं हाँ एब्सोल्युटली हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मतलब एथर आज तक का सबसे मुझे हार्ड हिटिंग नास का ट्रैक लगता है।
यार। ईथर बहुत खतरनाक है, हंड्रेड परसेंट
वो it destroyed Jay Z but Jay Z की किस्मत कुछ ऐसी थी and and the lyricist that he was वो सर्वाइव कर गया उसको।
भाई। सेकंड सेकंड ईथर कौन सा था बता?
सेकंड ईथर नहीं सुना। अच्छा नहीं मैं बताता हूँ रुको मैं बताता हूँ आपको सेकंड ईथर कौन सा था। Just give me a second Shook Ones part two
नहीं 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 नहीं, अच्छा था, अच्छा था
नहीं? I have no clue बताओ I failed
भाई। Story of Adidon, Pusha T, Drake,
right right
जिसमें उसने दुनिया को रिवील कर दिया कि ड्रेक का बालक है जिसका नाम है
अरे हाँ। ओ यस हाँ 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 भाई Push up push आज तक चलता है भाई।
that. ईथर के बाद, ईथर के बाद that was one of the most brutal
brutal tracks हाँ हाँ हाँ।
things that was done on a track, because क्योंकि वो वो असली चीजें हैं। मतलब क्या होता है ना, देखो आप बीफ में बहुत कुछ फैब्रिकेट कर सकते हो, कोर्ट थोड़ी चल रहा है कि लोग सबूत मांगेंगे।
एब्सोल्युटली हम्म हम्म
जो उस पर विश्वास करते हैं वो उसकी बात सुनेंगे, जो उस पर विश्वास करते हैं उसकी बात सुनेंगे।
तो उसकी बात सुनेंगे।
वो तो आपके दिल की कड़वाहट पे डिपेंड करता है कि आप कितना झूठ बोल सकते हो।
हाँ हाँ डिपेंड्स।
ठीक है,
पता है एक थर्ड है और एक वो बहुत अंडररेटेड बीफ ट्रैक है मुझे लगता है अभी रिसेंट टाइम्स का ही है गेम फीचरिंग कान्ये। कान्ये का जो वर्स है ना इसमें इजी सुना आपने जब इसका पूरा गेम के साथ कलेश चल रहा था।
हाँ, मेक it look easy, मेरे look easy।
हाँ हाँ हाँ। Fantastic beat right and you can see कि उस time Kanye Kanye had lost it उसकी बीवी चली गई बच्चे को ले गई how attached he was to his daughter और जो भी चल रहा है फिर पीट आ गया बीच के बीच में उसने बोला मैं तेरी गांड फाड़ दूँगा क्या stuff लगा and both of them are drunk अगर आप उसका देखोगे ना मैंने उसको पीछे जाके देखा कि what was the whole process where is this so much hate from Kanye coming from right because Kanye is not a gangster आपको पता है he never rapped about gangster rap in fact आपको याद होगा जो फेस ऑफ हुआ था फिफ्टी और कान्ये में अराउंड वो फेस ऑफ के बाद fifty declined and then was the rise of Kanye exactly हाँ हाँ।
या या हाँ, graduation, जो graduation और वो उसकी सेल्स के लिए हुआ।
There fifty was at the helm like मेरे लिए ना सबसे ज्यादा impactful I I did not grow up on Pac और Biggie I grew up on fifty Cent the game
None of us did bro. पर देख अगेन देख वही वाली बात है,
हाँ।
मेरी ब्रीड के भी जो लोग हैं ना,
हम्म
मैं अठासी में पैदा हुआ है ना, 96 में पाक डाइड।
हम्म
तो मैं आठ साल का था। अब आठ साल का लड़का टूपाक और बिगी तो इंडिया में आया ही नहीं था,
हार्ट कोई नहीं जानता।
ठीक है। हमने सुनना स्टार्ट किया एमिनेम वगैरह वाले टाइम से,
हम्म, 2001 2002 से हमारे पल्ले पड़ने लगी ये चीज़ें।
तो मतलब हमने एनडब्ल्यूए वगैरह भी प्रॉपरली नहीं सुना। ये तो बाद में जब इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा आ गया तो पीछे गए और सुने और गाने सुने।
नहीं। हम्म, हम्म,
उस टाइम का जो पेन था, उस टाइम का दर्द था, वो उस टाइम के लोगों के से ज़्यादा रिलेटेबल था। Basically rap is relatable music,
हम्म, हम्म,
ठीक है। पर अब हम अगर ये बात बोले ना कि मैंने टूपाक ज़्यादा नहीं सुना है, या अगर कोई गलती से ये बात बोल दे कि मेरे को टूपाक पसंद नहीं है, भाई उसकी गांड लेनी कर देते हैं लोग।
हम्म, गांड लेनी कर देते हैं। और वो ऐसे लोग हैं जिनको खुद नहीं पता होगा।
चाहे खुद, चाहे खुद ना सुनाओ, चाहे खुद ना सुनाओ, बिल्कुल सही बात बोली तूने, क्योंकि इट्स नहीं होने से ज्यादा दिखना जरूरी है।
हाँ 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 हाँ, एब्सोल्युटली भाई।
ये हो चुका है दुनिया में अब, अब ये चीजें तो बदली नहीं जाएंगी।
हम्म, हम्म। वो वही वाला सीन है ना, लाइक, uh, 50 सेंट जो लेके आया ना, I mean he still selling out stadiums. अभी आपने थोड़े दिन पहले बस्ता राइम्स और उसकी एक वीडियो निकली थी, 50 sold a million concert tickets in about a week's time, right?
हम्म। या या या
Staying relevant, and that's the same persona uh, when I see you, when I see Ikka bhai, when I see all those guys. ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा because that I, I'm sitting with you.
हाँ, मतलब
It's like the feel that you come, जो निकल के आता है ना, the vibe that you guys have, like आप जैसे मेरे से अभी बात कर रहे हो, it is the same vibe that 50 carried throughout his career.
thank you so much.
He's the realist, and that's what street cred होती है ना, जो hip hop में street cred, एक YouTube पे क्रिएशन में street cred, अगर तुम वहां पे हक दोगे, जो तुम्हारे लॉयल फैंस है ना, फॉलोअर्स हैं, चाहे वो पचास हजार हो चाहे वो पचास मिलियन हो, वो हर्ट होंगे कहीं ना कहीं।
हाँ। यस, true.
And the same thing goes for rap as well, कि तुम रैप में कुछ भी बोल के ऐसे नहीं हो सकता कि भाई बोल दिया बस, just that's, that's about it. There is a vibe that you share, right?
hmm. Bro cult,
That's why I said कि आपने, हाँ हाँ बताइए बताइए।
मतलब कल्ट बनाना बहुत मुश्किल है, और कल्ट बनाया नहीं जाता, खुद बन जाता है।
बहुत मुश्किल है। हम्म। हाँ वही एग्जैक्टली, कोई भी आपको नहीं पता था कि आपकी इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग हो जाएगी। You are rapping about the things that you always wanted to rap about. You made the music that you wanted to make. It's the people out there who connected with your music.
Yes, truly.
आपने किसी के लिए गाने नहीं बनाए थे, आपने अपने लिए गाने बनाए थे टू स्टार्ट विद।
और यार हम बहुत लकी थे क्योंकि जब हमने स्टार्ट किया था ना दोस्त,
हम्म,
तब एल्गोरिदम नहीं होता था,
एब्सोल्युटली। वर्ड ऑफ माउथ, सीडियाँ चलती थी।
सिर्फ वर्ड ऑफ माउथ हुआ करता था। ब्लूटूथ से गाने ट्रांसफर होते थे भाई।
हम्म, हम्म, थ्री जी पी पे वीडियोस आया करती थी।
थ्री जी पी पे आर एम की फाइलें बना करती थी क्योंकि सबसे छोटी हुआ करती थी रियल मीडिया, है ना, रियल मीडिया वाली।
एब्सोल्युटली। हम्म, हम्म, हम्म,
तो एंड हमेशा ना मैं आर्टिस्ट को बताना चाहता हूँ इसी के थ्रू कि लोग ना डरते बहुत हैं कि करियर का स्पैन क्या रहेगा, कुछ नहीं रहेगा।
हम्म,
यार आपने ना अपना जो, अपनी जो जनता है, जो लाइक माइंडेड लोग हैं, चाहे वो उम्र में बड़े हो चाहे छोटे हो, आपको हर एज में आपकी आपकी सोच वाले लोग मिलेंगे। आपने उन्हें पक्का करके रखना है। जब तक उनमें साँसें हैं ना, तब तक वो आपको सुनते रहेंगे। तो आपका एक पोर्शन ऑफ पीपल पॉपुलेशन जो आपको सुनता है वो हमेशा रहेगा ही रहेगा। क्योंकि आज भी जब हम बातें करते हैं, देख तुम और मैं बैठ के हमने किसी नए रैपर की बात नहीं करी, ना लिल उज़ी की बात कर रहे हैं, ना हम किसी किसी भी नए वाले बंदे की बात नहीं कर रहे हैं, ना किसी की।
हम्म हम्म
हम अभी भी वही फिफ्टी फिफ्टी की बातें कर रहे हैं, क्योंकि हम आज भी कनेक्टेड हैं, हमारे लिए वो रेलेवेंट है। हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि फिफ्टी ने एक मिलियन सेल्स करी।
हम्म।
जो नए वाली जनरेशन है ना, उनको शायद पता भी नहीं होगा कि फिफ्टी ने एक मिलियन सेल करी। और जो फिफ्टी के शो पे जाएँगे ना ज्यादातर, तो वो देखिए वो हमारे जैसे ही लोग होंगे,
हमारे जैसी ऑडियंस है वो सेम हमारी जैसी ऑडियंस।
एक हमारे जैसे और एक वो जो सोशल मीडिया पे स्टोरी डालेंगे कि हम देख के आए हैं और ताकि हमें वैलिडेशन मिले सोशल मीडिया की, है ना।
हाँ हाँ हाँ।
अब देख
और हमारे जैसे लोग कोई स्टोरी डालेंगे भी नहीं, they will be just happy being there and see 50 50 perform.
भाई, हम लिरिक्स गा रहे होंगे साथ में,
लिरिक्स गा रहे होंगे एग्जैक्टली। मेरे को याद है प्रिंट आउट निकालता था मैं उसके लिरिक्स के और रैप करता था उसको।
हम लिरिक्स गा रहे होंगे साथ में। या same same to same, same to same. हम ये वो- उस एरा ने सीखा ही चीजों को ऐसे।
मैक्स
अब तो बहुत आसान होता है ना, उस पर जाके ऐसे सर्च मार लो फलाना लिरिक्स।
अब तो हाँ रैप लिरिक्स आते थे।
अब स्पॉटिफाई पे आता रहता है नीचे वो कैरियोके वाला माइक का बटन दबा दो।
हाँ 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 हाँ, वो तो इंस्टाग्राम पे स्टोरी डालो तो उस पर आ जाता है, क्लिक करो अपने आप लिरिक्स आने लग जाएँगे उसके साथ साथ आपकी स्टोरी के।
हाँ
सो that happens.
पर यार मेरे को ऐसा- हाँ, पर इन चीजों की वजह से हमने लोगों को ना थोड़ा एफर्ट लगाना कम कर दिया लोगों ने। एक तो चॉइस इस इतनी ज्यादा चॉइस हो चुकी है,
Hmm hmm
बिगाड़ दिया है कि गाना डाल रहे हैं तो खुद ही लिरिक्स टाइप कर रहे हैं उसके नीचे ताकि सबको एक एक लाइन समझ आ जाए।
hmm hmm hmm
अब तू नेटफ्लिक्स खोल ले, कोई भी खोल ले, जियो सिनेमा खोल ले भाई, तू अमेज़न खोल ले, कुछ भी खोल ले, हर चीज के नीचे सबटाइटल का ऑप्शन है ही है। हिंदी देख रहे हो, हिंदी Hindi हो, हिंदी में ही सबटाइटल चल रहे हैं भाई।
everything is too easy. <laughs> हिंदी बोल रहा है लेकिन हिंदी में सबटाइटल चल रहे हैं।
हिंदी में सब, हमने इतनी इंग्लिश पिक्चरें देखी हैं एचबीओ में और ये सब वगैरह फलाना, स्टार मूवीज वगैरह, ए एक्स एन वगैरह, और हमें हम सब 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 समझ आ रहा होता था।
हाँ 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 ए एक्स एन।
अब एक हैंडीकैप्ड आदत बन गई है कि भाई नेट वो सबटाइटल लगा दे जरा।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली, चाहे समझ भी आ रहा है लेकिन वो सही कह रहे हो, हैंडीकैप कर दिया subconsciously, you are handicapped now, right?
हाँ मतलब वो ऑटोमेटिकली हो गई है ये चीजें। World कीप्स चेंजिंग यार।
Automatically. याद है एफटीवी याद है?
हाँ
एफटीवी याद है?
बिल्कुल याद है यार।
<laughs> मिडनाइट हॉट आता था, आँखें पापा नहीं आ रहे
यार मेरे घर पे तो देख कमरे इतने ज्यादा नहीं थे कि छुप के देखा जा सके।
<laughs> हाँ।
तो मे- मेरे एफटी में चला नहीं ज्यादा, दोपहर को कुछ आता नहीं था दोस्त।
<laughs>
हम
अच्छा मेरे को एक बात बताओ। हाँ दोपहर को नहीं आता था, मिडनाइट हॉट आता था रात के बारह बजे के बाद।
अच्छा हाँ, मैं तो भाई हम तो सुना करते थे वो उस टाइम पे ना साठ साठ रुपए के रेडियो निकले थे, छोटे छोटे इतने इतने से रेडियो, ठीक है, जिसमें बैटरी का सेल डाल दो और वो बैटरीज डलती थी, सेल डलते थे, और उस पे सुना, हम रात को सुना करते थे लव गुरु,
हाँ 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 हाँ। हम्म।
कान में लगा के हेडफोन, रेडियो पे लव गुरु आया करता था भाई।
रेडियो पे।
वो जो, और उस टाइम पे बहुत बड़ी बात होती थी, किसी ने किससे बात कर ली कि आपका आपके, आपका फिजिकल रिलेशन कैसा है, और फिर बंदा जवाब दे रहा है, बहुत बड़ी बात होती है, खुले में बात कर रहे हैं फिजिकल रिलेशन के बारे में, ओ बहुत बड़ी बात होती थी।
हाँ। ओ my God, हाँ। बात कर रहे हैं, हाँ, हाँ,
आज तो
<laughs> अच्छा भाई, I always wanted to ask this thing कि when you came into the limelight, right, what was the role that Honey Singh was already playing?
hmm
क्योंकि वो आपसे पहले थे या he came in at around the same time when you ventured into it and you became big?
हम्म
What was the role of his? Because when you talk about Indian hip hop,
no no, he he was there, he was there, he was there. मतलब पर उससे पहले जितने भी उनके गाने वाने आए थे वो भी थोड़ा बड़ा रैप करते थे, पर उसमें इंग्लिश में रैप होते थे। And he used to use this crew called Bonafide नाम था, नहीं बोनाफाइड तो एक रैपर का नाम था, उसमें एक क्रू था यार जिसके अंदर फिनॉम, ये पिनाकी भी था, फिनॉम, फिनॉम उसी क्रू का ही है।
Phenom, Phenom, hmm, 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 hmm,
हाँ फिनॉम इसी क्रू का ही है। तो third degree, third degree, third degree used to rap in Honey Bhai songs a lot back in the day, and Honey भाई भी इंग्लिश इंग्लिश ही करते थे।
hmm, hmm,
एक्चुअली बोहेमिया पाजी के बाद देसी हिंदी पंजाबी ये सब होना ज्यादा चालू हुआ। हनी भाई का रोल ये होता था, he had the most interesting beats ever. दो जने हमें उस टाइम पे ना बहुत यूनिक लगते थे, they were like Indian Timbalands. जैसे टिम्बरलैंड का म्यूजिक होता था ना, बहुत परकशन और परकसिव और वो है ना, वो songs heavy drum based ये सब वो बहुत था नहीं।
heavy drum bass, drum bass, hmm, hmm,
तो हमने उनके गाने सुने पुराने वाले, वो वाले, वही वाले, उस पे गाने के लिरिक्स छोड़ दे, पर जो पीछे बीट हुआ करती थी ना, वो हमें भी तब उस टाइम पे लगता था, मैं कहा यार ये बीटें कोई नहीं बना रहा, ये वाली कोई नहीं बना रहा।
hmm, hmm,
और दूसरा बंदा होता था ऋषि रिच।
हम्म, हाँ, हाँ,
सिर्फ दो ही जने थे जिनका ऑलमोस्ट पैलेट का म्यूजिक का सेंस बहुत सही था, मतलब बहुत वेस्टर्न था।
हाँ,
ऋषि रिच भाई फिर हमारे वो यूके से थे तो इन्फ्लुएंस था, but for Honey to be able to do it being in India, and then he went to London to study for three years I believe maximum, पर उसमें तीन साल में कितना ही कितना ही कुछ हो जाता है यार, बट वो सेंस लाना, तो ही he created this wave of modern beats.
हाँ, hmm, राइट, हम्म, Hmm,
House का जब म्यूजिक आया वो ये भी आया, ये वाला म्यूजिक भी पहले उन्होंने ही किया था, वो इंटरनेशनल विलेजर वगैरह के दौरान। But it is after Honey भाई met Badshah Paji that he rapped in, he started rapping in Hindi.
हम्म,
या हिंदी नहीं, हिंदी पंजाबी, पंजाबी इनफैक्ट, या
राइट, राइट। सो तब आप शुरू ही कर रहे थे, then you were just venturing out into like becoming up as a proper rapper, आप स्टेप इन ही कर रहे थे when this was happening.
म्यूजिक। हाँ हाँ, मतलब as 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 a desi rapper हमने सिर्फ बोहेमिया बाजी को ही सुना है उस टाइम पे बहुत ज्यादा।
Right.
फिर एक बाहर के रैपर होते थे, अ, मेरे को अचानक से ना नाम ऐसे चला गया, he is also
Hmm,
चलो याद आता तो बताता हूँ। Kamla Punjabi and cold deep cold deep deep cold deep cold deep cold deep cold is no more rest in peace.
hmm, deep cold.
Kamla Punjabi and deep cold ये इनके गाना आता था, सिटी मार गल कर ले जट्टा ना, ऐसे करके, मतलब यही सब कुछ लोग थे जो करते थे, but majorly majorly so let's keep it very simple, language and lyrically Bohemia पाजी ने बहुत स्प्रेड किया, म्यूजिकली हनी पाजी ने बहुत स्प्रेड किया।
हाँ
तो म्यूजिकली इवॉल्व करना इंडियन रैप को,
हम्म हम्म
मतलब ये जिसे कहते हैं मेन स्ट्रीम हिप हॉप जिसे कहते हैं, उसमें बहुत हाथ था, वो was his major role.
हम्म
Yeah and also also people hadn't seen a lot of rap verses between hit songs, जैसे पंगा में रैप हुआ, ठीक है, अब फिर छोड़ देते हैं, क्रेडिट वेडिट गया ऐसी की तैसी में, अब हो गई वो बातें, दस बारी घिस चुकी है, पर उस गाने में दिलजीत पाजी का गाना, खतरनाक बीट, उसके बीच में रैप, तो वो इस तरीके से असॉर्टमेंट सर्व होती थी ना, वो वाला आइडिया, वो पैटर्न जैसे यूएस में बाहर होता था कि एक बढ़िया सा हुक रहेगा, लड़की गाएगी या लड़का गाएगा, पर उसके नीचे बीच में रैप वर्स होगा।
hmm
जैसे वो वी विल रॉक यू वाले फाइव के रीमिक्स की बात कर ले, वो था तो वी विल रॉक यू, पर उसके बीच में रैप डाल दिया था उन्होंने। लिंकिन पार्क ले ले, Chester is singing but Mike Shinoda is rapping, वो तड़का स्टार्ट करना was very much what he did.
हम्म
But this, और उनके साथ साथ सिर्फ एक और इंसान था इंडिया में जो ये चीज़ कर रहा था, that was Hardcore. But then again Hardcore mostly was doing English, Khadke Galasi और ये सब, वो खड़के गिलासी, सोना फैमिली ना, नहीं खड़के गिलासी, सोना फैमिली, एक गिलासी दो गिलासी,
हम्म एक ग्लासी दो ग्लासी। She was at one point in time associated with Rishish's label also 2.9, जिसमें जे शॉन भी थे and all of these guys were like
या या, या हो सकता है। और Jay Sean bro, मतलब बेशक वो इंग्लिश वगैरह कुछ भी करता हो, बट वो भाई साहब का जो वर्स है ना, me against me against myself थी शायद एल्बम है ना, उसमें क्या वर्स है दोनों का, जो दो जे शॉन आपस में बातें कर रहे हैं,
absolutely myself. हाँ हाँ absolutely absolutely and he was the first guy to be signed to YMCMB.
खतरनाक।
याद है कितनी बड़ी न्यूज़ बनी थी?
बिल्कुल यार, बहुत बढ़िया। Baby are you down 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 down, that was the first ना जब डाउन आया था
Damn bro, that he was the first uh, first brown artist to be signed to the biggest, and when he was signed to YMCMB, Lil Wayne was the biggest rapper on the on the planet.
भाई उस टाइम पे। Lil Wayne has a song that is what 35 minutes long, bro, 30 called 1000 10,000 bars.
Oh fuck.
तो वो चीज कोई कर नहीं रहा था। He was a beast, he was just going into the studio doing everything.
Beast, he was a beast.
But हमारा इन्फ्लुएंस बाद में उन लोगों से आया।
Right.
एक्चुअली में हम तो बहुत प्राउड भाई, जब तू डाउन की वीडियो देखेगा ना जेशॉन वाली, तो उसके अंदर ना एक शॉट है जो मुझे बहुत सही लगता है।
Hmm. Hmm. Hmm.
उसमें बर्डमैन और लिल वेन एक दूसरे को देखते हैं और ऐसे करते हैं कि सही बंदा साइन कर लिया हमने।
हाँ
तो you being an Indian, a desi banda sitting here, looking at people you idolize from the West, like Lil Wayne all, looking at a guy who is half in, half Indian लगा लो, because बड़ा पले बड़े तो यूके में है ना, तो वो, वो अंग्रेजी तड़का है उनमें, but him being recognized was half the race won in bridging the gap.
hmm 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 He was born in the UK. हाँ हम्म Absolutely.
तो ये चीजों का इम्पैक्ट बहुत होता था।
Absolutely.
But back to
And the same thing is with you guys as well. If somebody knows that you are coming from Rohini Sector 18 and you are the person that you are right now, right? और अभी मैं बता रहा हूँ, हमारी रोहिणी से बहुत सारे लौंडे हैं जो देखते हैं दोनों चैनल्स को, right? And they would relate to it so much कि भाई, और ये इम्पैक्ट होता है भाई। I mean you would never know कि आपको कौन देख रहा है, आपको कौन देख रहा है।
होना चाहिए ब्रो, होना चाहिए, क्योंकि देख घूम फिर के ये सब अगर हम कुछ दे सकते हैं ना, तो यही चीजें दे सकते हैं।
हम्म।
या तो, या तो उम्मीद दे सकते हैं, सपने दिखा सकते हैं, थोड़ी चैरिटी कर सकते हैं और अपने लिए दो रोटी कमा सकते हैं।
Oh, एब्सोल्युटली। हम्म। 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 हाँ, एब्सोल्युटली भाई।
ये, ये इस पूरे करियर स्पैन का होल सोल पैकेज है भाई।
हम्म, हम्म। अच्छा, when did you, when did you meet Badshah bhai? How did that camaraderie start?
<laughs> Bro एक तो ये बातें ना बिना भसड़, भसड़ मचाए <laughs> बात करने का तरीका ही नहीं है। मैं हमेशा सोचता रहता हूँ किस तरीके से बोलूं कि लोग ऑफेंड ना हो।
<laughs> अच्छा।
पर वही, अ, अ, गया था मैं एक शूट के लिए, शूट के लिए बुलाया था।
अच्छा, let's, let's just start like that. हाँ।
गया था मैं एक शूट के लिए, शूट के लिए बुलाया गया था।
हम्म।
पहुँचने के बाद बोल दिया कि शूट नहीं हो रहा है, पर शूट हो रहा था, मुझे पता लग गया। मैं इतना अपसेट कि बादशाह भाई से बात होती थी, मैंने बादशाह भाई को कॉल कर दिया।
हम्म।
अब हमारी पहली बार ढंग से बात हुई, वरना मैसेज वैसेज तो हिन-, हम ऑर्कुट पे एक दूसरे से इन टच आ गए थे।
तो ये कौन से ईयर की बात है और, अ, ये क्या, क्या शूट था? बादशाह भाई का ही कोई शूट था?
नहीं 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 नहीं, समझ जाना यार, बसड़, बस, बसड़ अवॉइड कर रहा हूँ खाम खा की।
चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है,
मतलब मेरा, मेरा और, अ,
ठीक है, फेयर इनफ। हाँ। हम्म,
का साथ में शूट था, एक पंजाबी सिंगर थे, इनके साथ गाना किया हुआ था, शूट के लिए पहुँचे थे।
समझ गए। हाँ, ठीक, ठीक है, ठीक है, समझ गए। हाँ,
और शूट पे पहुँचने के बाद मेरे को वहाँ पे, मतलब वहाँ पहुँचने के बाद बोल दिया कि शूट तो हो नहीं रहा, वो तो कैंसिल हो गया, तो आप देख लो अपना।
हाँ, हाँ। हम्म,
तो भाई चला गया मैं, फ़ोन मिला दिया मैंने बादशाह भाई को। बादशाह भाई ने बोला मिल तू मेरे को। मैं बादशाह भाई से मिला, उन्होंने मेरे को पिकअप किया।
हाँ, हम्म,
फिर हमारी बात हुई। जब बात हुई तो हमें बहुत कुछ समझ आया उस दिन बात करके कि अच्छा बेटा ये चल रहा है।
हम्म, हम्म,
फिर मैं बादशाह भाई के घर पे रहा, तब वो, अ, हरियाणा इरिगेशन में, अ, जूनियर इंजीनियर या कुछ थे, या कुछ, कुछ थे, कुछ थे, वो जॉब पे थे उस टाइम पे, अ, इरिगेशन के अंदर थे हरियाणा, उसकी गवर्नमेंट जॉब थी ऊपर से।
हम्म, नौकरी करते थे। हम्म, हम्म, हम्म,
तो उनके घर पे रुका, वहाँ पे हमारी ढंग से बातचीत हुई, सब कुछ हुई, हमें समझ आया। फिर वहाँ से हमने स-, बात करना स्टार्ट करी कि भाई अब निकलना चाहिए इसमें से।
हम्म, हम्म,
I think that's the best way to sum this.
That's the best way to put it. नहीं नहीं नहीं, I respect, I respect this.
उसके बाद तो ऐसी बात हुई, उसके बाद तो ऐसे बात हुई, ऐसा मेरा उनका रिश्ता बना कि हमने बहुत एक दूसरे के पेन देखे हैं, एक दूसरे की विक्ट्रीज देखी है, सब कुछ पर्सनल लेवल पे देखी है। लाइक ऐसे नहीं कि इंस्टाग्राम पे बैठ के देख लिया कि फलाना ने ये कर दिया है, फलाना के साथ ये हो गया। कुछ चीज़ें लाइव देखी है, कुछ चीज़ें साथ करी है, कुछ चीज़ें महसूस करी है। तो we are very close like that. या कुछ बातें तो अब कवर में ही जाएंगी साथ में दोस्त,
हाँ हाँ, नहीं भाई सही बात है। I respect that, I respect that. Like you you actually put a filter on it, right? कि मुझे पता है कि किस कितना क्या बोलना है क्या नहीं बोलना, क्योंकि आजकल आपने भी बहुत देखा होगा कि इनफैक्ट हाँ
क्योंकि यार पता है क्या होगा, ते, तेरे इस पॉडकास्ट का मकसद होगा कि कोई रोहिणी में बैठा लड़का ये चीज समझ ले कि रोहिणी से निकल के कुछ करना मुश्किल नहीं है, but they will make all of this about just one thing, because hate sells.
हम्म हम्म just one thing and exactly Hate sells. और मैंने जानबूझ के मैंने towards the end of our conversation ये चीज रखी। I never wanted to make make it about any of those things.
नहीं नहीं मैं समझ गया ब्रो, वो वो तेरे उससे समझ गया, वरना तू तो पहले यही पूछता ना कि पाजी मैं समझ सकता हूँ आपसे बहुत लोगों ने पूछा है, पर फिर भी एक बारी अगर आप क्लैरिफाई करना चाहे कि माफिया मुंडीर क्यों टूट गई।
हाँ हाँ,
<laughs>
ये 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 वाली रील देख देख के ना मेरा दिमाग घूम गया। ना मैंने इक्का पाजी से ये पूछा, ना मैंने आपसे पूछा, और मैंने अपनी टीम को भी पहले ही बोल दिया था, निमेश को, मैंने कहा मैं कोई ऐसे चूतियों वाले सवाल नहीं पूछने वाला।
जरूरी है ब्रो।
हाँ
ड्रे ड्रे को एमिनेम नहीं मिलता अगर वो एनडब्ल्यू नहीं छोड़ता,
हाँ, नहीं सही बात है बिल्कुल, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली भाई, एब्सोल्युटली।
है कि नहीं है? स्नूप डॉग आज डेथ रो रिकॉर्ड्स खरीद नहीं पाता
खरीद नहीं पाता अगर तब शुग नाइट को नहीं छोड़ता।
अब नहीं छोड़ता। तो कुछ चीजें लाइफ में जरूरी होती है।
हम्म
हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में ऐसे जिगरी दोस्त थे जिनके साथ लंच भी खाना होता था, सारा दिन रहना होता था, उनके घर वालों से गाली भी खानी होती थी कि साले तूने बिगाड़ रखा हमारी औलाद को, हमारा औलाद तो बढ़िया पैदा हुआ था एकदम।
हम्म हम्म हम्म
आज कईयों का पता भी नहीं है वो कहाँ है,
हम्म
कईयों से दुश्मनी भी थी। तो लाइफ में कुछ चीजें होना ना बहुत जरूरी होती है आपको एक आपके डेस्टिनी, जो आपकी डेस्टिन्ड पाथ है, उस पे लेके जाने के लिए।
हम्म। नहीं एब्सोल्युटली भाई, hate sells is one thing जो आजकल मैं हर दूसरी रील में देखता हूँ। ये माफिया मुंडीर वाला जो आपने एग्जाम्पल कहा ना कि ये वाला, that's that's something that I never wanted to talk to you about because I हमारा कॉमनैलिटीज इतनी ज़्यादा निकल आई, राइट, ठीक है, कि आप माउंट आबू गए, मेरी मम्मी वहाँ पढ़ाती थी, फिर आस्था वाला कनेक्शन, विप्स वाला कनेक्शन इतना बड़ा, हम एक ही जगह से literally we are coming out of the same place, right? So we have so many common things to talk about.
या
और जैसे आप यहाँ खुले हो, जैसे आपने जो बातें करी हैं, I don't think so आप इतना ज़्यादा किसी भी जहाँ पे आपने डिटेल में बताया होगा इन चीज़ों के बारे में, you talk, you you are being yourself here, like complete Rohini guy, complete Raftaar.
या और बातें उन्हीं चीजों के बारे में होनी चाहिए ना, बाकी चीजों के बारे में तो घिसती गई है।
एब्सोल्युटली भाई।
अब क्या हो गया, इतनी बारी हो चुकी है कि हर बारी नया पहलू बन गया उसका।
हाँ हाँ, and I have no clue कौन सुन रहा, बट ठीक है यार, मतलब लोग भी सुन सुन के
हाँ नहीं, पर सही रहता है यार, मेरे को ऐसा लगता है we are doing a favour to people by doing this also, because this then turns into content for people to talk about.
hmm, या या मेक सेंस।
हमने कुछ बोल लिया, उसके ऊपर अब डिटेल से विस्तार होगा। तू सब छोड़, मैं तेरे को एक फनी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ इसी बात पे।
हम्म,
चल,
हाँ हाँ
वेब सीरीज आ रही है मेरी ना, बजाओ, ठीक है?
हाँ, मैं अभी नेक्स्ट उसी पे आने वाला था। हाँ हाँ।
नहीं नहीं चलेगा चलेगा, वो प्रमो-, तेरे साथ प्रमोशन करनी नहीं मेरे को अब तो। बिग बॉस वगैरह इतनी जगह कराया हो कि भाई गाना ही बनाओ, साला सेल्समैन भी बनाओ उसका। <laughs> जीवन ही अजीब हो रखा है।
हाँ,
But in any case, but funny thing I tell you, hate driven चीज की बात करता हूँ अब।
हाँ, हम्म,
और and this is where I played on their emotions, I will be very clear. Web series के अंदर मैं एक रैपर प्ले कर रहा हूँ जिसके ऑपोजिट भी कोई है।
हम्म, बब्बर।
हाँ, बब्बर।
हम्म,
बब्बर को सामने से बंदा डिस कर देता है क्योंकि बब्बर अपना जेल वेल होके आ चुका है, सब कुछ हो चुका है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
तो बब्बर जवाब देता ही है,
हम्म,
देना ही है, लाजमी है, तभी तो कैरेक्टर इवॉल्व होगा।
हम्म,
फाइनली वो बाहर निकल के आता है, कहता है बहुत दिन हो गए रुका हुआ था, बहुत दिन का सोया हुआ था, अब जागा हूँ।
हम्म,
उसमें डायलॉग भी है ऐसा। तो भाई आज क्या हो गया, टाइम्स म्यूजिक ना ऐसे लाइन से निकालने वाला था, पर टाइम्स म्यूजिक में से गलती हुई या प्लान था, आपस में इंफॉर्मेशन नहीं थी, पूरी एल्बम आज रिलीज हो गई एक साथ।
हम्म, हम्म, अच्छा।
तो अब लाइनअप नहीं है कि क्या चीज़ किससे रिलेटेड है, जनता को कुछ पता नहीं है।
हम्म, हम्म,
जनता कह रही है कि वेब सीरीज तो है फलाना, उसमें मेरा एक गाना है पॉप जी, जिसमें मैं शॉर्ट्स ले रहा हूँ।
हम्म,
भाई खबरें हैं, मैसेज भरे हुए पड़े मेरे अकाउंट में, लोगों ने विस्तार से बनाना स्टार्ट कर दिया उस पर वीडियो कि ये बहुत समझदार वाले तरीके से एक वेब सीरीज के लिए हाइप बनाने के लिए उसको डिस कर दिया, फलाना डिस कर दिया। जब ये 25 तारीख को बेवकूफ़ के बच्चे देखेंगे ना शो, तब इनको पता चलेगा कि हुआ क्या है। अभी अजम्पशंस चल रही है, बातें चल रही हैं, लोग नीचे लगे हुए हैं कि हाँ देखो फाइनली वो वापस आ गया, उसने उसको ये बोल दिया, तेरे को क्या लग रहा था रफ्तार भाई कुछ नहीं बोलेंगे, दूसरा कह रहा है नहीं अभी उसका भी जवाब आएगा, फलाना आएगा। अब और ये जो रियल वर्ल्ड है ना, उससे उसका कोई लेना देना नहीं है।
हाँ,
पर मैंने, मैंने बब्बर की लाइफ और रफ्तार की लाइफ को इंटरकनेक्ट करने के लिए कुछ ऐसे वर्ड यूज कर दिए जो रफ्तार की लाइफ में भी होते हैं। इनफैक्ट जो उसमें मेरा लोगो है ना, रफ्तार का लोगो ऐसे होता है, वो डबल आर उल्टा, इसमें है उल्टा बी और आर, बब्बर।
हम्म, राइट। हाँ हाँ
हाँ, ताकि वो रफ्तार जैसा ही लगे बब्बर का लोगो भी,
हाँ हाँ हाँ
पर वो बी आर भी कहता है, बी आर एक अलग अलग एक अलग साइड है।
हाँ, हम्म,
People are going to talk about it, but it is, it is just a way of getting them interested.
या या, राइट
किसी पे शॉट नहीं लिए, पर अभी जो बातें चल रही है तो इसके बाद देखेगा ना तुझे बहुत मजा आएगा कि लोगों को लगता है कि वो हमारे साथ खेल जाते हैं, इस बार हम लोगों के साथ खेल गए।
हम्म हम्म हम्म। नहीं आपने हाइप देखो ना this is like really good marketing this is genius marketing in fact
चलो मैंने ये सोचा नहीं था, मैंने एक्चुअली ये सोचा नहीं था। ये तो सिर्फ ऐसा हो गया कि देखो अगर वो इस तरीके से डालते ना कि पहले वो चल सरक नाम का गाना है जिसपे मेरे को उसमें कैरेक्टर है ओजी, ओजी मुझे डिस करता है, अ, तो चल सरक पहले आने वाला था, उसके बाद एक, अ, हम पोस्ट वोस्ट डालने वाले थे विल बब्बर रिप्लाई, फिर बब्बर का रिप्लाई आता।
hmm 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 hmm
तो कहते हैं कुछ चीजें सही चीजों के लिए होती है, बट because ये पूरी एल्बम ही एक साथ गिर गई तो अब लोगों की अजम्पशंस फुल जोरों से चालू है भाई।
hmm
इतना मजा आ रहा है ना मेरे को ये देख के कि मैं देख पा रहा हूँ कि हेट बिकता तो है ही, पर हेट बेचने वाले भी कितने हैं, बाजार लग चुके हैं दोस्त, बाजार लग चुके हैं, इंटरेस्टेड है, बहुत खुश, बहुत खुशी से बोल रहे हैं कि आप सामने वाले का होगा, आप अगर गलती से वो जवाब दे दे तो क्या पता इधर से भी आ जाएगा, हमारा महीने का कंटेंट डन है।
hmm hmm. बाजार लग चुके हैं भाई बोली लग रही है। राइट <laughs> हाँ people are prying on this like पता है मेरे को ये वाले कंटेंट क्रिएटर्स भी समझ नहीं आते।
या या या
इनका कंटेंट अपना कुछ नहीं है।
नहीं, नहीं, सही है, अब क्या कर सकते हैं।
They will pry on hate they will pry on hate right that's what I am saying वो आपने कुछ बोल दिया चाहे आपका कहीं से और हुआ कोई गाने का लिरिक निकाल लिया अरे ये शायद इसने बोला था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और आपकी फोटो चला देंगे और चार चीज़ें डाल देंगे और गंदा सा एक वॉइस ओवर होगा। ना वो हिंदी में होगा ना वो प्रॉपर देसी भाषा में होगा अजीब सी तरीके से वो बोल रहा है पता लग रहा है उस पर दस हज़ार लोग कमेंट्स में लड़ रहे हैं।
मैंने एक इतनी रैंडम रील देखी आज, मेरे को ऐसा, मेरा एक सेकंड के लिए मन तो गया, मैंने इसको लिख दिया तू बेवकूफ है क्या, ये पहली बार थोड़ी हो रहा है।
<laughs>
किसी ने लिखा, वो, वो रील चल रही है उस पे यूट्यूब पे ऐसे ना स्वाइप करते हुए आ रही है कि इज एमीवे कॉपिंग रफ्तार।
हम्म हम्म
क्यों? क्योंकि मैं अपने गाने प्रमोट करने के लिए बिग बॉस वगैरह पे जाता था, वो बेचारा भी एक बारी हो आया अभी, तो उस पे उस बंदे ने रील बना दी कि क्योंकि रफ्तार भी जाता है अपने गाने प्रमोट करने चैनलों पे और एमीवे चला गया तो अब एमीवे कॉपी कर रहा है।
हम्म
कोई सेंस बनी इस बात की?
<laughs>
उससे पहले पूरी, पूरा बॉलीवुड पहुँचा हुआ है अपनी पिक्चर वो पुश करने के लिए कपिल शर्मा और इस उस पे, पर, पर क्योंकि ये डल गया ना, उस पे लाइक भी है, उस पे लोग बातें भी कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
अब इसमें ना मेरा कुछ लेना देना, ना इसमें एमीवे का कुछ लेना देना, पर इससे और क्या होता है कि जो उसके फैन है वो और ऑफेंड होंगे, मेरे वाले पोक करेंगे।
एब्सोल्युटली हम्म
ऐसी कोई और वीडियो बन जाएगी जिसमें रिवर्स कुछ होगा तो उसमें मेरे वाले ऑफेंड हो जाएँगे, उसके वाले पोक करेंगे।
हम्म
ये लगे हुए हैं आपस में।
हम्म हम्म।
हम खड़े होके देख, हम, हम खड़े होके देख रहे हैं कि अच्छा बढ़िया ही है, अच्छा चलो ठीक है, बढ़िया ही है, चलो चलने दो, अगर चल रहा है तो चलने ही दो।
जबकि आपके और एमईवी के बीच में ऐसा कुछ वो नहीं। देख रहे हैं कि चल क्या रहा है ये चल क्या रहा है नहीं हाँ एब्सोल्युटली तो भाई how how was it acting in a full full fledged web series?
मस्ती हो गई
I think you are going the Ice Cube way like the next the Indian Ice Cube rap से सीधा मूवीज
खतरनाक। ब्रो, तू आइस क्यूब कह ले, तू लूडा क्रिस कह ले, तू फिफ्टी सेंट कह ले, है ना?
हाँ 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 लूडा
लूडा भी है अपना ना, फास्ट एंड फ्यूरियस मचा रखी है भाई ने।
Luda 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 made bank out of Fast and Furious भाई his entire rap rap career एक तरफ और एक तरफ पूरा ये फास्ट एंड फ्यूरियस की फ्रेंचाइजी
Fast and Furious bro. दोस्त देख, अब तू भी तो जॉब भी करता है पर पॉडकास्ट भी करता है, है ना?
हाँ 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 एब्सोल्युटली
ये दो चीजें तू जगल कर रहा है, इसलिए नहीं करता कि तेरे को पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत है।
हम्म हम्म
किसी भी एक चीज में तू ज्यादा ध्यान लगाएगा, नौकरी छोड़ के अगर इसमें सारा ध्यान लगा देगा तो तू इसमें से नौकरी वाला कवर अप कर लेगा,
एब्सोल्युटली
और तू नौकरी पे ज्यादा ध्यान लगा देगा तो शायद इसके वाला कवर अप कर लेगा। I don't know, we have our positions, but it is possible when you focus completely on to one.
hmm hmm absolutely hmm
But जीवन में कोई इच्छा नाम की चीज भी होती है कि नहीं, बहन एक ही चीज करके मर जाना है, है ना? अब आए हैं, खेल लिए भाई, स्पोर्ट्स खेल लिए, जोनल जीत लिए,
हाँ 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 हाँ
इंडिया गोल्ड लेकर आ रखा हूँ मैं, इंडिया के लिए नहीं पर ऑल इंडिया जो होता है उसमें गोल्ड वोल्ड ला रखा हूँ मैं, ये सब भी हो लिया, ठीक है, पेंटिंग भी कर ली,
हाँ हाँ अच्छा हाँ हम्म
साला नाच भी लिए, गा भी लिया, रैप भी कर लिया, ठीक है, रियलिटी शो जज भी कर लिया, होस्ट भी कर लिया, होस्ट एज इन मतलब उसमें कंटेस्टेंट्स के आपस में वो क्या gang member, leader, gang member कह रहा हूँ, गैंग लीडर, वो भी कर लिया।
हाँ Roadies हाँ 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 हाँ
सेलिब्रिटी की तरह भी कंटेस्टेंट बन चुका हूँ, एक बिगिनर की तरह भी कंटेस्टेंट बन चुका हूँ। तो जीवन में मेरे पास जब चेकलिस्ट निकालो ना तो करीबी इतनी चीजें हैं जितनी लोग सिर्फ एक चीज पे ध्यान देते थे। कुछ सालों बाद जब हम वृद्ध हो जाएंगे, जब सब अपने अपने काम हो पाएगा, जब किसी को मतलब ही नहीं होगा रफ्तार का है, या दो फैन जो आज इतने गर्म हो रखे हैं ये आपस में खुद ही बात नहीं कर रहे होंगे क्योंकि इनकी बीवियां इनको कह रही होंगी जाके सब्जी ले का, ठीक है, तब सिर्फ मुझे याद आएगा कि मैंने ये भी करा बेटा, ये भी करा और ये भी करा और ये भी करा, अपना जीवन बहुत बढ़िया सफल रहा।
हम्म, हाँ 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 हाँ
ठीक है, हाथी पे, हाथी के ऊपर खड़े होके वीडियो शॉट भी दे लिया, गाड़ी में बैठ लिए, हवाई जहाज में उड़ के कर लिया, ये कर लिया, फलाना कर लिया, यहाँ से कूद के। तो बेसिकली आपको हर चीजें करती रहनी चाहिए दोस्त, जितना हो सके उतनी चीजें करती रहनी चाहिए कि आपकी मेमोरीज और आपके एक्सपीरियंसेस।
हम्म
एक इंसान कुछ नहीं है, अपनी यादों का और अपने अनुभवों का पुतला है, और उसके बाद वो मिट्टी में ही है एंड में।
हम्म
आप इसके अलावा कुछ करने के लिए नहीं आते धरती पे।
हम्म
मेरा ये बहुत सिंपल सी प्लेन सोच है।
हम्म
बाकी सब चीजें तो देखो, परेशानी, ये वो फलाना, हेट लव, ये तो चलता रहता है, but you only die with your experiences and memories, and memories also sadly start fading away bro as brain cells die,
absolutely hmm hmm एब्सोल्युटली भाई एब्सोल्युटली 100% 100% सो आप औ- हाँ so you are looking forward to of course ये तो इसके रिलीज को तो you are looking forward anyway but आप ये सोच रहे हो कि आप आगे जाके और भी करोगे if opportunity presents itself कि हाँ भाई फुल फ्लेजेडली एक्टिंग में भी मैं कर सकता हूँ and why not if you can
है ना? मजे ले लो भाई। देख, अब जो भी करा है उसको पूरे दिल से करने की ना मेरी आदत है, मैं घुस जाता हूँ उसमें, चाहे वो किसी नए जॉनरा के बंदे के साथ फीचरिंग करना हो, मैं जिस चीज जो भी चीज़ करता हूँ उसमें ढलने की कोशिश करता हूँ।
हम्म।
ये बचपन से आदत रही है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अगर एक्टिंग को आगे और मिलता है तो I will pursue this seriously, like it is never just another thing for me.
hmm.
कुछ भी मेरे लिए जस्ट अनदर थिंग नहीं होती,
हम्म।
पूरे दिल से करता हूँ। इसमें भी कोशिश करी है, पहला है, अभी देखो जनता ही बताएगी, तुम ही लोग बताओगे देख देख के
भाई absolutely absolutely I am looking forward to it.
ऐसा है क्या है। या
साहिल भाई का मुझे आया था last to last month DM, he was watching one of my reviews, तो तो उनका मेरे को मैसेज आया कि भाई I love your work and तू बहुत अच्छा जोक्स लिखता है एंड स्टफ लाइक that.
हम्म
तो मैंने साहिल भाई से भी बात करी थी पॉडकास्ट के लिए एंड इवेंचुअली आप और मेरा कनेक्शन हो गया and then the teaser came out, the trailer came out.
अरे साहिल, साहिल के साथ कर ब्रो, वो भी बहुत यूनिक बातें बताएगा तेरे को, बहुत फन बंदा है।
हम्म, फन बंदा। अच्छा, सो वो वही दिल्ली से ही है वो भी?
कि तू खट्टर की बात कर रहा है वैद की?
वैद की, वैद की।
साहिल वैद भाई की। साहिल वैद भाई हाँ दिल्ली से ही है शायद,
अच्छा अच्छा, हाँ, खट, खट, साहिल खट्टर से आप मुझे कनेक्ट करना।
दिल्ली से ही है शायद मेरे ख्याल।
I'll, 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 I'll talk to him. I'll try to bring him on the podcast whenever you have the time.
definitely करूंगा, खट्टर से भी कर, खट्टर से भी। अरे अच्छा दोनों बहुत अलग है, एक साहिल एकदम ऐसा है, एक एकदम ऐसा है।
अच्छा। हम्म। अच्छा, तो ऐसे वाला खट्टर है और दूसरे वाला वैद है। The calm one is the Vaid.
हाँ <laughs> देख नाम में ही है ना, वो वैद है और वो खतरनाक है।
हाँ, हाँ। <laughs> खतरनाक है। नहीं, Sahil Khattar is, is a very popular social media personality यार।
या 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 bro,
He, yeah, and he's been relevant. That's the point, no?
one of the first ones, one of the first ones.
One of the first ones, one of the first ones. Like आप जैसे आप रैप में हो, you've been relevant की जो होती है ना, the realest are the most relevant till the end. That's the whole point, right?
I am so glad bro कि कुछ, कुछ तो सही तरीके से चल रहा है दुनिया में,
You've been relevant. <laughs> यार सही में भाई, लाइक आजकल रील के ज़माने में भी लोग
कुछ तो चल रहा है आजकल। हाँ भाई, पर ये देख, I am not saying it's a bad thing, but reality shows and social media, उसकी वजह से क्या हो गया है, लाइफ स्पैन चीज़ों की बहुत छोटी हो गई है।
hmm, हम्म,
आप एक चीज़ करते हो, लोगों को जब जिस मोमेंट तक वो चीज़ पसंद आ रही है ना, तब तक वो आपको ऐसे सर पे चढ़ा लेंगे कि आपका ना सर बादलों के ऊपर जाएगा, फिर अचानक से नीचे से कंधे गायब हो जाते हैं।
हम्म, हम्म,
तो रियलिटी शोज और इन सब की हिस्ट्री अगर लेके आएगा तो lot of people have just vanished off the map
हम्म, absolutely, absolutely,
who were winners at a point bro. बहुत मतलब लोगों का
right, right, right. Rahul Roy, Rahul Roy याद है? राहुल रॉय जो बिग बॉस में आए थे, जुनून के जो वो था लीड, राहुल रॉय जो शेर वाली पिक्चर नहीं याद, जुनून में शेर बन जाते।
वो तो वो हाँ हाँ नहीं बिल्कुल राहुल रॉय सर वो समझ गया मैं, वो <laughs> बन जाता है, वो मंदिर मंदिर में मारते हैं एंड में उसको।
हाँ, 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 and he disappeared, then Bigg Boss में आए, completely became relevant and then completely faded off. So I was just giving an example जो आप बात कर रहे हो कि हाँ,
नहीं नहीं बिल्कुल हो सकता है, मैं मेरे को उस चीज़ का पता नहीं था, पर हो सकता है वो तो बेसिकली जुनून के बाद ही गायब हो गए थे।
हम्म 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 हम्म।
जो भी रीजन रहा हो उसके बाद वो दोबारा आए तो वही है ना अब अब उस एरा में फिर भी याद रखते थे देख हमें अभी आज भी याद है कि बिग बॉस नहीं पता मेरे को जुनून पता है उनका शक्ल याद है पहली आशिकी राजे
जुनून हाँ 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 it's the same thing.
आशिकी वन में भी वही थे मेरे ख्याल से है ना?
हाँ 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 आज की वन में वही थे आज की वन में वही हाँ हाँ वो कुमार गौरव जैसा उनका एक एरा आया था and then completely faded off.
सांसों की जरूरत है जैसे उसी में था क्या गाना हाँ।
अगर तुलना करनी है किसी दो दो एक्टर्स की तो Kumar Gaurav was his his times Rahul Roy and Rahul Roy was his times Kumar Gaurav.
यस यस yes हाँ। हाँ पर उस टाइम के लोग हमें याद तक रहते हैं क्योंकि हम इतने कनेक्टेड होते थे इन लोगों से। अब क्या हो रहा है भाई सोशल मीडिया तो पर्सनालिटी ऐसे बन जा रही है रातों रात आपको पता लग रहा है कि भाई ये चीज बहुत हिट हो रखी है क्योंकि वायरल हो गई है।
भाई कीचड़ में लेट के लोग <laughs> कीचड़ में लेट के नाली में कूद के <laughs> मुँह पे दूध या सीमेंट लगा के।
यार भाई उसके उसके लिए तो जिगरा चाहिए क्योंकि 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 वो कोई और नहीं कर रहा ना।
<laughs> हाँ
वो स्टिल वो स्टिल एक लौता है।
हाँ यार वो एक ऐसा कंटेंट है ना कोई करेगा भी नहीं रेप्लिकेशन है ही नहीं कंटेंट ऐसा बनाओ जो चार लोग कॉपी ना कर पाए।
भाई भाई करने के लिए गुदा ही बहुत अच्छी है दोस्त।
हाँ भाई भाई I think वो हमारे अब <laughs> आने वाले दस साल में वो याद रहेगा बंदा कि ही did this and he achieved this.
गुदा उदा जो मर्जी कह लो। बहुत चाहिए अब इसीलिए याद रहेगा इसलिए याद रहेगा क्योंकि इन ट्रू सेंस वो एक आम आदमी है भाई। आम से आम आदमी है जो खास जो खास बना है।
Absolutely बिल्कुल आप बिल्कुल आप हम्म हम्म हम्म
आम से आम आदमी है जो खास बना है। एक गाने के ऊपर कोई रील वायरल वायरल हो जाती है ठीक है?
हम्म
क्योंकि उसमें एक स्पेशल डांस स्टेप है। तो जब तक वो रील वायरल हो गई है तब तक वो बंदा जिसकी जिसके वो स्टेप थे
हम्म हम्म
वो वायरल हो जाता है गाने के साथ।
एब्सोल्युटली
पर अगले वो दो तीन गा- अगर ऐसी चीजें क्रैक नहीं करेगा ना तो बस जनता भूल भी बिल्कुल।
हम्म भूल जाएँगे लोग। हाँ भूल जाएँगे भूल जाएँगे।
बिल्कुल।
वो कच्चा बादाम पे एक लड़की ने डांस किया था वो that made her a social media sensation and then she could not replicate it with any other song.
उसने भी उसके बाद शायद मेरे ख्याल से कुछ कुछ किया उसने भी।
हाँ हाँ उसने भी एक दो रियलिटी शोज करे एंड वो रेप्लिकेशन दोबारा नहीं हो पाई ना दैट्स वाई आई से कि आजकल हर कोई कंटेंट क्रिएटर है।
It's scary यार skill पे काम करना बहुत जरूरी है।
हाँ it's स्केरी और भाई it's scarier for the person exactly it's scarier for the person who is doing it because उसको अब एक वैलिडेशन मिल चुकी है समझ रहे हो कि हाँ भाई मैं एक सोशल मीडिया स्टार हूँ लेकिन उसको ये नहीं पता।
स्किल्स पे काम करना बहुत जरूरी है। हाँ। यप मेरे ख्याल से तो टिकटॉक जब बंद हुआ था
हाँ बर्बाद हो गए थे लोग।
तभी शायद कुछ हुआ होगा।
बर्बाद हो गए थे। कितने लोग बर्बाद हो गए थे जो रो सिर्फ रो के गाना डाल के वीडियो बना रहे थे। So that's not a skill set ना।
ओ भाई वो तो क्या ही चला था यार।
<laughs> मुँह हरा करके चीख रहे हैं गाना चला रहे हैं और वो एंड द थिंग इज भाई कि द पॉइंट इज कि ऐसे वही मैं कहता हूँ यूट्यूब का एक ऐसा कंटेंट है जो लॉन्ग फॉर्मेट कंटेंट है राइट।
हम्म।
यहाँ पे जो आप फैन बेस बनाते हो अभी आप बिग बॉस में होके आए हो आप देख भी रहे हो दो लोग बिग बॉस को कैरी कर रहे हैं like literally Elvish and Fukra और मिलियंस में जनता उनकी उठ के जा रही है वहाँ बिग बॉस में देखने बाकी आधे से ज्यादा लोगों को कोई जानता भी नहीं होगा पूजा भट्ट बारिंग पूजा भट्ट।
भाई पिछली बार पिछली बार तू स्टैन देख ले। उसने तो उसने तो धरती पलट के रख दी थी पूरी।
स्टैन को देख लो। Exactly that's what I am saying ना कि ये सोशल मीडिया हाँ।
इस बार भी वैसा ही हो रहा है इस बार भी वैसे हो रहा है पर ये किलर चीज भाई वो social media like YouTube and all these platforms are The new TV channels.
Absolutely.
अगर तू देखेगा एक यूट्यूब चैनल में और एक टीवी चैनल, पुराने जमाने के टीवी चैनल में फर्क क्या है? उसमें भी ऐड लगते थे तभी कंटेंट से पैसे आते थे, आज भी वही हो रहा है।
Absolutely. आज भी वही।
अब उसके बीच में ऐड हो रहा है। और कई कई तो ऐसे होता है जब एक एक घंटे की वीडियो बन रही है और वो अगर चल रही है तो उनके बीच में कई बारी दो बारी भी ऐड आ जाते हैं।
हम्म। बस कंटेंट डिसेमिनेशन का चैनल चेंज हो गया ना, टीवी से अब वो कंप्यूटर पे आ गया।
तो हाँ, आप भाई अब तो टीवी भी कंप्यूटर ही है ना, उस पे आपके ऐप्स डाउनलोड हो जा रही है गूगल प्ले स्टोर से, रोकू टीवी हो गया, फायर टीवी हो गया, इस पे ऐप्स डाउनलोड हो जा रही हैं, उस पे आप डायरेक्ट देख रहे हो।
एब्सोल्युटली। हम्म हम्म, हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म
तो सी इट हमेशा ना चीजें बदलती नहीं है, वो एक नया रूप ले लेती हैं। कुछ भी तरीके नहीं बदलेंगे दोस्त, वो एक नया रूप।
हम्म एवोल्यूशन।
हाँ
हम्म इवॉल्व हो जाती है। How do you think the Indian hip hop scene is evolving now?
हाँ भाई बहुत बढ़िया चल रहा है, मुझे तो ऐसा लगता है बहुत बढ़िया चल रहा है। अब गिनते देखते देखते कुछ सालों के अंदर मतलब सुनने वाले सुनाने वालों की तादाद इतनी बड़ी हो गई है कि अब एक बाहर वाले प्लेटफॉर्म पे हम बोल सकते हैं कि भाई हिप हॉप इंडिया में एग्जिस्ट करता है। It's not on the sidelines. औरों के गानों के बीच में सिर्फ बारह लाइनें सोलह लाइनें गाने वाला हिप हॉप नहीं है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ बाकायदा it has turned into a lifestyle now. पहले लाइफस्टाइल नहीं था, हम जैसे गिने चुने कुछ लोगों का लाइफस्टाइल था, पर अब बहुत बच्चों का वो लाइफस्टाइल है।
Hmm
साइफर्स में आज की डेट में जो डांसिंग साइफर्स हैं, वहाँ पहले सिर्फ अंग्रेजी ब्रेक डांस के गाने लगाए जाते थे ना, सारे इंग्लिश गाने लगाए जाते थे पुराने ओल्ड स्कूल बूम बैप वगैरह, ताकि वो पॉपिंग वॉपिंग कर सकें।
hmm
अब इंडियन गाने बजते हैं दोस्त।
hmm
तो ये एक है। और अब देख, अब us as parents, imagine us as parents, जब हमारे बच्चे यहाँ पे गाने सुन रहे होंगे ना वो हिप हॉप वाले, तो हमारी गुद्दियाँ उनके साथ हिलेंगी,
hmm hmm <laughs> हाँ हाँ सेम सेम।
हमारे घर वालों की नहीं हिलती थी।
हम्म हम्म, नहीं हिलती थी।
Will will be able to head rock with a है ना fam at the same time.
Absolutely. Hmm
So that means that means it has become a lifestyle, it is like हमारे अंदर एम्बेड हो चुकी है अब वो,
at the same time because हम समझते हैं, हाँ। lifestyle. हम्म हम्म, जिंदगियों में आ चुका है वो अब लोगों लोगों को समझ आ रहा है।
जिंदगी में आ चुका है। और क्या ब्रो, देख अब मैं रैप की वजह से ही तो मैं बिग बॉस का टाइटल ट्रैक बना पाया है ना।
Right right. Hmm
ये फोर्टनाइट वगैरह ये सब जो आता है वो इसलिए आता है because medium of communication is very much accepted by everybody. बहुत लोग रैप सुनते हैं and they are spoiled for choices.
hmm absolutely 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 भाई भाई I mean Big Boss एक ऐसी चीज़ है जैसे आपने शुरुआत में बोला था पॉडकास्ट के that it has stayed relevant for the past 16 years.
हाँ,
Hate और love, like people love to hate it, I would say that, right.
वो तो वो तो कमोशन है, उसको पूरा हेट नहीं बोल सकते क्योंकि वहाँ हेट थोड़ी चल रही है, ऐसा थोड़ी कह रहे तेरी जान ले लूँगा, तूने ये किया वो किया था।
हाँ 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 हाँ
नहीं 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 नहीं, वो तो कॉन्फ्लिक्ट्स पे चल रहा है
राइट राइट।
यार। बिग बॉस की को छोड़ो, सड़क पे वैसे ही दो जने लड़ जाते हैं तो चारों तरफ खड़े हो जाते हैं लोग फोन लेके।
सब देखते हैं। हाँ हाँ हाँ। जब दो लोग हाथ मिलाते हैं तो नहीं देखेगा कोई, जो जो घुसंड मारने एक दूसरे को वो देखेगा।
अब फोन लेके एकदम से, हाँ मतलब जैसे लोग चलते हुए एक दूसरे को हाथ मिला रहे होंगे ना, जैसे कोई साथ से निकल जाएंगे, पर जैसे ही लोग एक दूसरे, वो वियर्ड भी बहुत लगेगा यार, लोग दो, दो लोग आपस में हाथ मिला रहे हैं और जनता इकट्ठी हो गई है, बढ़िया मिला रहे हो मिलाओ।
हाँ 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 राइट एब्सोल्युटली।
<laughs> बट, बट हाँ वही है, वो कॉन्फ्लिक्ट है, वो लोगों को बहुत पसंद है।
हाँ। हाँ।
यहाँ एक्सीडेंट हो जाता है या मार्केट में किसी की लड़ाई हो जाती है।
हाँ, भीड़ लग जाती है।
पुराने जमाने में बिना फोन के खड़े होते थे, फोन के साथ हो जाते हैं, तो वो तो उस पर चल रहा है।
हाँ। हम्म। How was it signing Aastha? How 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 did you guys come about?
bro I मैं, मैं यही बोल रहा हूँ, हमने साइन नहीं किया था उसको, जुबानी था वो, कागज पे कुछ नहीं था, कागज पे कुछ नहीं था।
हाँ। अच्छा, अच्छा, my bad. हाँ, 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 कि आजा तू हमारे क्रू में शामिल हो जा।
हमने हाँ मतलब मैं, बादशाह भाई, एक सचित टक्कर करके लड़का है वो जो म्यूजिक करता था, और आस्था, हमने बनाया था टाइटन्स,
हम्म, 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 अच्छा,
द टाइटन्स करके क्रू, जिस, जिसके, जिसके दौरान मैंने क्या कहते हैं डीप मनी के एल्बम पे काम किया था।
हम्म, that's how it is.
तब, अ, डीप भाई की उस पे काम हो रहा था, उसी टाइम पे इंदीप बख्शी के उस पे काम हो रहा था।
हम्म,
तो ये सब, ये वो एरा था,
हम्म, हम्म,
ये वो एरा था। क्या
हम्म। अमेजिंग भाई, आपसे बात करके मतलब we went so back, like कितने 15-20 साल पीछे चले गए भाई हम, 15-20 साल पीछे चले गए, right?
क्या ब्रो, कसम से, कसम से, कसम।
How, how did you like it? Did you like the conversation? आपको मजा आया to reminisce the old times?
ये मेरे को बहुत, मुझे भाई ये तो सोचने की बात ही नहीं थी, मुझे यकीन था भाई। मैं तेरे वो भी देखता हूँ जो तू रोस्ट वोस्ट डालता है ना, और ऐसा नहीं है कि अभी से मैंने तेरे को तू उसमें कोई तरीका हो कि चेक करने का कि फॉलो करता है कि नहीं, उसमें चेक करियो, मैं तेरे को कर रहा हूँ, कर रहा हूँ पहले से ही।
Reviews. <laughs> Thank you भाई, thank you, thank you.
हाँ
Ikka पाजी ने क्या बात करी थी when I told Ikka पाजी कि भाई रफ्तार भाई से एक बार बात कराओ मेरी, I would love to because we have so much in common. वो इक्का पाजी के पॉडकास्ट से सारी चीज़ें निकल के आई, एंड then I told Ikka पाजी कि यार मैं 18 साल की उम्र से जानता हूँ।
मैं, मैं एक सेकंड, मेरे बादली के दोस्तों का कॉल आ रहा है भाई।
<laughs> अच्छा, अच्छा, निपटाएँ क्या?
नहीं नहीं नहीं, मैं तेरे को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अपना वो मैं उस पे गया था ना बिग बॉस पे, तो मेरे से पूछ रहे थे किसको सपोर्ट करते हो, मैंने कहा यार सारे यार दोस्ती बादली के रहे हैं, यादवों के साथ तो मैं बड़ा हुआ हूँ,
हाँ, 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 हाँ,
तो मैं कैसे यादव को सपोर्ट नहीं कर सकता, उसको छोड़ो मेरे बादली वाले मेरे पीछे पड़ जाएँगे।
हाँ, मैंने हाँ,
अभी मेरे को उसका तो एक मैसेज यही आ रखा है कि भाई तुझे पता नहीं कितने लोगों ने तेरी वीडियो भेजी मेरे को,
हाँ, हाँ, अच्छा, हाँ,
फिर अपने उसके लड़के की वीडियो भेज दी गुगू गागा करते हुए। मैं एक का मैसेज देख रहा था कि क्या उसने मेरे को लिख के भेजा था या वी- बोला था, क्योंकि अगर लिख के भेजा हो- बोला है तो तेरे को सुना ही दूँगा।
हाँ, अच्छा, हाँ, हाँ,
वो नहीं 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 आ, बोला था उसने तो उस, उसने मेरे को फोन करके बोला कि भाई आ, क्या कहते हैं शान भाई है ना अपने शान भाई, तो एकदम से उसने शान भाई बोल दिया, मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने कहा शान कौन, तो कह रहे वो जिसके साथ मैंने पॉडकास्ट नहीं किया, तब मैं समझ गया, पराशर बोलने की जरूरत नहीं पड़ी उसको।
हाँ, अच्छा, हाँ, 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 हाँ,
मैंने कहा हाँ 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 हाँ, कह रहे भाई वो कह रहे थे बात करनी है टच में, तो मेरे को याद था ऐसा कि कुछ तो है हमारा कनेक्शन, ऐसा मुझे लगता भी था।
हम्म, हाँ, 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 हाँ,
तो उसने बताया कि भाई मैंने अभी उसके साथ किया, बहुत बढ़िया लड़का भाई, बहुत बढ़िया लड़का है, तू करियो जरूर।
हाँ, हाँ,
मैंने कहा अच्छा तू मेरा नंबर दे दे।
हाँ, हाँ हाँ
And then we took it forward.
हाँ, then we connected. और पहले कॉल पे ही जब आपसे मेरी बात हुई मुझे तभी लग गया था भाई लाइक रफ्तार भाई बिल्कुल Rohini वाली बात होने वाली।
बहुत यार हम सारे एक जैसे ही हैं, हम सारे, सारे के सारे एक जैसे हैं।
हाँ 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 हाँ, एग्जैक्टली एक जैसे ही है।
वो रूट्स कहाँ जाएँगी वो अब।
एब्सोल्युटली। एंड भाई you are an example, people who would listen to this podcast, like जो अभी तो उनको ये बात सुनाई दे रही है जो हम कर रहे हैं, बट जितनी भी आपकी और मेरी वार्तालाप रही है throughout organising this podcast, bring this, you have been so humble and down to earth.
hmm.
Like आप, आप मेरे को टाल सकते थे easily, you could have been like यार बाद में करते हैं।
अरे भाई और क्या होते हैं। अरे दोस्त मेरे को तू एक बात बता, किताब क्यों बना रखा है लोगों ने ये हम्बल और डाउन टू अर्थ का?
हाँ।
ये ऐसा हो गया कि आज के डेट में जैसे वीडियो गेम खेलते हैं, एक अचीवेबल होता है ना, प्लेटिनम ट्रॉफी तब मिलेगी अगर आप ये सारे गोल अचीव कर लोगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कोई गोल थोड़ी है, ये कोई खिताब नहीं है ब्रो।
हम्म। हम्म।
This is like एक इंसान को दूसरे से ढंग से बात करनी चाहिए,
हम्म। एब्सोल्युटली भाई।
ये तो बेसिक ह्यूमन क्वालिटी होनी चाहिए।
हम्म। बेसिक, हाँ हाँ हाँ, ये तो अपब्रिंगिंग है, संस्कार जो होते हैं ना वो ये है।
मैं भाई मैं या तो मैं बहुत थक चुका हूँ ये लाइन सुन सुन के ना, कि मतलब ये एक इतनी यूनिक चीज है, why you, why shouldn't you be, is the real question.
हाँ, कि आप हम hmm. hmm, Hmm, but भाई बहुत सारे लोग नहीं होते ना। I have I have examples for a lot of people.
तो उनसे पूछ लिया करो ना, उनसे तो अगली बार पूछ लियो ऐसा कि भाई आप हम्बल क्यों नहीं हो। <laughs>
हाँ भाई मैं तो सही बता रहा हूँ, आई- मेरे को एक दो लोगों की गांड लेनी करनी है, but there there would come a time where things would be right and जो एनवायरनमेंट होगा वो होगा, but there have been a lot of people and then I compare that. वो जब मैं आपसे बात कर रहा था, I was booking a couple of other podcast as well, so some people were like they ghosted me completely, to be very honest, ठीक है
अरे भाई जय भोले की, समय की घड़ियाँ सब तोलेगी।
भाई, सही बात है, सही बात भाई, जय भोले की भाई, सही में।
Don't worry, don't worry, don't worry,
And then I connected with you and आपसे मेरे को एक लाइफ लेसन ये मिला है, कल को if I achieve, if I get to your stature, something like you, even if I am like 10% of what you have achieved, Right?
be bigger bro, be bigger.
I होप भाई।
हमने अपना कर लिया, तो मुझसे बड़ा नहीं होगा तो फिर हमारे ब्लूप्रिंट छोड़ने का फायदा क्या हुआ?
नहीं <laughs> नहीं भाई, सही बात, absolutely absolutely make so much sense भाई। And thank you for taking out all the time भाई, तसल्ली से आप बैठे, आपने दो ढाई घंटा बात करी, मज़ा आ गया। एंड uh, आपकी ये वाली साइड में लोगों ने बहुत कम देखी होगी, वही बीफ वाली बातें हो रही हैं हर इंटरव्यू में, stuff like that, and this is something that we wanted to, I personally wanted to see this.
मजा आ गया भाई कसम से।
मुझे लोगों का नहीं था, मुझे ये था this is I wanted to sit with you, jab about the same thing कि भाई हाँ Rohini से निकले, फिर वहाँ कॉलेज कैंपस गए, ये किया वो किया, and it was exactly like how I thought.
Thank you so much भाई। कलेश ही कलेश, कलेश ही कलेश, From one place to another place, कलेश ही कलेश।
कलेश ही कलेश भाई, भाई मजा आ गया। या या भाई, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, thank you भाई, thank you so much for coming.
<laughs> देख ब्रो, देख, मजेदार मेरे भाई, मुझे भी बहुत मजा आया।
एंड
Uh, uh, I would like to congratulate you for what's happening in your life. Give you my best wishes, है ना?
yes भाई, thank you so much.
तो once it's done, please keep me posted.
Absolutely भाई, मैं अभी इंडिया आऊँगा next year, then I will completely hit you up, मैं आपके साथ हैंग Out करूँगा whenever you have the time, that is.
Definitely. मैं अभी, अभी यूएस टूर के लिए जा रहा हूँ मैं, तो मैं, मैं तेरे को डेट्स बता देता हूँ एक बार।
ओ कब जा रहे हो आप?
सितंबर, अ, ट्वेंटिएथ से लेके अक्टूबर टेंथ तक, सो ऑलमोस्ट लाइक, वो मुझे पता नहीं है, might get extended to there, पर अभी यूएस यूएस है।
अच्छा, कनाडा भी आ रहे हो? हम्म, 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 हम्म।
अगर कुछ बनता है तो देख लेंगे, क्योंकि तुम्हारे लिए तो state Wait, wait, it's not going to be like that now because I have free days between.
एब्सोल्युटली भाई, I fly down, I fly down. हाँ, इतना कोई वो बड़ा नहीं होगा।
It'll be fun.
हम्म, हम्म, हम्म।
It'll be fun.
Absolutely भाई, प्लीज़ कम, प्लीज़ कम।
Yeah.
और जब भी आप कनाडा आओ, अल्बर्टा आओ, कैलगरी आओ, बी माई गेस्ट। मतलब बात ही नहीं है गेस्ट होने की, तो आप बड़े भाई जैसे हो, व्हेनेवर यू कम जैसे।
मैं वेगस जाने की सोच रहा हूँ, इसलिए तेरे को बोल रहा हूँ।
एब्सोल्युटली भाई, चलते हैं ना वेगस।
<laughs> सीधा मतलब वेगस ही मिलेंगे दोस्त।
<laughs> मजा आ जाएगा। हाँ ठीक है, ठीक है
वेगस में बंदा बेबस नहीं होता ना,
भाई, बिल्कुल नहीं। एंड partying with hip hop royalty, ah partying with hip hop royalty like <laughs> Raftaar पाजी।
हम ब्रेबस लेके घूमेंगे वहाँ। <laughs> अरे यार क्या पार्टी वार्टी भाई, रोहिणी वाले लौंडे बैठेंगे
<laughs> हाँ भाई मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा।
और मोन्टू का मीट खाएँगे,
अरे भाई मोन्टू का मीट भाई, आज तक यार आपने क्या याद दिला दिया, इतनी टाइम, इतना टाइम हो गया भाई।
मोन्टू का मीट खाएँगे, मदन का चाप खाएँगे।
भाई whenever I come to Delhi next, अगर आप भी उस दौरान दिल्ली हो ना, so let's connect once and, uh,
So let's do, let's we'll do another podcast which will be like on the roads of Delhi. Go to places we जहाँ हम बचपन में खाया करते थे वहाँ जा जा के खाया करेंगे बस।
absolutely भाई, हाँ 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 एब्सोल्युटली, लेट्स इंक्लूड Ikka पाजी इन, इन दिस एज वेल।
मतलब हाँ हाँ ऐसा ही करेंगे भाई कि मतलब पंद्रह सेक्टर में ये खाया करते थे, इस जगह पे जाके वो,
भाई मजा आ जाएगा बहन। सेक्टर 16 में ये हरिओम को छोले भटूरे लैंसर के सामने,
हाँ अपना मॉडल टाउन अशोक मीट,
हाँ अशोक मीट में क्या था यार, वो मजेदार भाई, मजेदार।
ये सारी चीजें, कुलाची वाले कुलचे,
कुलाची के कुलचे भाई, मजा आ जाता था भाई खा के तो।
यही सब करना है भाई, यही सब करना है बस।
हाँ हाँ यही सब करेंगे।
एक दिन बस। बहुत बहुत संयम से चल रहा हूँ आजकल मैं, बढ़िया चल रहा है आइटम, पर थोड़ा सा गंद खाने नहीं नहीं नहीं,
अच्छा <laughs> एक बार थोड़ा सा <laughs> हाँ भाई हाँ एब्सोल्युटली करेंगे। अरे अभी भी DOLA पूरा है भाई का।
अरे डौड़ा पूरा ही रहता है।
<laughs> अरे पूरा रहेगा भाई एब्सोल्युटली भाई।
क्योंकि सुबह मत ठोको दोस्तों, सुबह मत ठोको, देसी घी बनाओ, चिपकी रहेगी हमेशा के लिए।
मैं दिल- इंडिया आते ही आपको <laughs> थैंक यू भाई, थैंक यू रफ्तार भाई once again, and let's do this again some time.
Thank you brother, love you man,
जैसे अभी हमने डिस्कस किया, इंडिया आके एक बार कनेक्ट करता हूँ मैं आपसे जब भी आपके पास टाइम हो।
for sure, ऑल लव, टेक केयर। और जो हमारे, हमारे दो भाई यहाँ पे तेरे टीम मेंबर्स बैठे, अभी तो एक ही बचा हुआ है, एक बैठा हुआ है, उसको भी भाई राम राम, बनारस वालों को प्यार।
थैंक यू भाई। हाँ हाँ अनिमेश
अभी गुड़गांव है ना ये?
<laughs> अभी गुड़गांव है ये,
हाँ अभी गुड़गांव में हूँ। ऐसे
ठीक है भाई,
अभी गुड़गांव, अभी गुड़गांव है, अभी गुड़गांव।
बनारस से।
गुड़गामा वालों को और तेरे बनारस वालों को भी प्यार, सबको प्यार।
<laughs>
And we gotta do it something like this. This, this, this.